पहली क्लास है आपका एक प्रकार से इंट्रोडक्शन है। हाँ समझो इधर साइड में भाई ध्यान से, यहाँ दिख रहा है ना। आज आपका ये इस सेशन का लाइव फर्स्ट है 2021-22 का। नंबर सिस्टम, हिंदी में भी लिख लो, संख्या पद्धति, संख्या पद्धति। अब ध्यान दो इधर साइड में बच्चों, संख्या पद्धति आप जानते हो क्या होता है? सभी जानते हो। संख्या के पीछे तो पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसके आगे ही पढ़ाना है जो आपकी किताब में है। तो ये आपका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है आज। इंट्रोडक्शन मतलब जानते हो, जिसको कहते हैं एक प्रकार से परिचय। आज आपका बिल्कुल शुरू से नाइन्थ का मैथ शुरू हो रहा है, तो पहले आप इस चैप्टर का परिचय करोगे, ठीक है। परिचय में हम पढ़ेंगे बच्चों, चैप्टर का क्या नाम है मालूम है? नंबर सिस्टम। तो हम इनसे आज आपका परिचय करवाएंगे कि आखिर ये संख्या पद्धति क्या है, संख्या पद्धति में क्या क्या पढ़ना है। लेकिन उसके पहले सभी बच्चे इस क्लास को शेयर करके आओ। पहले बच्चे हंड्रेड के ऊपर होंगे तभी पढ़ाएंगे, नहीं तो पढ़ाएंगे नहीं, बंद कर देंगे, याद रखना। अभी चौंतीस बच्चे कम हैं, जल्दी से सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके आओ। Sadhu express, Sadhu express Sonu official, हाँ बच्चा ठीक है। शिवरात्रि साहनी इनका नाम है, सॉरी माफ़ी चाहते हैं, शिवरती साम नाम है इनका, बहुत अजीब टाइप का है भाई, मुझे दिख नहीं रहा, बहुत छोटा छोटा दिख रहा है। रोहित, देसी म्यूजिक, पीके, प्रियंका सिंह, अमित साहू। कुछ लोग सोच रहे होंगे नाम ही नहीं पढ़ पा रहे, अजीब टाइप का नाम है। देखो इधर, आ, तो इंट्रोडक्शन में क्या क्या पढ़ेंगे यहाँ पे समझो बच्चों। आज हम इसमें पढ़ेंगे सबसे पहले नेचुरल नंबर, क्योंकि हम नंबर के बारे में डिस्कस करेंगे। नेचुरल नंबर आप लोग जानते होंगे, नंबर जिसे प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या। आप सभी इसके बारे में जानते हो कि नेचुरल नंबर क्या होता है? बताओ जल्दी बताओ सभी बच्चे, क्या आप जानते हो प्राकृतिक संख्या क्या है, जानते हो कि नहीं? What is natural number, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सभी बच्चे पहले बहुत अच्छे, बस थोड़ा सा ही हम लोग दूर हैं टारगेट से, बिल्कुल थोड़ा सा दूर हैं, 75 प्लस हो चुके हैं, मात्र 25 बच्चे और बचे हैं। 100 पार कर दो फटाफट, शुरू किया जाए, जल्दी करो। बस हमें दो मिनट और वेट करना है। सभी बच्चे जल्दी से शेयर कर दो बच्चों, 100 पार कर दो बस फटाफट। देखो समझो, आज पहली क्लास है, कल से सभी जान जाए ना। नेचुरल नंबर सबसे पहले पढ़ोगे, नेचुरल नंबर को प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। तो बच्चों प्राकृतिक संख्या के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे मालूम है? एक एक पढ़ते चलें क्या? नहीं, सारा टाइटल डाल दो। होल नंबर।
नेचुरल नंबर के बाद पढ़ोगे होल नंबर। इसे क्या बोलते हैं? होल मतलब होता जानते हो? पूर्ण, पूर्ण संख्या। आप लोग इसके बारे में जानते हो तो बताओ, पूर्ण संख्या क्या होती है? उसके बाद इंटीजर, इंटीजर यानी पूर्णांक। ये सब क्या हैं, क्या आप जानते हो इनके बारे में? कमेंट करके बताओ बच्चा। चलो, जानते हो इनके सबके बारे में कि नहीं जानते हो? यार क्लास शुरू किया जाए ना। हम्म? क्या चाहते हो भाई? शेयर करके आ जाओ बाबू जल्दी से, पहली क्लास है। अगर बच्चे हंड्रेड भी नहीं रहेंगे तो फिर हम कैसे पढ़ाएंगे? एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा बताओ। हम्म, फिर वही हम पंद्रह मिनट पढ़ाएंगे, अब पच्चीस बच्चे रहेंगे, पैंतीस बच्चे हो गया। अगर आप चाहते हो कि एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास चले तो कम से कम सौ सौ दो दो सौ बच्चे तो लाओ ना। आपको कहीं पकड़ के किसी का गुट्ठी पकड़ के गिर्रा के नहीं लाना है, उसको भेज दो, नाइन्थ में पढ़ता होगा, कह दो बच्चा अगर तुम्हें अपना फ्यूचर चाहिए, भविष्य में कुछ बनना है, हम्म, नौकरी छोकरी हासिल करना है तो आओ पढ़ो। चलो चलें। पूर्णांक मतलब इंटीजर। इंटीजर क्या होता है सबके बारे में डिस्कस करेंगे, तो शुरू किया जाए भाई। फटाफट शेयर करके आओ, तब तक हम खड़े हैं। चलो, जब तक हंड्रेड पार नहीं करोगे हम पढ़ाएंगे ही नहीं। चलो, हर एक बच्चा शेयर करेगा और लाइक भी करेगा। चलो फटाफट सभी लाइक करो और शेयर करो तुरंत। आज पहली क्लास है ना, सभी बच्चे लाइक करें जितने जुड़े हैं, और इसे शेयर कर दो फटाफट, बच्चे आ जाएं। बस मैं शुरू करूँ ना, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो बाबू? हाँ, किसके इंतजार में हो? अपने व्हाट्सएप ग्रुप में आपके जो नाइन्थ के बच्चे हैं, टेंथ के, कोई भी हो, नंबर सिस्टम संख्या पद्धति सबके लिए इंपॉर्टेंट है। आज का इंट्रोडक्शन पार्ट किसी भी क्लास का बच्चा हो सबके लिए है। जो कंपटीशन की तैयारी कर रहा होगा आपका भैया, दीदी, अंकल, आंटी, भाभी, हाँ, सबके लिए है। क्योंकि नंबर सिस्टम पढ़ेंगे ना हम, आपके क्लास का थोड़ी पढ़ने जा रहे हैं। ये इंट्रोडक्शन है, ये आपके क्लास पे है उसी पर, नाइन्थ पे, लेकिन ये सबके लिए है। समझ रहे हो ना? जैसे तुम लोग आलू खाए हो, आलू का समोसा भी बनता है, हम्म, टिकिया भी शायद बनता है ना, पकौड़ा भी बनता है, हाँ, सब्जी भी बनती है, पराठा भी बनता है। तो वैसा एक प्रकार से ये क्या है जान लो, आलू है। इसका बहुत कुछ बनता है, बहुत कुछ बनता है इसका। कंपटीशन में भी जाता है ये, एकेडमिक में भी जाता है। ठीक है, बहुत अच्छे। टारगेट में केवल सत्रह कम है, ओनली सत्रह कम है। एल एफ, ठीक है बच्चा, Saurabh, Ranju, Vishal, L F, Laila Y T इनका नाम है, आदित्य यदुवंशी।
भाई थोड़ा सा कम है बस, ओनली थर्टीन कम है यार। तुम लोग जो चाहोगे ना सब कुछ कर सकते हो, युवा पीढ़ी हो, हाँ दम है हम में। मैंने तो हंड्रेड कहा, आप थाउजेंड भी जोड़ सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। टाइम वेस्ट ना करो, फटाफट सभी शेयर कर दो जल्दी से, हम शुरू करें क्योंकि बस सौ बच्चे मैंने टारगेट रखा है, ओनली हंड्रेड। चलो चलो चलो, आपके घर और में मोबाइल है दो चार तो उसमें भी चला दो, मुझे हंड्रेड दिखना चाहिए बस। तीन मोबाइल है उसमें भी चला दो। और आपकी वाली जो है ना, मतलब समझ रहे हो, और आपके वाले जो हैं उन सबको भी ले आओ, सबको ले आओ। चलो कक्षा दस का चलेगा बच्चा पंद्रह जुलाई से, हमारी कोशिश है, देखो उसके पहले भी चल सकता है। कक्षा दस का लाइव पंद्रह जुलाई से या उसके पहले भी चलवा सकते हैं, सुबह आठ बजे चलेगा दस वालों का, लेकिन सुबह आठ बजे। बहुत अच्छे, बस ओनली दस बच्चे कम हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। वर्षा सिंह, हर्षित, ठीक है बच्चा, अभी नहीं आएंगे सब, बाबू सोना कर रहे हैं। भाई बाबू सोना को लेके यहीं आ जाओ ना यार, पूरा हो गए बस, केवल पाँच बचे हैं, ओनली पाँच बचे हैं, केवल पाँच। फटाफट शेयर कर दो, दाब के एकदम शेयर कर दो ना, जबरदस्ती भेज दो, जिनको नहीं पढ़ना उनको भी भेज दो, कह दो आ जाओ तुम सब आ जाओ। हम्म चलो चलो। देसी म्यूजिक, क्रिस सिंह, अमित साहू, सुनीता पांडे, सुनीता जी, ये सब बोर्ड के लिए है, एनसीईआरटी पढ़ा रहे, UP board, CBSE board, Bihar board. भाई एक बात बताओ, मैं अगर गलत बोल रहा हूँ तुम लोग को लग रहा होगा एक सब में कैसे है, ये तो झूठ बोल रहा है। अपनी किताब खोल लो कक्षा नौ की, उसमें देखो नंबर सिस्टम है कहीं कि नहीं, देख लो संख्या पद्धति कहीं है कि नहीं, है ना, सबके किताब में है, कहीं से भी हो तुम, दिल्ली से, महाराष्ट्र से, यूपी से, झारखंड, तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटका, जम्मू कश्मीर, हर जगह से है। हाँ चलो फिर पूरा हो गए, हो गए पूरा। चलो फिर श्री गणेशाय नमः शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। तेरे गिरने में हार नहीं, तू इंसान है अवतार नहीं। फिर उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। बहुत से अधिकांश बच्चे कक्षा नौ के हमारे पास ऐसे भी जुड़े होते हैं जो फेल हो गए होते हैं, जिनका कंपार्टमेंट वगैरह क्या होता है हुआ होता है, बैक वगैरह हुआ होता है, मतलब कुछ नंबर से गड़बड़ हो जाते हैं। कहते हैं सर हम नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, अभी हमें मैथ नहीं आती है। बच्चा देखो गवर्नमेंट के भरोसे ना रहो, ये तुमको दो साल से बिना परीक्षा के पास कर रहे हैं, विशेष रूप से यूपी बोर्ड वाले तुम्हारा गला काट रहे हैं धीरे धीरे, तेजी के साथ नहीं। हाँ मालूम है तुमको नाइन टेंथ में मान लो पास कर दिए, जो लोग पास हो गए, आगे करोगे क्या तुम लाइफ में? हाँ कुछ नहीं होने वाला है, बिना कंपटीशन के नौकरी मिलेगी नहीं, नौकरी मिलेगी नहीं तो छोकरी मिलेगी नहीं, और छोकरी मिलेगी नहीं तो बात आगे बढ़ेगी नहीं। हाँ चलो अब सुनो।
हम लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ का मैथमेटिक्स बिल्कुल शुरू से। आज पढ़ने वाले हैं इंट्रोडक्शन। सबसे पहले पाठ का परिचय करना है। ये कक्षा नौ की गणित है, सभी बोर्ड के छात्रों के लिए है, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड सबके लिए है, बिहार बोर्ड, झारखंड, केरल, कर्नाटक कोई भी बोर्ड है, अपनी किताब मिला लो, नंबर सिस्टम या संख्या पद्धति सब में दिया है। हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बताएंगे, इसलिए जो बच्चे हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं उनको भी समझ में आएगा इंग्लिश में। देखो, नंबर सिस्टम को हिंदी में संख्या पद्धति कहा जाता है बच्चों। नंबर सिस्टम को हिंदी में संख्या पद्धति कहा जाता है। संख्या पद्धति का हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन का मतलब होता है हिंदी में परिचय करवाना। जैसे कहते हैं नहीं, कोई आया है तो पहले अपना इंट्रोडक्शन दो। हाँ भाई, तुम कहीं गए हो, आ, किसी कंपनी में गए, किसी ऑफिस में गए, तो पहले वहाँ जा कर के अपना इंट्रोडक्शन दिया जाता है। मान लो नौकरी के लिए गए हो, छोकरी के लिए गए हो, किसी काम से गए हो, भाई मैं, मेरा नाम अमित है, मैं महाराष्ट्र से हूँ, महाराष्ट्र में हमारा ज़िला कौन सा है, हाँ बताओ, मुंबई है, और हम भाई बता दो अपनी बारे में, यही इंट्रोडक्शन है। तो वैसे हम क्या करेंगे, नंबर सिस्टम का इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। नंबर सिस्टम में हम पढ़ेंगे कि इनका नाम क्या है, इनके गुण पर गुण क्या है, इनके भाई बहन कौन है, हाँ इनका वो कौन है, समझ रहे हो। देखो समझो तो बच्चों करना क्या है भाई, ये एल एफ लैला इसको ब्लॉक करो तो यार ये दो बहुत डंडा कर दिया एकदम से। बेटा देखो एल एफ लैला, तुम पाँच मिनट के लिए जाओ, तुम पाँच मिनट के लिए निकल लो यहाँ से बेटा, ठीक है, पाँच मिनट के लिए निकल लो, तुम बहुत डंडा कर दिए एकदम, वही कमेंट पेस्ट किया जा रहा, पेस्ट किया जा रहा, पता नहीं कहाँ से पैदा हो गया ये। हाँ ऐसे ऐसे नालायक आ जाते हैं। तो आप लोग ये बताओ मुझे, नंबर सिस्टम में बच्चों आ, सबसे पहले बात करें अगर हम, तो ये नेचुरल नंबर क्या है जानते हो? नेचुरल नंबर क्या है? नेचुरल नंबर का मतलब जानते हो बच्चा? नेचुरल नंबर को बोलते हैं, क्या बोलते हैं? देखो मैंने लगा दिया स्लो मोड, अब तुम पंद्रह सेकंड के पहले दूसरा कमेंट पेस्ट ना कर पाओगे। चलो चलो खूब पटक लो, जितना मन करे उतना पटक लो। अब तुम, अब कमेंट कॉपी पेस्ट नहीं होगा बेटा, अब कॉपी पेस्ट नहीं होगा। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृतिक संख्या। देखो वो संख्याएं वो नेचुरल होती हैं, मतलब प्राकृतिक होती हैं, एक प्रकार से नेचुरली होती हैं, जिन्हें किसी ने ना बनाया हो। अगर हम मैथ की भाषा में बात करें और शॉर्टकट में बात करें तो ऐसे समझ लो, these number starts from one to infinity. लिख लो, these number start from one to one to infinity. Infinity मतलब जान रहे हो, हिंदी वाले लिख लें कि प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या एक से लेकर के अनंत तक होती है। मतलब आप समझ गए प्राकृतिक संख्या क्या है, एक से लेकर के अनंत तक। अनंत का मतलब जिसका कोई अंत ना हो, मतलब कभी खत्म ही ना हो। जितना तक तुम गिनती जानते हो, तुम्हारे पापा जितने तक गिनती जानते हैं, तुम्हारे दादा जितने तक गिनती जानते हैं, उसके और आगे, मतलब दादा परदादा उसके और आगे। मतलब नेचुरल नंबर वो होती है, प्राकृतिक संख्या वो होती है जो एक से शुरू होती है लेकिन कभी खत्म नहीं होती है। समझ गए ना बच्चा? रॉक लेटेस्ट, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। कॉपी पेस्ट नहीं होगा बच्चे, तुम नया नया कमेंट करोगे पंद्रह सेकंड बाद दोबारा आएगा। चलो जैनीस यादव, ठीक है बच्चे, very good. L F Laila बेटा पढ़ लो, पाँच मिनट बाद तुम कमेंट कर पाओगे। मिस्टर एल एफ लैला पढ़ लो बिट्टू। चलो अगला क्या है, होल नंबर। देखो ये सब जो लोग नहीं सीख रहे हैं, हल्के में ले रहे हैं ना, अरे गधों बाद में कुछ नहीं होगा, अभी चैप्टर करवाने लगेंगे ना तो तुम उसी में चाटा गट्टा इसे झूलते रहोगे, कुछ नहीं होगा। इनको सीख लो अच्छे से, सीरियसली पढ़ो। ये नहीं कि ये तो हमारी किताब में नहीं मिल रहा है, वन पॉइंट वन में पहला क्वेश्चन तो कुछ और दिया है, ये तो कुछ और पढ़ा रहे हैं। हाँ, ये परिचय करवा रहे हैं तुम्हारा। जैसे ऐसे मान लो कि तुम्हारी शादी हो रही है, अब जिस घर में जिस लड़का या जिस लड़की से शादी होगी, सबसे पहले वही तो नहीं होगा कि जाओगे तुमको थमा देंगे, लो बेटा ले जाओ। हाँ, सबसे पहले तुम्हारे घर वाले बात करेंगे, तुम बातचीत करोगे, पहले तुम्हारे दोनों तरफ देखी देखा होगी, सब कुछ सेटलमेंट होगा, बाराती बुलाओगे, पंडित बुलाओगे, तब मिलेगा ना। हाँ, तो बस वैसे क्या करना है, पहले तुमको एक्सरसाइज ही नहीं मिल जाएगा, पहले तुमको उसका परिचय करवाना है, उसके बारे में अध्ययन करना है, तब वन पॉइंट वन का क्वेश्चन करेंगे ना। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ देखो इधर, तो पूर्ण संख्या क्या होती है? पूर्ण संख्या में आप ऐसे ही कह सकते हो, these numbers start from zero to infinity, मतलब ये थोड़ा एक कदम और पीछे हो जाते हैं। समझ रहे हो? जैसे पूर्ण संख्या के बारे में बात करें तो जीरो से लेकर के अनंत तक, कहाँ तक? अनंत तक। जीरो से लेकर के अनंत तक की संख्याएं क्या होती हैं? ये पूर्ण संख्याएं होती हैं। इसमें कुछ पढ़ना है नहीं, कुछ भी नहीं पढ़ना है, लेकिन तुमसे कहीं पूछा जा सकता है। ये बताओ होल नंबर कहाँ से शुरू होता है? जीरो से या वन से? बोलो इंडियन आर्मी लवर बच्चा बताओ। लकी यादव, रोहित शर्मा, देखो अब पंद्रह सेकंड में कमेंट आ रहा, मजा आ रही ना, क्योंकि पंद्रह सेकंड में तब तक बीस कमेंट और आ जाते हैं, नहीं तो तुम ढाई डंडा कर देते, एकदम गंध मचा दिए थे उसी में कॉपी कर करके एक एक कमेंट। चलो तो ये समझ गए पूर्ण संख्या। अच्छा एक बात बताओ, पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होती है? बोलो पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होती है? अगर कोई पूछे तो बताओगे होल नंबर यानी पूर्ण संख्या हमेशा जीरो से शुरू होती है। नेचुरल नंबर कहाँ से शुरू होती है? नेचुरल नंबर वन से शुरू होती है। नेचुरल नंबर को ऐसे भी समझ सकते हो आप, वो संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, भौतिक रूप से महसूस कर सकते हैं, वो नेचुरल नंबर होती है। नेचुरल का मतलब ही समझ लो तुम। नेचुरल का मतलब ये होता है प्राकृतिक। जैसे पानी क्या है, नेचुरल है। अरे ऐसा नहीं कि वो बिसलरी उसलरी वाले ले जाके उसको फिल्टर फिल्टर कर देते हैं तो पानी बना दिए, नहीं, पानी कोई बनाएगा नहीं इंसान धरती पे, समझ रहे हो ना। पानी प्राकृतिक है, नेचुरल है। नदियाँ, कभी सुने हो कि प्रधानमंत्री मोदी जी दो नदी नहीं बना दिए? हाँ, नदियाँ क्या हैं? प्राकृतिक है, नेचुरल है। पहाड़, पर्वत, हवा, ये सब क्या है? नेचुरल है। और तुम ये नहीं कहोगे हमारे पंखा में तो हवा निकलती है, पंखा हमारा है तो हवा हमारी है। अरे गधों, हवा चलता है, जब पंखा चलता है तो हवा उसमें भरी नहीं होती है, पीछे की हवा वो खींचता है, दाबता है, प्रेशर बना के आपकी तरफ फेंकता है, बाकी हवा बनाता नहीं है। तो उसी तरह से जो वन से लेकर इन्फिनिटी तक के नंबर हैं नेचुरल है, इन्हें किसी ने बनाया नहीं। लेकिन अब कहोगे तो फिर क्या शून्य को दादा बनाए थे तुम्हारे? हाँ, जीरो की खोज हुई थी, ये नेचुरल नहीं है। आपने पढ़ा होगा जीरो की खोज भारत में हुई थी, जानते हो कि नहीं? मिस्टर विनय यादव जानते हो? Saurabh Maurya, Rahul Pandey, Preeti Singh. Zero natural number नहीं है, जीरो की खोज भारत में हुई थी। जीरो एक प्रकार से एक बनाई हुई संख्या है, समझ रहे हो? आर्यभट्ट ने खोजा था ना इसको। चलो अगला क्या है? इंटीजर। इंटीजर मतलब पूर्णांक। These number can be expressed in the form of, वो तो दूसरा हो गया। आ, इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे भाई? And their inverse. It includes natural number and their inverse. भैया हो सुनो सुनो, ये जो पूर्णांक है ना, ये भी नेचुरल नंबर ही है। पूर्णांक जो है ये नेचुरल नंबर ही है, इंटीजर वाला है ये, लेकिन ये इनवर्स को भी शामिल करता है। माइन मतलब ऐसे समझो, जैसे इसमें कहते थे वन से लेकर इन्फिनिटी तक, एक से अनंत तक नेचुरल नंबर होता है। तो बच्चा इसमें क्या होता है ना बाबू, इसमें माइनस अनंत से क्या कहोगे, ये अनंत का चिन्ह होता है। अरे आठ जैसे बन गया, ऐसे नहीं होता है, रुको थोड़ा सा, इसकी परिभाषा लिख लो पूर्णांक की, माइनस अनंत से प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं? इंटीजर कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं। इंग्लिश में लिख लो, इंटीजर्स में it includes natural numbers and their inverse. Okay, देखो रेगुलर क्लास रात के नौ बजे, सॉरी सात बजे होगी। हर दिन याद रखना, सैटरडे को टेस्ट लेंगे और पटक पटक के मारेंगे, अगर नहीं बता पाओगे तो ब्लॉक कर देंगे। सैटरडे को टेस्ट होगा, ऐसे मजा नहीं लेने देंगे। हाँ, पढ़ना है तो पढ़ना है, नाम करना है, टॉप करना है, बिना परीक्षा दिए पास होके छाती नहीं ठोकना है कि हम तो ऐसे पास हो गए। हाँ, नहीं तो कुछ होगा नहीं जिंदगी में। ईमानदारी से पढ़ना है।
दीक्षा शर्मा आ रहा समझ में? रवि सौरभ बच्चा तुम सो लो थोड़ी देर अभी। कृष्णा पटेल, रोहित शर्मा, देखो तो ये चीज़ें तुम समझ गए ना। इसके बाद हम बात करते हैं इंटीजर नंबर, जो इस चैप्टर का मुख्य मुखिया है, प्रमुख है। जैसे घर में दादा होते नहीं है, बहुत गरी आते हैं, कब लौंडे सुबह से बैठा है, भैंसी के पानी नहीं पिया है, हम्म बोलते हैं कि नहीं दादा लोग। तो जो इंटीजर है ये तो हो गया, जो इसमें इस चैप्टर का दादा है, मुखिया है, वो है रेशनल नंबर, क्योंकि सारा पार्ट रेशनल नंबर पर ही है। देखो समझो, अब हेडिंग डालो, अब हेडिंग डालो रेशनल नंबर। रेशनल नंबर सही बोल रहा हूँ मैं, प्राकृतिक संख्या, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि शादी अगर करने जा रहे हो, अभी तो फिलहाल छोटे हो, अरे कभी कभी होवे करेगी, तो अब बात सब आगे बढ़ गई है, अब बारात का टाइम हो चुका है, हाँ तैयार हो जाओ। चलो अब क्या पढ़ेंगे, रेशनल नंबर लिखो। आ, इनके बारे में थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करना है। रेशनल नंबर ध्यान से देखना बच्चा, इनको बोलते हैं परिमेय संख्या। हिंदी इंग्लिश दोनों में बताएंगे, भागना नहीं, अगर पढ़ना है सीखना है तो, नहीं सीखना है तो कोई बात ही नहीं है, भगवान ही मालिक है तुम्हारे। चलो अगला क्या है, इरेशनल नंबर। ये दोनों सीखेंगे एक साथ में, इरेशनल नंबर। तो देखो बच्चों, रेशनल नंबर क्या होती हैं, वो संख्याएं, वो संख्याएं जिन्हें हम p अपान q के फॉर्म में लिख सकते हैं, वो रेशनल नंबर होती हैं। अभी जैसे ही एक्सरसाइज 1.1 शुरू होगा बेटा, वैसे ही तुमसे रेशनल नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित का एक्सरसाइज 1.1 यानी प्रश्नावली 1.1 शुरू होगा, वैसे रेशनल नंबर का क्वेश्चन है। तो समझो, इधर समझो, राम प्रताप कुमार बच्चा पढ़ लो। हाँ देखो इधर जो फालतू कमेंट कर रहे हैं भाई, टेक्निकल टीम आप लोग ब्लॉक करो इन्हें, फटाफट इन्हें ब्लॉक करो, देर ना करो, हटाओ इन्हें यहाँ से। चलो, तो वो संख्याएं जिन्हें p अपान q के रूप में हम लिख सकते हैं वो रेशनल नंबर होती हैं। अब आप कहोगे p अपान q के रूप में लिखने का मतलब क्या है? देखो बच्चा, जैसे मैंने लिखा पाँच, तो हम पाँच को, हाँ इसमें एक कंडीशन है, वो कंडीशन भी आप लोग इधर सुन लो। पी अपान क्यू के रूप में लिख सकें, लेकिन ऐसे लिखो वेयर मतलब जहां q does not equal zero, P equal zero ये हो सकता है, ठीक है, ये पॉसिबल है, पी जीरो हो सकता है, लेकिन Q does not equal zero. आप यहाँ पे समझ गए ना कुछ? अभी धीरे धीरे क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे तो आपको सब क्लियर हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल मत लो तुम। लेकिन करना क्या है, समझो, टाइम दो, रुको, सब आएगा। दीक्षा शर्मा, जनीस यादव, आ रहा ना बच्चा, अजय कुमार, सुजीत विक्टर, ठीक है। देखो तो वो नंबर जिसे हम पी अपान क्यू के फॉर्म में लिख सकें वो क्या होता है? हाँ, वो क्या होता है? वो रेशनल नंबर होता है। कुछ तो नालायक ऐसे पैदा हो गए हैं जो कि इनके माँ बाप की गलती से पैदा हो गए, मुझे लग रहा है। हाँ, अब ये आकर के उस गलती की सज़ा मुझे दे रहे हैं, इनको मैं क्या करूं, कहाँ फेंक दूं इन्हें बताओ। हाँ, मतलब काम गलत वो करे, झेलूं मैं। देखो इधर, ये समझ गए। जैसे अगर कोई भी नंबर आप ले लो पाँच, ये रेशनल नंबर है। ये रेशनल नंबर कैसे है? क्योंकि इसे हम फाइव अपान वन लिख सकते हैं, जो कि पी अपान क्यू का फॉर्म है। क्या है? पी अपान क्यू का फॉर्म है। कोई भी नंबर आप बताओ तो मैं उसके बारे में एक्सप्लेन करूं, यहाँ पे समझो। जैसे अगर मैंने लिखा वन पॉइंट फाइव, तो क्या ये रेशनल नंबर है या नहीं है? बोलो यस या नो। ये रेशनल नंबर है या नहीं है? तो बच्चा देखो ये रेशनल नंबर है। अब लेकिन तुम्हें छोटा छोटा जोड़ घटाना गुणा भाग आना चाहिए, ऐसी बात नहीं है कि भाई वो ना आए। हाँ, अब तुम दशमलव से भिन्न में बदलना नहीं जानते हो तो फिर नहीं समझ पाओगे, इतना तो तुमको आना ही चाहिए। यहाँ पे समझो 1.5 ना, तो बच्चा 1.5 को हम लोग लिख सकते हैं पंद्रह बटा दस। पंद्रह बटा दस मतलब क्या है? ये पी अपान क्यू का फॉर्म है। पी अपान क्यू का फार्म, वो सॉरी फॉर्म का मतलब, रूप का मतलब ये है कि उसे हम बटे में इस तरह से डिनोट कर सकें। तुम लोग फिर ये कहोगे कि गुरुजी फिर ये बताओ कौन सी ऐसी संख्या है जिसमें पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। हाँ, ये भी तो कहोगे ना तुम भाई, सबको तो तुम बता दे रहे हो कैसे ऐसे है, तो कौन सी संख्या है जिसको नहीं लिख सकते हैं? यहाँ पे देखो, जैसे अगर मैंने लिखा 99, ये रेशनल नंबर है कि नहीं? सभी बोलो यस या नो। बोलो पप्पू कुमार बताओ, रेशनल नंबर है या नहीं है? सौरभ, बिल्कुल एक घंटा होगी पढ़ाई, हंड्रेड बच्चे के ऊपर रहने चाहिए। क्लास शेयर करो सभी साथी, लाइक करो, एक घंटे से ज़्यादा पढ़ाएंगे, लेकिन क्लास में सौ बच्चे कम से कम होने चाहिए, हंड्रेड। शेयर करो खूब दबा के और चैनल सब्सक्राइब करो, सेशन को लाइक करो, एक घंटे पढ़ाएंगे, सबको समझ में आएगा, गारंटी हमारी होगी। लेकिन पूरा टाइम पढ़ना तब। यहाँ भैया भाभी के ससुरारी नहीं आया हो कि आए देख के चले गए, मुंह दिखाई नहीं मिलेगी, पढ़ना पड़ेगा। देखो बहुत अच्छे। नीतीश, शिवा, एक ही बार कमेंट आएगा पंद्रह सेकंड में। सोचो कि हम आठ बार यस यस बोल दें, बड़ा फास्ट है तो नहीं आएगा। हम मैंने जैसे नहीं करते दो लाख चार लाख बच्चों को। ठीक है, तो बच्चा ये रेशनल नंबर है क्योंकि इसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं। इसे पी अपान क्यू का रूप का मतलब ये हुआ। ठीक है, एक चीज़ और समझो, आप कहोगे फिर गुरुजी रेशनल नंबर सब जब है ये है तो ये बगलिया पड़ोसी को काहे रखे हो, ये क्या है, इनके बारे में क्या जानते हो फिर? समझो समझो, जैसे अगर कोई नंबर वर्गमूल में दी गई, ओ सॉरी रूट में दी गई है, चाहे वो क्यूब रूट में दी गई है या स्क्वायर रूट में दी गई है, तो वो रेशनल नंबर नहीं होती है बच्चों। कैसे? जैसे देखो आप इधर साइड में मान लो अंडर रूट सेवन, सभी बताओ क्या ये रेशनल नंबर है या नहीं है? बोलो। सिद्धार्थ सिंघानिया बच्चा पढ़ लो बाबू। हाँ, सुबह दस से शाम तीन बजे के बीच फ़ोन किया करो, दस से तीन, उसके बाद बात नहीं होगी। बोलो हाँ या ना, ये रेशनल नंबर है हाँ या ना? चलो बताओ बच्चों, ये रेशनल नंबर नहीं है, ये इरेशनल नंबर है। अब तुम कहोगे काहे नहीं है, इधर ही तो तुम वन लिख लिख के कुल बना दे रहे थे, तो का दद्दू के नीचे वन नहीं लिख सकते हो? हाँ, हम इनके नीचे वन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, लेकिन इसका जो वर्गमूल है अगर हम इसे इसके बराबर करें तो बोलो है ये बराबर? नहीं, ये does not equal P upon Q, ये पी अपान क्यू के रूप बराबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेवन का जो वर्गमूल है एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा। आप कहोगे पूर्ण संख्या क्या है? तो हमारे दादा हो, जब क्लास शुरू करें तो सबसे पहले पूर्ण संख्या बताएँ ना। हाँ बताए थे ना होल नंबर सबसे पहले, अब बीच में वही सब आएगा तो तुम ऐसे मुँह ताकोगे ऐसे, हाँ इसलिए बोल रहे थे कि शुरू से पढ़ लो। चलो ये समझ गए बच्चा, ये रेशनल नंबर नहीं है। तो कुछ लोगों के दिमाग में एक खोपड़ी में बैठ गया कि भैया मिल गया मिल गया, जिसमें चिन्ह लगा होगा वर्गमूल का वो रेशनल नंबर नहीं है। अरे गधों ऐसा है नहीं, अभी तुम नहीं जाने। जिसमें वर्गमूल का चिन्ह लगा है वो भी रेशनल नंबर होती है। कैसे? देखो इधर, इधर देखो, इसको थोड़ा और ऊपर लिख देना हम, यहाँ समझो, यहाँ समझो, इसको सब मिटाओ, जो पढ़ने वाले थे वो समझ गए, स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो पीछे करके। आप हमारी प्रीमियम क्लास भी ज्वाइन कर सकते हो फीस जमा करके, उसमें आपको बहुत बेहतर तरीके से काफ़ी कुछ मिलता है। लेकिन ये तो फ्री है, हर दिन शाम को सात बजे फ्री देखो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, बस कुछ नहीं लगने वाला है। Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, हाँ? डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ क्लास दी जाती है, शेयर होती है। चलो तो बच्चों जैसे अंडर रूट ट्वेंटी फाइव लिखा ना, ये एक रेशनल नंबर है, बोलो हाँ या नहीं? अंडर रूट ट्वेंटी फाइव एक परिमेय संख्या है। पूजा यादव आ रहा समझ में?
लुकिका, सचिन, अंजलि, सबको आ रहा है ना? रॉक लेटेस्ट बच्चा पढ़ लो बाबू, पढ़ लो राजा, पढ़ लो, नहीं तो लतिया देंगे पकड़ के। हाँ पढ़ लो। देखो ये रेशनल नंबर है, पता है क्यों है? क्योंकि इसका जो वर्गमूल है, इसका जो स्क्वायर रूट है वो फाइव होगा, प्लस माइनस फाइव, और फाइव को हम लिख सकते हैं five upon one, then we can write five upon one equal P upon Q. ये क्या है? दोनों बराबर है। बात समझ में आई ना? तो ये क्या होगा? ये परिमेय संख्या है। हाँ समझ गए हो ना? जैसे अगर कोई भी नंबर लिखा है, मान लो हंड्रेड, ये भी क्या है? रेशनल नंबर है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि कक्षा नौ में हो, अभी दस में जाओगे फिर रेशनल नंबर पढ़ोगे, ग्यारह बारह में जाओगे फिर रेशनल नंबर पढ़ोगे, तो एक के दिन में सब पढ़ा देंगे तो हजम नहीं होगा। जैसे मान लो पड़ोस में शादी पड़ी है तो कहावत सुने हो ना, आन का दाना चपक के खाना मर जाना परवाह नहीं। हाँ तो उतना नहीं खिलाएंगे कि तुम्हें हजम ना हो, मतलब ये कि ज़्यादा नहीं पढ़ाएंगे कि तुम सब भूल जाओ, बस जितना तुम्हारे काम का है इसमें उतना ही पढ़ाएंगे। फिर कक्षा दस में भी पढ़ाएंगे, इसके ऊपर थोड़ा लेवल बढ़ाएंगे, कक्षा ग्यारह में उसके ऊपर, बारह में उसके ऊपर, फिर बारह में तुम्हारा लगभग कंप्लीट टॉपिक इसका जो भी डिटेल है पढ़ लोगे। समझ गए ना? चलो देखो समझो। सोनम, सोनम राय आ रहा समझ में? दीपा पांडे, सत्येंद्र, चलो देखो समझ गए। तो बच्चों कुल मिला के ये जान लो कि जिस संख्या का वर्गमूल कंप्लीटली ना निकल सके वो क्या है? इरेशनल नंबर है। वर्गमूल या घनमूल दोनों हो सकता है। जैसे देखो अगर यहाँ पर हम ये लगा दें, मान लो यहाँ पे घनमूल का चिन्ह लगा है और ये सौ, अब देखो ये इरेशनल नंबर है। क्या है ये? इरेशनल नंबर है, क्योंकि ये घनमूल का चिन्ह है। बच्चा घनमूल और वर्गमूल के चिन्ह में अंतर जानते हो? कौन कौन जानता है बोलो? जो जो घनमूल वर्गमूल के चिन्ह में अंतर जानता है ए लिख के कमेंट करे दो बार, ए, ए फॉर एप्पल जानते हो? तो इसका जो घनमूल है एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, मतलब जो भी आएगा दशमलव दशमलव में आएगा, बड़ा लंबा चौड़ा। तो ये क्या है? ये बच्चा इरेशनल नंबर है। ये does not equal P upon Q, ये पी अपान क्यू के बराबर नहीं है, ये भी पी अपान क्यू के बराबर नहीं है, लेकिन इसका हंड्रेड का निकालेंगे अगर वर्गमूल तो दस आएगा, और टेन को हम लिख सकते हैं ten upon one and equal P upon Q. इस कारण से ये क्या है? रेशनल नंबर है। ये क्या है? इरेशनल नंबर है। इनकी कहानी बहुत बड़ी है, बस मैं कक्षा नौ में इतना ही पढ़ाऊंगा क्योंकि इससे ज़्यादा तुम हजम नहीं कर पाओगे। हम्म, और कोई चीज़ हजम नहीं होता तो क्या होता है जानते हो? ऊपर या नीचे से निकल जाता है, तो निकलने ना पाए इसलिए मैं इतना ही पढ़ाऊंगा इसमें। चलो आगे। तो देखो आप सोच रहे होंगे बीच बीच में काहे बोलते रहते हैं, देखो कुछ बच्चे इसमें सोने लगते हैं, उनको सिर्फ मज़ा चाहिए। हाँ तो थोड़ा मज़ा आ जाती है तो फिर वो फिर जग जाते हैं, फिर सीखने लगते हैं, धीरे धीरे बाद फिर मुरझाने लगते हैं, क्योंकि मैथ में बहुत नींद आती है, मस्त है ना, बहुत मस्त नींद, नींद आती है ना। चलो देखो तो ये हो गया, आप समझ गए। तो बच्चों आप लोग ये बताओ इसमें कौन कौन किताब लिया है, बुक लिए हो कि नहीं तुम लोग? बहुत गर्मी हो रही एकदम छप्पड़ फाड़, इतना समझ लो, बिना एसी के यहाँ ज़िंदगी मुश्किल है। हम्म, मतलब खड़े खड़े पिघल जाएंगे। पानी पिए एक बोतल सब निकल गया पसीना में, फटे सूख गई फिर। चिल्ड्रेन टीचर बहुत अच्छा गुरुजी, वेरी गुड, राम राम। चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे समझिए, आ, ये सब आप लोग लिख लो, थोड़ा सा मैं पानी मंगा लेता हूँ। हाँ कोई जाना नहीं, मैं पानी मंगा लेता हूँ बस, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, जाना नहीं कहीं। चलो जितेन पानी ले आओ इसमें थोड़ा सा, ठीक है नहीं रख देंगे। हाँ चलो फिर भाई आगे बढ़ें। ओके आ रहा समझ में रघुवीर जी? देखो आप सभी पहले बुक खोलो, चलो फटाफट किताब खोलो। और जिनके पास किताब नहीं है ना बच्चा, किताब ले लो एनसीईआरटी वाली, एनसीईआरटी ले लो। हाँ लल्लू पंजू प्रकाशन से ना बोलना कि हमें ये प्रकाशन लिए हैं, फलाने के लिए हैं, फलाने के धमाके के लिए हैं। जो मेन एनसीईआरटी होती है वो किताब लेके आओ, एनसीईआरटी जो बुक होती मेन, उसमें देखोगे ना तो सिलेबस वही है जो तुम्हारे Bihar board, UP board, MP board में है, वही है एनसीईआरटी में। पहला क्वेश्चन कोई पढ़ेगा? हम्म पहला क्वेश्चन कोई पढ़ेगा? देखो बच्चों आप किताब में आ जाओ, किताब में आ जाओ भाई, समझो। एक्सरसाइज 1.1, स्याही बहुत महंगी है, हम पूरा एक्सरसाइज नहीं लिखेंगे, इतना ही लिखेंगे बस। क्वेश्चन नंबर पहला, कुछ भी गेम्स, सर मेरा नेट खत्म। अच्छा तुम जाओ, जाओ पानी पी के सो जाओ। चलो सबसे पहला जो है बच्चों, मैंने इंट्रोडक्शन बता दिया। अब इसमें है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, बताओ। अभी अभी मैं पढ़ा रहा था ना तुमको कि रेशनल नंबर इरेशनल नंबर ना, पहला क्वेश्चन पूछ लिया कि क्या शून्य परिमेय संख्या है, बोलो हाँ या नहीं, बोलो हाँ या नहीं। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, इसका आंसर बोलोगे यस, यस।
इसका आंसर क्या लिखोगे? यस, हाँ, zero is a rational number because we can write या रिप्रेजेंट वगैरह जो भी इंग्लिश में आप लोग लिख लोगे सीबीएसई वाले, जीरो इक्वल पी अपान क्यू, क्योंकि हम जीरो को लिख सकते हैं बच्चों जीरो अपान वन इक्वल क्या लिख सकते हैं पी अपान क्यू। कुछ लोगों के दिमाग में भर गया होगा कि गुरुजी तू तो बताए रहा कि जीरो हो ना करे कहीं नीचे ना। तो बच्चों मैंने ये बताया था बाबू कि Q does not equal zero, Q का मान जीरो नहीं हो सकता है, यानी तुम इसको वन अपान जीरो ऐसे नहीं लिख सकते हो, ये गलत है, ये गलत है, ये नहीं कर सकते हो। लेकिन शून्य ऊपर हो सकता है, नीचे नहीं। रश्मि कुमारी आ रहा समझ में? हाँ सबको समझ में आ रहा ना? फटाफट छाप लो। और जितने भी नए बच्चे जुड़े हैं चैनल सब्सक्राइब नहीं करें, सब्सक्राइब कर लो तुरंत जल्दी से, बिल्कुल फ्री क्लास चलेगी यूट्यूब पे। चैनल तुरंत सब्सक्राइब करो फटाफट, देर ना करो और सेशन को लाइक करो, हर कोई लाइक करो तब आगे बताएंगे। जल्दी करो, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत गर्मी हो रही है एकदम छप्पड़ फाड़, ऊपर से पी रहे हैं सब निकल जा रहा नीचे से पसीना में, पसीना बहुत तेज हो रहा है। प्रीति सिंह अपने बीएफ को भी लाइव पे बुला लिए हैं, बहुत अच्छा की हो तुम तो, कमाल की हो, चलो अच्छी बात है भाई, तुम लोग भी बुला लो। हाँ नाइन्थ में हो तुम, पढ़ाई चाहे ना जानो लेकिन बीएफ जीएफ जरूर जानोगे। हम्म नंबर सिस्टम तो ना समझ में आया होगा तुम्हें क्या है, लेकिन बीएफ हर कोई जानता होगा, कक्षा पाँच में वो भी जानता है। हाँ भाई छोटी सी होती है। चलो देखो जीरो एक परिमेय संख्या, ये हो गया इसका आंसर। हाँ आगे कह रहा था कि क्या इसे आप पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू पूर्णांक हैं और Q does not equal zero, ये हो गया, ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा एक बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है बच्चों, इसे मैं कई बार पढ़ाया हूँ, बार बार पढ़ाता रहता हूँ। यहाँ पे समझो, तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है। क्या करना है? तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है।
परिमेय संख्या ये हो गया इसका आंसर। हाँ।
चलो अगला क्वेश्चन लिखो दूसरा। जो किताब नहीं लिए हैं बच्चा एनसीईआरटी की बुक ले लो, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? तो अगला समझो, बहुत ही प्यार से समझो, और हाँ कमेंट के पीछे ना पड़ा करो, क्योंकि हम कभी-कभी किसी का कमेंट नहीं पढ़ते हैं, समझ रहे हो ना? हम हर दिन सबका नाम ही नहीं पुकारेंगे। हम्म, तो कमेंट के चक्कर में ना पड़ा करो, समझो। अगला क्वेश्चन समझो, इसको पहले लिखने दो।
देखो समझो, ये बताओ मुझे कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, बताओ। क्वेश्चन दूसरा, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं, कितनी? छह परिमेय संख्या ये बताना है बच्चों। तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या आपको बताना है। तो आपको मैं एक चीज बता दूं, यहाँ पे समझो, आरती रोआ जी पढ़ लो, हाँ, जिनको जल्दी थी वो चले गए कहाँ, ऊपर, इसलिए धीरे धीरे पढ़ो, जल्दी ना करो। चलो ये जान लो कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या होती है। कितनी होती है याद रखना, कभी नहीं भूलना। कुलविंदर कौर बहुत अच्छे, वेरी गुड, आप तो एक फेवरेट स्टूडेंट हैं हमारे। अगर दो बच्चे पढ़ते हैं तब भी भाई कुलविंदर कौर पढ़ाई करते हैं, अगर दो सौ बच्चे पढ़ते हैं तब ये पढ़ाई करते हैं। इनको ये नहीं देखना है कि दो ये लोग हैं, कुछ तो ऐसे नालायक होते हैं, क्या कहते हैं, अरे दो ये लोग तो पढ़ रहे हैं। अरे गधों, जब वैकेंसी आती है, नौकरी मिलती है ना, भरते दस लाख हैं, नौकरी सौ लोगों को मिलती है। तो जब दो सौ लोग पढ़ रहे हैं तो नौकरी दो ही लोग को मिलेगी ना, सबको थोड़ी मिलेगी, क्योंकि वही वास्तव में पढ़ रहे हैं सही सही के। चलो देखो इधर, तीन और चार के बीच में अनंत परिमेय संख्या है। कुछ लोग कहेंगे मास्टरवा गलत पढ़ा होता है, तीन और चार के बीच में तो कुछ होगा नहीं करता, मेरे गुरुजी पढ़ाए रहे, अब एक बीच में अनंत संख्या कहाँ से लाके ठूंस दोगे? हाँ देखो, अब अगर इनसे हम कहें कि बच्चा तीन और दस के बीच में कितनी संख्या है, तो कहेंगे हाँ आप सही बोल रहा है। तीन और दस के बीच में चार पाँच छः सात आठ नौ छः संख्या होगी। हाँ ये कहेंगे इसके बीच में छह संख्या होगी। हाँ तुम्हारी बात सही है। इसके बीच में छः क्या होगा भाई? इसके बीच में छः पूर्ण संख्याएं होंगी। हाँ छः क्या होंगी? पूर्ण संख्याएं होंगी, होल नंबर होंगी छः। इनके बीच में कोई भी होल नंबर नहीं है, कोई भी पूर्ण संख्या तो नहीं है, लेकिन परिमेय संख्या है। बिकॉज परिमेय संख्या पूर्ण संख्या से अलग है। हाँ देखो समझो, मजा आ रही ना? बहुत मजा आएगी, बस पढ़ते रहो। ये देखो इतनी मजा क्यों आ रही, क्योंकि चैप्टर बहुत आसान है। अभी नौवां चैप्टर पढ़ा रहे थे ना चतुर्भुज वाला, उसमें पच्चीस लोग पढ़ रहे थे क्योंकि उसमें खोपड़ी नाच रहा था। आसान चैप्टर पढ़ाएंगे तभी भीड़ बढ़ेगी, मुझे मालूम है। जहाँ मैं स्टैंडर्ड पढ़ाने लगा, चैप्टर आठ नौ के ऊपर गए, तहाँ तुम सब लोग निकल लोगे, क्योंकि तुम्हें पढ़ना ही नहीं है। चलो देखो आगे समझो, तो अब हम बात करते हैं मेन क्वेश्चन पे, नहीं तो तुम लोग निकल लोगे, कहोगे यार ये तो फालतू टाइम बिता रहा है, हाँ? ज़्यादा ना बताएं तभी अच्छा है, जैसे तुम्हें समझना वैसे बताऊं। तो बच्चों एक चीज़ याद रखना कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। कितनी होती हैं? अनंत होती हैं। तो यहाँ पर इस तरह के सवाल का तरीका जान लो, दो तरीका होता है, मैं दोनों मेथड बताऊंगा, दोनों सुन लो। पहला एक तरीका होता है कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए ये सूत्र लगाओगे। सूत्र होता है A plus B upon two, लेकिन ये सूत्र आप हर जगह नहीं लगाओगे, मैं बता रहा हूँ कहाँ लगाओगे, समझो। पुष्पा तिवारी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, पढ़िए। सभी बच्चे चैनल सब्सक्राइब कर लो, तुरंत देर ना करो, जिनको भी पढ़ाई करना है, ठीक है, तुरंत सब्सक्राइब कर लो भैया बाबू, तभी मज़ा आएगी, नहीं तो मज़ा नहीं आएगी। तुरंत कर लो फटाफट, देर ना करो। चलो तो ये फार्मूला कहाँ लगाओगे मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे देखने दो कि कुछ अच्छा चल रहा है कि नहीं है। हम्म ठीक है, कुछ भी गेम्स पढ़ लियो तो तुम निकल लो ना, हाँ निकल लो, चलो जाओ कहीं, देखो समझो कुछ, देखो समझो। आ, क्या बोल रहे थे इसमें हम, तीन और चार के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए सूत्र लगाओगे। तो बच्चों जहाँ पर ए मतलब पहली संख्या यानी तीन, बी मतलब दूसरी संख्या ये दो, तो इनके बीच की जो पहली संख्या आ जाएगी क्या हो जाएगी, सात बटा दो। क्या हो जाएगी बच्चों, सात बटा दो। क्वेश्चन हम नीचे लिख लेता हूँ, इसका हल जो है मेन यहाँ पे समझो, समझते चलो, मैं सारा तरीका बताऊंगा। देखो यहाँ पे तो तीन और चार इसके बीच में हमें क्या निकालना था, छह परिमेय संख्या। हाँ तो बच्चों पहली परिमेय संख्या कितनी हो गई हमारी, सभी बताओ। फर्स्ट रेशनल नंबर कितना आया, सेवन अपान टू। कितना आया, सेवन अपान टू, है ना। चलो आगे देखो, समझो, ये हो गया पहला। अब एक तो निकल गया, अब हम दूसरा रेशनल नंबर लगा निकालेंगे, फिर यही सूत्र लगाएंगे, लेकिन इस तरह से थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। ये मैं अभी पहला तरीका बता रहा हूँ, अभी एक और तरीका बताऊंगा, ठीक है। ये पहला तरीका है, तुम समझते चलो बस, बिल्कुल टेंशन मत लेना। चलो तो बच्चों इसमें अगली परिमेय संख्या कितनी निकालोगे, क्योंकि हमें छः निकालना है। तो अब इसको ए मान लो और इसको बी मान लो, तो बच्चा ये हो जाएगा तीन धन ये सात बटा दो नीचे दो, इसको हल करो। इस तरह से आप एक एक परिमेय संख्या निकालोगे, एक एक निकालोगे और बढ़ता जाएगा। आ, ये बताओ दिख तो रहा है ना पूरा? थोड़ा सा और जूम कर दूं क्या? वैसे क्लियर दिख रहा होगा, हाँ थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ। चलो।
आ, लगे हाथ थोड़ा और बड़ा हो जाए, काहे को दिक्कत। चलो समझो, समझो यहाँ पे, तो इनको जोड़ो तो बच्चों इन्हें हम जोड़ लेंगे, दो तिहाई ये हो जाएगा छः, और छः और सात कितना हो जाएगा तेरह, तेरह बटा दो और बटा ये दो और बटा एक, फाइनल में हो जाएगा तेरह बटा चार। कितना हो जाएगा कोई बताया? थर्टीन अपान फोर। तो बच्चों अभी हमें कितनी परिमेय संख्या मिली? अभी हमें सिर्फ दो परिमेय संख्या मिली। इस तरह से हम लगाएंगे तो हमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। इस तरह से आप सारा निकाल लो, समझ गए ना बच्चों? तो एक बार आप क्या करोगे फिर आप अब इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, हाँ, फिर एक बार तुम इसको ए मान लो और इसको बी मान लो, हाँ, एक बार इसको ए मान लो, इसको आ, इसको वाले को बी मान लो, ऐसे ऐसे करके छह परिमेय संख्या निकाल लोगे। बोलो निकाल लोगे ना? तो चलो मैं दूसरा तरीका बताता हूँ अब। अब दूसरा तरीका समझो, दूसरा तरीका सेकेंड मेथड समझो। सेकेंड मेथड में क्या करते हैं बच्चों, आ, थोड़ा सा समझो, हाँ चलो समझो। देखो सेकेंड मेथड, मैंने चैट का जो वो सिस्टम था बंद कर दिया है, तुम देखें कितना गंद मचाते हो। चलो एक बार देखो आओ तो भाई, हाँ क्या कोई जानता है सेकंड मेथड इसका क्या होगा? जानते हो कि नहीं? देखो उसमें क्या करते हैं बच्चों, उसमें थोक रेट में निकलता है, ये फुटकर था, समझ गए ना, ये फुटकर था, उसमें थोक में निकलता है। किसमें? थोक में। हाँ देखो थोक में कैसे निकलता है वो भी समझ लो, समझो इधर साइड में। इसमें क्या करते हैं, दोनों संख्याओं को पहले लेते हैं, उनको सामने रखते हैं, देखते हैं उनको। जैसे पहली संख्या क्या है तीन, दूसरी संख्या कितना है चार, तो इनको मैंने ले लिया। आप समझो, दिख तो रहा है ना आपको कि कम दिख रहा है, सही दिख रहा है ना बच्चों? देखो तो इनको सबसे पहले हम भिन्न के रूप में लिखेंगे, तीन बटा एक, इन्हें चार बटा एक, इनके हर बराबर हैं। अब इन्हें हम सोचो कि अगर दो से गुणा कर दें तो ये छः हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, कुछ ज़्यादा खासा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर इन्हें पाँच से गुणा कर दें तो ये पंद्रह हो जाएगा, बीस हो जाएगा। हमें छः परिमेय संख्या निकालना है। अगर हम छः से गुणा कर दें तो ये छः त्रिक अठारह हो जाएगा, ये छः चौक चौबीस हो जाएगा। अठारह और चौबीस के बीच में मुझे नहीं लगता छः संख्या होगी, क्यों होगी? उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, पाँच ही होगी।
तो हमें जितनी संख्या निकालनी है बच्चों उससे एक अधिक करके क्या करेंगे, गुणा करेंगे। समझ में आया ना? सौरभ मौर्य बच्चा चलती है कितने घंटे? एक ही घंटे चलती है, आठ बजे तक चलेगी। कितने बजे तक? आठ बजे तक चलेगी। आवाज़ कम आ रही क्या मेरी? हाँ आवाज़ तो ठीक है ना बच्चों? चलो तो हम इसमें ऊपर नीचे सात से गुणा करेंगे। अभी तक हम ट्राई कर रहे थे कि किससे करेंगे। तो बच्चों ये हो जाएगा इक्कीस और ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगा अट्ठाईस, ये हो जाएगा, हाँ ऊपर नीचे किससे गुणा करना है? सात से करना बाबू, सात। तो हमारी जो परिमेय संख्याएं हो जाएंगी वो क्या होंगी, चलो बताओ। अब हमारा जो नंबर हो गया ट्वेंटी वन और अपान सेवन और ट्वेंटी एट अपान सेवन, अब हमें इसके बीच में छह परिमेय संख्याएं लिखनी है। तो हम चलो लिख सकते हैं ना ट्वेंटी वन अपान सेवन, नीचे लिख लेना तुम लिखो। अतः अतः अब हम इक्कीस बटा सात और अट्ठाईस बटा सात के बीच छह परिमेय संख्या निकालेंगे, ठीक है। ट्वेंटी एट अपान सेवन, ठीक है, सब ठीक है। तो बच्चों आ, ये हमने लिख लिया ट्वेंटी एट अपान सेवन। इसके बीच की जो छह परिमेय संख्याएं होंगी कुछ इस तरह से होंगी। पहला बाईस बटा सात, तेईस बटा सात, चौबीस बटा सात, हाँ, फिर अगला पच्चीस बटा सात और छब्बीस बटा सात, कितना हो गया पाँच ना, और ये सत्ताईस बटा सात। समझ गए ना, सभी समझ गए? ये क्या हो जाएगा सत्ताईस बटा सात। ये इतनी क्या हो गई आपकी, इन दोनों के बीच में छह परिमेय संख्याएं हो गई। तो ये था आपका तरीका, समझ गए ना प्यारे बच्चों? हाँ समझ गए कि नहीं? चलो इसको तुम्हें मैं और दिखा देता हूँ, आगे देख लो इसको, हाँ ध्यान से देखना, इसको मैं थोड़ा बेहतरीन तरीके से और आगे एक्सप्लेन कर देता हूँ, जाना नहीं, मैं स्क्रीन पे ले चलूंगा, कोई जाएगा नहीं, पढ़ो ध्यान से, स्क्रीन पे ले चलूंगा, जाना नहीं छोड़ के, ठीक है? नहीं जाओगे ना? चलो स्क्रीन पे चलो, दिखाता हूँ। इस क्वेश्चन को मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करके तुम्हें दिखाता हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ। देखो अब इस तरह के जितने भी क्वेश्चन हैं मैं उन सब को तुम्हें करवा दे रहा हूँ। लो इकट्ठा ले लो, थोड़ा सा रुको, दो सेकंड रुको भैया, रुक जाओ बाबुआ, रुक जाओ ना राजा, रुक जाओ ना, थोड़ा सा रुक जाओ ना, चल भाई थोड़ा सा रुक जाओ, मैं तुम्हें स्क्रीन पे लेके चल रहा हूँ।
बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पास आते हैं।
चलो स्क्रीन पे चलो अब सभी बच्चे, और बहुत ही प्यार से समझना। देखो समझो, हैं। जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर PVR Study में ढाई लाख बच्चे जुड़े हैं, तो उसमें से नाइन्थ और टेंथ है और एट जो भी बच्चे अभी स्कूल लाइफ में हैं उनके ये क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, प्राय कंपटीशन में भी आते हैं, लेकिन अक्सर वो एकेडमिक वाले पूछते हैं कि सर जब दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे।
चलो स्क्रीन पे चलो अब सभी बच्चे। देखो समझो।
बच्चों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएँ आप फाइंड कर सकते हो।
जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर PVR Study में ढाई लाख बच्चे जुड़े हैं, तो नाइन्थ और टेंथ और एट
कितनी? इनफाइनाइट परिमेय संख्याएँ, मतलब इसकी कोई लिमिट नहीं है कि आप कितनी परिमेय संख्या मतलब निकालोगे।
बहुत सारे होते हैं, प्राय कंपटीशन में भी आते हैं, लेकिन देखो समझो।
जैसे यहाँ पे 10 दे रहा है तो आप कहोगे कि 10 परिमेय संख्या कैसे होगी, तो बच्चों 10 नहीं, आप लाख, 10 लाख, 20 लाख परिमेय संख्या निकाल सकते हो दो परिमेय संख्या के बीच में। यहाँ तक कि एक छोटी सी बात अगर हम आपको बताएँ तो 1 और 2 के बीच में तुम लाखों परिमेय संख्या निकाल सकते हो, लेकिन वो कैसे, क्लास को पूरा एंड तक देखना, सब समझ में आएगा। पहले हम इस क्वेश्चन की बात करें जो स्क्रीन पे है, उसके बाद फिर और ज़्यादा डिटेल में जाएंगे। देखिए साथियों, जब दो भिन्न दी गई हो इस तरह से, उनके बीच में हमें परिमेय संख्याएं निकालनी हो तो सबसे पहले हम इनको प्यार से ऐसे लिख लेते हैं। ये आपका फर्स्ट फ्रैक्शन हो गया, दूसरा फ्रैक्शन नीचे लिख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इनके दोनों के हर अलग-अलग हैं, हर बराबर नहीं है, मतलब डिनोमिनेटर को पहले इक्वल करेंगे। इक्वल करने के लिए क्या करते हैं बच्चों, जो दूसरी भिन्न है उसका जो हर है मतलब नीचे की गिनती, उससे पहली भिन्न में ऊपर और नीचे दोनों में गुणा करते हैं। ठीक है, ये प्रक्रिया सबसे पहले करते हैं। तो ये माइनस चार बटा ये हो जाएगा दस, इतना सबको समझ में आया। उसके बाद क्या करेंगे, पहली वाली भिन्न का जो हर है, यानी जैसे देखो इसमें पाँच है, इससे क्या करोगे, दूसरी वाली भिन्न में ऊपर नीचे गुणा करोगे। तो बच्चों जब इसको ऐसे करोगे बाबू तो ये आपका हो जाएगा पाँच बटा दस। अब यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, एक नया रूप मिल रहा है। यानी जैसे आपके पापा थे पहले, जब आप नहीं पैदा हुए थे तो लोग आपके पापा को जानते थे, आपको कोई नहीं जानता था। फिर आप भी पैदा हो गए, आ गए, अब आपके पापा बुढ़े हो गए या फिर हमारे पापा हैं बुढ़े हो गए तो वो लोग चल बसेंगे, फिर हम लोग को लोग जानेंगे। तो वैसे क्या हुआ, ये इनकी नई जनरेशन आ गई है, अब इनसे नहीं मतलब है पुराने वालों से। अब हमें इनके और इनके बीच में परिमेय संख्याएं फाइंड करनी है, मतलब प्राप्त करनी है। अगर इन्हें हम बगल बगल में लिखें कि माइनस चार बटा दस और पाँच बटा दस, इनके बीच में पाँच परिमेय संख्या निकालनी है। तो भाई साहब आप ये दस वस तो छोड़ दो, अगर तुम माइनस चार और पाँच के बीच में दस परिमेय संख्या अंजा दो, ध्यान से देखो पहले, अभी जाना नहीं कहीं, ठीक है, जाना नहीं, पहले समझ लो पूरी बात अच्छे से, कभी नहीं भूलोगे लाइफ में, कभी ना भूलोगे, ठीक है। ध्यान से देखो, आ, इनको थोड़ा सा और इधर लिखो, उधर साइड में मुझे लग रहा है ये बाहर चले जा रहे हैं, हाँ हाँ यहाँ तक ठीक है। तो इनके बीच में परिमेय संख्या कितनी हो सकती है, जरा ध्यान से देखो। संख्या रेखा आप लोग पढ़े हो, माइनस चार, इधर माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, और फिर यहाँ आके जीरो और वन, टू, थ्री और फोर। ये हो सकता है ना? बोलो हो सकता है कि नहीं भाई? इसके बीच में संख्याएं होंगी कि नहीं? संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, जहाँ पे ये बीच में जीरो होता है, इधर साइड माइनस होता है, इधर साइड।
तो क्या ये दस परिमेय संख्या है इसके बीच में? पहले गिनो, हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, जीरो को भी मिला लिया तब भी क्या हुआ, दस नहीं हुआ ना, दस नहीं हुआ। यानी कि इनके दोनों के बीच में इतनी परिमेय संख्याएं नहीं हो सकती कि दस हो जाएं, क्योंकि हमें दस निकालना था। अब हम क्या करेंगे, देखो इसके कई मेथड हैं बच्चों, ठीक है। हम सबसे पहले वो मेथड बताएंगे जिससे आपके बुक का आंसर मिलेगा। वैसे ये कक्षा आठ की अगर किताब में देखें तो एक्सरसाइज 1.2 का ये क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर चौथा है। तो बच्चे अधिकांश उत्तर माला मिलाने के चक्कर में परेशान होते हैं, क्योंकि कुछ स्कूलों में ऐसे मास्टर साहब भी होते हैं कि वो उत्तर माला देख के कॉपी चेक करते हैं, बच्चों को गलत कर देते हैं। तो बच्चों को लगता है यार ये तो गलत है। लेकिन बच्चों किसी भी परिमेय संख्या के बीच परिमेय संख्या निकालने के लिए आपका कई तरीका होता है, उत्तर सब में अलग अलग आता है। यही एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अलग अलग आता है, बाकी मैथमेटिक्स में आप कोई भी तरीका लगाओगे उत्तर सब में एक ही आएगा, लेकिन इसमें अलग अलग आता है। देखो पहले इसका थोड़ा गहराई से समझ लो, भागना नहीं, गहराई से इसका मतलब समझ लो। एक्चुअली इसका ये मतलब हुआ कि जैसे अगर मैं तुमसे पूछूं कि बच्चों एक और दस के बीच में कोई तीन संख्या लिखो, तो एक और दस के बीच में मैंने क्या पूछा, कोई तीन संख्या। तो मान लो कि आपका फ्रेंड राहुल ने बता दिया कि सर जी दो तीन और पाँच होगा, ठीक है, ये भी सही है। लेकिन अब उसकी फ्रेंड प्रिया बता रही कि नहीं, इसके बीच में छः नौ मतलब आठ और नौ ये भी होगा। तो भैया ये प्रिया का भी तो सही है, राहुल का भी तो सही है ना। हाँ, उसमें एक कोई दूसरा टपक पड़ा, वो कह रहा नहीं गुरुजी इसके बीच में तो भाई चार भी होगा और पाँच भी होगा, सात भी होगा। तो बताओ क्या किसी का गलत है इसमें से? हाँ, तीन लोगों ने तीन तरह बताया, क्या किसी का गलत है? सबका सही है ना। एक और दस के बीच में ये सारे गिनती हैं कि नहीं, है ना? तो ये तीन तीनों सही है ना। लेकिन अब आपके बुक में मान लो ये वाला दिया है तो कहोगे ये दोनों तो गलत है। तो गलत नहीं होता है, किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, तो उसके बीच का आप सब तो नहीं लिख पाओगे ना कि सारी लिख दोगे, बीस करोड़ है, लाख है, दस लाख है, तो सब लिख दोगे, आपको तो दो ये चार लिखना है ना। ये इसका मतलब होता है। चलो फिलहाल अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। तो बच्चों देखो, जैसे ये आपका जो मिल गया माइनस चार बटा पाँच, ये जो भी मिला है, इसका अब हम करेंगे क्या, हमें क्या करना है, हमें निकालना दस परिमेय संख्या। अगर आप देखो तो इसमें थोड़ा सा ही क्या है, गैप है। थोड़ा सा गैप का मतलब समझ रहे हो भाई, आठ परिमेय संख्याएं दोनों के बीच में निकल रही हैं, हमें दस ही निकालना है।
एक मेथड तो हम ये पढ़ते हैं कि जितनी परिमेय संख्या निकालनी हो उससे एक अधिक करके गुणा कर देते हैं। जैसे हमें 10 परिमेय संख्या निकालनी है तो हम क्या करें इसमें, आ, मतलब 11 से गुणा कर दें, लेकिन हम 11 से गुणा नहीं करेंगे क्योंकि ऐसा करेंगे तो आपकी किताब का उत्तरमाला नहीं मिलेगा। आपकी किताब, किताब का जो उत्तरमाला है इस आधार पर मिलेगा। कैसे, देखो समझो, इसमें आप 2 से सिर्फ गुणा करो, बस सिर्फ और सिर्फ 2 से गुणा करो ऊपर नीचे दोनों में, ठीक है, 2 से। एक बात ध्यान देना, चाहे जिस भी गिनती से इसमें गुणा कर सकते हो लेकिन उसी से भाग भी करना, और जिससे पहले में करना उतने से ही दूसरे में भी करना, ये कर सकते हो, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। तो बच्चों इस तरह से आपका ये बन जाएगा 10 बटा ये 20 बन जाएगा, ये बन जाएगा भाई साहब माइनस आठ बटा बीस। तो बाबू अब अगर आप देखो तो माइनस आठ और माइनस दस, इसके बीच में ढेर सारा स्पेस हो गया। अब तुम परिमेय संख्या इसके बीच में 10 से ज़्यादा भी लिख सकते हो। देखो कैसे, इनको अगर हम यहाँ लिख दें, ये माइनस आठ बटा बीस और आ, इनको यहाँ पे लाके लिख दो दस बटा बीस, हमें इनके बीच की परिमेय संख्या निकालनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। आप मुझे ये बताओ, संख्या रेखा पढ़े हो, इसके बीच में माइनस सात बटा बीस होगा, माइनस छः बटा बीस होगा, माइनस पाँच बटा बीस होगा, माइनस चार बटा बीस होगा, और फिर उसके बाद बच्चे आगे ऐसे बढ़ते जाओ। भाई संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, नहीं पढ़े हो तो कमेंट करके बताना, संख्या रेखा वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। वैसे डिस्क्रिप्शन देखो तो आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। हाँ तो देखो बच्चों ये होगा ना, ऐसे बढ़ते जाओ, हमें कितना निकालना 10। अभी हम देखो 1 2 3 4 5 लिख दिए हैं, क्योंकि ये आ, इसको तो गिनेंगे नहीं, इसके बीच में निकालना है। 5 हो गया ना, तुम इधर से भी निकाल लो ना यार, ये लो नौ बटा बीस, इधर आओगे क्या होगा, घटेगा ना, आठ बटा बीस, ये सात बटा बीस, छः बटा बीस, अभी इसके बीच में और आएगा, खत्म नहीं हुआ, पाँच बटा बीस, चार बटा बीस, तीन बटा बीस, दो बटा बीस, ऐसे होगा ना। लेकिन हमें तो सिर्फ दस निकालना था। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया ना। एक और लिख लो ना इसके बीच में, ये छः बटा बीस भी लिख लो, मैंने लिख लिया है, पाँच बटा बीस लिख लो, यहाँ नहीं जगह यहाँ लिख लो ये, लेकिन आप थोड़ा दूर दूर लिखना जिससे इसके बीच में स्पेस रहे और आप आराम से लिख सको। नीचे नहीं दिख रहा है तो मैं ऊपर दिखा देता हूँ, इसके बीच में एक लिख लेना पाँच बटा बीस, ठीक है, ठीक है ना बच्चों, पाँच बटा बीस समझ में आ गया ना। तो इस तरह से करते हैं जो आपका उत्तरमाला मिलता है। तो आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना, और हाँ भाग के नहीं जाना, अभी बहुत पढ़ना है, चाहे आप क्लास 8 में हो, 9th में हो, 10th में हो या कंपटीशन कर रहे हो, ये सब के लिए महत्वपूर्ण क्लास है बाबू, ठीक है। इस बात को तुम गौर से समझना, बिल्कुल प्यार से। देखो ये हो गया, अब तुम एक काम करोगे, वो क्या, अगर तुमसे कोई कहे कि इसके बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो, बताओ जल्दी झट से कमेंट करके बताओ, इन दोनों के बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो।
देखो बता लोगे कि नहीं? सभी बता लोगे ना बच्चे? बता लोगे ना? कोई भी तीन परिमेय संख्या लिखने को बोले तो तुम इसमें से कोई भी तीन पकड़ लो। मान लो मैंने ये ले लिया तीनों, चलो ये तीन हो गई। हाँ, आपका कोई मित्र आया थोड़ा गधा टाइप का होकर, नहीं ये तीनों होगा तो ये भी सही है, वो भी सही है, सब सही है। ठीक है, समझ गए ना? कोई भी प्रकार का टेंशन मत लेना। अगर कोई भी कहीं भी तुमको कंफ्यूजन होगी तो कमेंट करके बता देना। नीचे देखो पूरा दिख रहा है फुल ना, आप कोई दिक्कत नहीं ना, नंबर वंबर हट गया ना, ठीक है।
तो तीसरा कह रहा है कि तीन बटा चार व चार, तीन बटा पाँच व चार बटा पाँच के बीच में पांच परिमेय संख्या निकालना है। पहला चैप्टर है मिस्टर मनीषा जी, पहला चैप्टर है। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा कि तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच छः परिमेय संख्या निकालना है। क्या करना है? छः परिमेय संख्या निकालना है। तो बच्चों क्लास को शेयर कर दो बाबू, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार। हाँ आप लोग क्लास को शेयर करके आओ फटाफट, बच्चे जुड़ने चाहिए ना, ऐसे थोड़ी मज़ा आती है। हम्म बताओ, कुछ ये भी गड़बड़वा रहा है मुझे लग रहा है, स्मूथली नहीं चल रहा है क्या? नहीं चलेगा तो बता देना कि नहीं चल रहा है अच्छे से। हाँ ठीक है, टेंशन मत लेना बिल्कुल आप। आ, थोड़ा सा मैं इसका एफ पी एस कम कर सकता हूँ क्या? आप लोग कर लोगे क्या इस तरह का क्वेश्चन? बताओ पहले मुझे। हम्म कर लोगे क्या? उससे तो प्रॉब्लम ही नहीं है, ये कुछ कम नहीं होगा यहाँ। ठीक है, कर लोगे ना सभी? आप देखो समझो, पांच परिमेय संख्या, छह परिमेय संख्या निकालना है। अच्छा पांच निकालना है, ठीक है बच्चों, पांच निकालना हो या छह निकालना हो, बात वही हुई। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम बच्चों, सबसे पहले हम जो करेंगे वो करेंगे ही। अभी देखो आप लोगों के वादे के मुताबिक हंड्रेड बच्चे नहीं हुए, सौ बच्चे नहीं हुए, मज़ा नहीं आ रहा है। ठीक है भाई, शेयर करो फटाफट, हंड्रेड बच्चे हो जाए, नहीं तो हम कैसे पढ़ाएंगे फिर, ऐसे पढ़ाएंगे नहीं हम, जान लो। तब तक मैं एक क्वेश्चन करवाऊंगा, तब तक आप शेयर करके आओ, सभी सभी फटाफट शेयर करके आओ, तब तक मैं एक क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ठीक है, ऋतिक चौधरी, ब्रजेश यादव, प्रांजल, आपके जितने व्हाट्सएप में ग्रुप हैं सब में भेज दो, अपनी व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा दो कि क्लास नाइन्थ का मैथ पढ़िए, लाइव देखिए, फ्री देखिए। हाँ यही तो करना ना आपको, कर दो फटाफट, चलो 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 फटाफट सभी करके आओ। देखो शेयर करके आओ पहले, हंड्रेड करो तभी पढ़ाएंगे, नहीं नहीं पढ़ाएंगे। हंड्रेड से कम बच्चे आएंगे तो हम नहीं पढ़ाएंगे। और बच्चे हो भी गए हैं लगभग, थोड़ा सा बचे हैं, कुछ बच्चे हैं जो नहीं लाइक कर रहे हैं अभी, नहीं शेयर किए, वो भी कर दें, बस हो जाएंगे। चलो
कुशाल सिंह, शिवधनी गुप्ता, अंजलि कुमारी, नितेश, रितेश यादव, दिवाकर। हाँ दिवाकर, हम सबको जानते हैं, लेकिन तुम पढ़ाई कर लो बस, यहाँ पे बात नहीं करेंगे। हाँ बात संडे को करेंगे, रात नौ बजे आना। चलो सभी बच्चे शेयर करके आओ फटाफट, क्वेश्चन करवाते हैं, हंड्रेड बच्चे पूरा कर दो बस। चलो Kulwinder Kaur ji good evening, Poonam Kumari good evening, Rohit, Pranjal, सभी बच्चे फटाफट शेयर करके आओ। पच्चीस बच्चे अभी बचे हैं, हंड्रेड के पार करोगे तभी क्लास चलेगी भाई। सौ बच्चे तो आने चाहिए कम से कम ना। संगीता हम्म कमेंट आ रहा है। चलो ठीक है, ट्राई करते रहो, अच्छी बात है, ट्राई करते रहो, सभी ट्राई करते रहो, वेरी गुड। रिशु शुक्ला, ब्रजेश यादव, सभी शेयर करके आओ तुरंत फटाफट, हंड्रेड पार करो भाई। हंड्रेड बच्चे जैसे हो जाए तुरंत हम क्वेश्चन करवाएं। कल दो करवा दिए थे, कंसेप्ट पढ़ा दिए थे, आज आपका तीसरा क्वेश्चन होगा, एक्सरसाइज 1.2 पूरा हो जाएगा और 1.1 भी ये पूरा हो जाएगा, इसमें सिर्फ दो ही क्वेश्चन है। कुछ बच्चे शेयर करने गए हैं अभी, ठीक है, जो बच्चे शेयर करने गए ये मत सोचना कि वो भाग गए हैं। खुशहाल सिंह मेहरा, तुम्हें ब्लॉक कर दें क्या बच्चा? हाँ ज़्यादा दांत निकल रहा तुम्हारा भाई, ज़्यादा दांत ना निकालो, केवल मतलब का काम करो बस। तुमको लिखना तो आता नहीं है। हाँ स्टार्ट करो को लिख रहे हो, स्टेट करो। हाँ स्टेट मतलब क्या होता है जानते हो? सीख लो, लिखना पढ़ना सीख लो। मनोज यादव जी ठीक है। मनीषा देवी इलाहाबाद यूपी में, प्रयागराज में। कुहू रानी भूले नहीं हैं, पहचान रहे हैं, सबको पहचान रहे हैं हम। तो भाई अभी हुए नहीं हंड्रेड। हाँ फटाफट हंड्रेड करो ना यार, शुरू किया जाए, आगे बढ़ा जाए जल्दी से, आप लोग टाइम ना वेस्ट करो। हाँ चलो तब तक एक क्वेश्चन बताते हैं, आप लोग जल्दी से जो नहीं शेयर किए फटाफट शेयर कर दो, सेशन को लाइक कर दो, बस इतना ही तो करना है। हमारे प्यारे बच्चे हमारी बात सब मानते हैं। हाँ तभी तो देखो तीन लाख बच्चे जुड़े हैं, बहुत ही मानते हैं हमारी बात। चलो आप लोग करो फटाफट, देखो समझो। तो नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का PVR Study में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। आ, कुछ बच्चों के हम नाम बोलेंगे इसमें जिनके कमेंट आ रहे हैं, जैसे कि किरण सिंह, आशु, अब्दुल, ब्रजेश यादव, राज विशाल और गोपीनाथ, नरेश, और रंजना कुमारी, नितेश, प्रिया सिंह और लवलेश कलाल, संगीता, प्रांजल, कुहू, रघु अनुराग और मुकेश। तो आपकी क्लास हम शुरू कर रहे हैं। आप सभी क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर करना और नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो प्रिय स्टूडेंट्स, कल हम 1.1 एक्सरसाइज का दो क्वेश्चन कर लिए थे और तीसरा क्वेश्चन आज हमें करना है, ठीक है। अब समझो, तीसरा क्वेश्चन है कि three upon five and four upon five के बीच में पांच परिमेय संख्या निकालना है। तो बच्चों सबसे पहले हमें परिमेय संख्याएं जो भी दी गई है, मतलब जिनके बीच में निकालना है, उनको लिखना होता है। जैसे मैंने इसको लिख लिया, उसके नीचे दूसरा वाला लिखते हैं जो भी भिन्न दी गई है। तो बच्चों सबसे पहले हम ये देखते हैं क्या इनके हर बराबर हैं या नहीं है। आप लोग कमेंट करके बताओ क्या इनके हर बराबर हैं। देखो हम हर बार कमेंट नहीं पढ़ेंगे, नाम नहीं बोलेंगे, याद रखना। कुछ बच्चे कहेंगे तो लाइव है ही नहीं। अरे गधों, लाइव है तो क्या मैं तुम्हारा नाम ही पुकारूं, पढ़ाऊं नहीं? हाँ चलो, तो क्लास पे ध्यान दो, बेहतर रहेगा। दोनों फ्रैक्शन के देखो अगर आप तो हर बराबर हैं, इक्वल है ना बाबू। तो अगर इनके हर बराबर हैं तो हमें क्या करना है भाई, तीन और चार के बीच में हमें तो मालूम है कि सीधी सीधी कोई संख्या होगी नहीं। हाँ, तो हमें जितनी भी परिमेय संख्या निकालनी है, देखो हमें पाँच निकालनी है ना। आप जरा एक मिनट के लिए सोचो, अगर इसमें हम दो से गुणा कर दें तो ये छः बन जाएगा और इसमें दो से गुणा कर दें तो आठ बन जाएगा। अब बताओ क्या छः और आठ के बीच में पाँच संख्या हो जाएगी? नहीं होगी। अगर इसे चार से गुणा कर दें तो ये बारह हो जाएगा और ये सोलह हो जाएगा, तब भी पाँच संख्या नहीं होगी। अगर पाँच से करें तो पंद्रह और बीस हो जाएगा, हमें पाँच संख्या निकालना नहीं होगा। तो प्रायः हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ट्राई करते हैं, ठीक है, ट्राई करते हैं, मतलब जैसे पहले दो से गुणा करके ट्राई कर लो, तीन से, चार से, पाँच से, नहीं तो लास्ट में अगर बहुत जल्दी है तो सबसे आसान तरीका ये होता है कि जितनी परिमेय संख्या निकालनी है बच्चों उससे एक अधिक से गुणा करते हैं ऊपर नीचे। पाँच निकालना है तो छः से करोगे, आठ निकालना है तो नौ से करोगे, चार निकालना है तो पाँच से करोगे, एक बढ़ा के। तो ऊपर नीचे इसमें क्या करेंगे बच्चों, छः से गुणा करेंगे दोनों में। आप क्या करोगे, छः से मल्टीपल करोगे तो ये हो जाएगा अट्ठारह बटा तीस और ये हो जाएगा चार छंग चौबीस बटा तीस। अब हमें क्या करना है, अठारह बटा तीस और चौबीस बटा तीस के बीच में पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है। तो बच्चों मुझे ये बताओ कि अठारह और चौबीस के बीच में क्या पांच संख्या हो जाएगी या नहीं? सभी बच्चे बोलो हाँ या नहीं, हो जाएगी कि नहीं भाई? हाँ सही चल रहा है सब कुछ, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? नरेश जी हो जाएगा ना बाबू, पांच संख्या हो जाएगी ना? आगे लिखो, चलो फिर लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। No problem, no problem, no problem. देखो समझो, आगे समझो। अब हम लिखेंगे आगे, आ, नीचे इसके दिख रहा है, आ, यहाँ लिख लो आप, यहाँ लिखेंगे आप लोग, नीचे लिख लेना। अतः अठारह बटा तीस व
चौबीस बटा तीस के बीच के बीच पांच परिमेय संख्याएं, पांच परिमेय संख्याएं निम्न हैं। ऐसे लिख लो, लिखने का अपना अपना तरीका है, या फिर पांच परिमेय संख्याएं लिख के ऐसे डैश कर दो, कुछ भी ना लगाओ, आ, उसके नीचे आ जाओ फटाफट। हाँ समझ रहे हो ना? देखो तो अब देखो समझो, हमें किसके किसके बीच निकालना है, अठारह बटा तीस और चौबीस बटा तीस। तो बच्चों पहले हम ये दोनों नंबर लिख लेंगे, चौबीस बटा तीस इधर साइड में। भैया देखो आप सभी जानते हो कि अठारह के बाद क्या होता है बच्चों, उन्नीस होता है। तो बच्चा ये हो जाएगा उन्नीस बटा तीस, ये हो जाएगा बाबू बीस बटा तीस, और ये हो जाएगा इक्कीस बटा तीस, ये हो जाएगा बाईस बटा तीस, और ये हो जाएगा तेईस बटा तीस। बोलो इस तरह से आपकी पांच परिमेय संख्याएं हो गई ना। उमा शंकर सिंह आ रहा समझ में, रोहित शर्मा, शिवरती साहनी, पुष्पा तिवारी, सबको समझ में आ रहा ना? देखो बच्चों कभी कभी इस तरह के सवाल के उत्तर नहीं मिलते आपकी किताब से, पता है ऐसा क्यों नहीं मिलते हैं? देखो किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। कितनी होती हैं? अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। अगर हम आपसे पूछें मोटा मोटा कि जैसे मान लो कि पाँच और बारह के बीच में हम आपसे दो संख्या पूछें, तो भैया पाँच और बारह के बीच में तो दो से अधिक संख्याएं हैं। मान लो कोई बता दिया कि गुरुजी पाँच और बारह के बीच में आठ और नौ होगा, तो उसका भी सही है। अगर कोई बता दिया कि आठ और ग्यारह होगा तो उसका भी सही है। अगर कोई बता दिया छः और सात होगा तो उसका भी सही है। इसका मतलब सबका सही है ना। तो अब आप तुम किताब से इसी तरह मिलाओगे तो इनके बीच में संख्याएं तो अनंत होती हैं भाई, परिमेय संख्याएं तो इनके बीच में अनंत होती हैं। मान लो हमने ये लिखा है पाँच, कोई और कुछ और लिख रहा है, हाँ, या फिर एक काम और कर सकते हो, इनको अभी सरल कर सकते हो, इनको अभी आप काटोगे दो बटा तीन आ जाएगा, हाँ, सिंप्लीफाई करोगे थोड़ा और चेंज हो जाएंगे। तो इस तरह से आपका उत्तर इसी वजह से किताब से नहीं मिलता है, समझ रहे हो ना। लेकिन आपको क्या करना है, केवल और केवल तरीका लगाना बच्चों बस, ठीक है। जहां आप तरीका लगाए तहां आपका हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप लिख लो, मैं इसको मिटाऊंगा, उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। भाई कितना क्वेश्चन था इसमें, तीन था, चौथा भी बताना है ना एक, ठीक। चलो चौथे में आ जाओ, चौथे में आ जाओ बच्चों। किताब लिए हो कि नहीं सभी, पहले ये बताओ। चौथा प्रश्न पढ़ो अभी बच्चे, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स का एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फोर रीड करें जल्दी से। चलो रीडिंग लगाओ क्वेश्चन फटाफट, चलो।
देखो चौथा क्वेश्चन क्या कहता है, मैं पढ़ के खुद से आपको सुनाता हूँ, ध्यान दो। क्लास को पूरा देखो बच्चा, अगर गणित सीखना है। अगर कोई समस्या है तो बता दो, नहीं चल रहा है तो बता दो, कोई अन्य बीमारी हो रही है तो बता दो, हम उसे दूर करेंगे। लेकिन अगर 10-5 मिनट देखोगे तो कक्षा नौ में पहुंचे हो, समझ में ना आएगा। ये कक्षा नौ की गणित है, समझ में नहीं आती इतनी आसानी से। चलो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। देसी म्यूजिक अड्डा, भाई नाम अपना अच्छा रख लो बाबू, बोलने में मुझे ना शर्म लगेगी। हाँ देखो क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है स्टूडेंट्स, फोर नंबर, ध्यान दो आप लोग। कह रहा है कि नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर दीजिए। नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर दीजिए। पहला पूछ रहा है, क्या प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है? सभी बच्चे बोलो जल्दी से, कल मैं इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में पढ़ाया था, जल्दी बताओ नहीं पटक पटक के मारेंगे। चलो बताओ, पहला बताओ, क्या सभी प्राकृतिक संख्या, क्या सभी जो नेचुरल नंबर होती हैं वो होल नंबर हो सकती हैं? बोलो हाँ या नहीं, जल्दी जवाब दो सभी, हाँ या नहीं में जवाब दो, सभी जवाब दो हाँ या नहीं में। क्या सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या हो सकती? हाँ बताओ बताओ, चलो बताओ। अंजलि कुमारी, प्रांजल वर्मा, मनोज, शिवा पांडे। देखो बच्चों, सभी जो प्राकृतिक संख्याएं हैं वो पूर्ण संख्याएं हो सकती हैं ना? हाँ बिल्कुल हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं भैया। हो जैसे अगर मैं कहूँ कि ये बोतल है, इसमें पानी है, हम्म ये बोतल है, इसमें पानी है, तो मैं अगर तुमसे पूछूं कि क्या संपूर्ण पानी बोतल के अंदर है या कुछ पानी बहरे भी लटका इधर उधर? हाँ देखो है ना, तो पानी जितना भी इस बोतल में है सब इसके अंदर में ही है ना, बाहर तो नहीं लटक रहा है ना? हाँ नहीं तो यहाँ को लटका हो पकड़ पकड़ के। तो इसी तरह से जो प्राकृतिक संख्या होती बच्चों, वो सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या हो सकती है। ऐसा क्यों? देखो समझो दूसरा एग्जाम्पल, मैं अभी इसको रियल में बता रहा हूं। अगर मैं तुमसे पूछूं कि क्या पूरा बोतल पानी के अंदर है, बताओ है? क्या ये पूरा बोतल पानी के अंदर है? कहोगे कहाँ पानी के अंदर है, तो हाथ में पकड़े हो, पानी तो इसके अंदर है ना। हाँ तो ये संपूर्ण बोतल पानी के अंदर नहीं है, लेकिन संपूर्ण पानी बोतल के अंदर है। तो उसी तरह से बच्चों जो आपका प्राकृतिक संख्या होती है ना, वो सारी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, लेकिन सारी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होती है। देखो कैसे समझो, यहाँ पे, यहाँ पे समझो, जो नेचुरल नंबर है आपका, मतलब प्राकृतिक संख्या जिसे बोलते हैं बच्चों, वो वन से शुरू होती है, वन से शुरू होकर के अनंत तक जाती है। हाँ, जबकि जो होल नंबर है ये इसका दादा परदादा है, मतलब इससे चार कदम और आगे हैं, ये जीरो से ही शुरू हो जाते हैं। हाँ, जिसे कहते हैं ना, तुम मेरा रास्ता यहाँ से रोकोगे ना तो हम तुम्हारा घर ही बंद कर देंगे, ये जीरो से ही शुरू हो जाते हैं। तो अब बताओ ज़्यादा किसमें है, ज़्यादा किसमें भाई, किसमें कौन ज़्यादा है? ये जीरो से ही शुरू हो जाती है, एक से ही शुरू हो जाती है, तो यानी ये प्राकृतिक संख्या एक से शुरू होती है ना। तो बच्चों प्राकृतिक संख्या की सारी संख्याएं तो इसमें मिल रही हैं पूर्ण वाली में, तो हम कह सकते हैं कि सभी नेचुरल नंबर होल नंबर हो सकती हैं। ठीक है, एक एक चीज समझते चलोगे तभी मजा आएगी, नहीं समझोगे तो कुछ मजा नहीं आएगी, ऐसे ताकते रहोगे चट्टा कट्टा जैसे, समझ में कुछ नहीं आएगा। हाँ समझ गए ना बच्चा, पढ़ाई कर लो, एक ही कमेंट बार बार ना करो, नहीं तो ब्लॉक कर देंगे। हमारे कितने नंबर आए थे पूछ रहे हैं, मुझे तो कुछ नहीं पता यार, आए भी थे कि नहीं आए थे। पहले पढ़ाई कर लो फिर बातचीत करेंगे। संडे को जुड़ना, सब कुछ तुमको बताएंगे, कितने नंबर आए थे, कितनी गर्लफ्रेंड थी, कहाँ पढ़ते थे, कितना लात खाते थे, कितना मार खाते थे, हाँ कितना तेज थे, टेस्ट में कितना नंबर पाते थे, सब बताएंगे। संडे को रात नौ बजे लाइव आना, हाँ बातचीत करेंगे। चलो अभी पढ़ लो, अभी नहीं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, सेकेंड वाला पढ़ो, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। बोलो, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। अभी बच्चे बोलो यस या नो। क्या प्रत्येक इंटीजर नंबर जो होता है वो एक होल नंबर हो सकता है? बताओ। दूसरा नंबर बच्चा इसमें का देखो बचाओ, चलो देखो, प्रत्येक पूर्णांक कह रहा कि प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या हो सकती। अब क्वेश्चन में फालतू का है लिखूं, तुम समझ तो रहे ही हो। क्वेश्चन कह रहा बच्चों कि क्या प्रत्येक पूर्णांक मीन्स एवरी इंटीजर जो होता है वो होल नंबर हो सकता है? यस या नो? यस या नो? तेज सिंह, हरेंद्र यादव, ब्रजेश, नजराना, नजराना नहीं देने को बोल रहा हूँ, नजराना नाम है किसी का इसमें। मोहम्मद मोनुद्दीन, पुष्पा लाटा, नाम बहुत कठिन कठिन है भाई, मुझे कम पढ़ना आता है इंग्लिश में, मैथ में नाम होता तो मैं जान जाता। चलो देखो, नहीं, प्रत्येक इंटीजर पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है।
कभी नहीं हो सकती है दद्दू। कैसे मालूम है? ये नेचुरल नंबर तो इनके काका जो थे नेचुरल नंबर के होल नंबर मैंने बताया था, ये इनके परदादा हैं, जानते हो ना? ये गड़े मुर्दे उखाड़ते हैं। देखो समझो यहाँ पे दोनों का मतलब समझ लो तुम। अब पूर्णांक मतलब इंटीजर होता है, मैं इसको अब इंग्लिश में लिख रहा हूँ, इंटीजर मतलब पूर्णांक। तो प्यारे बच्चों जो पूर्णांक होता है वो माइनस अनंत से शुरू होता है, यानी तुम इसे ऐसे कह सकते हो माइनस दस हजार, माइनस नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, माइनस नौ हजार नौ सौ अट्ठानबे ऐसे। और ये जाता कहाँ तक है? ये प्लस अनंत तक जाता है। मतलब हमें ये नहीं पता है कि पूर्णांक की शुरुआत कहाँ से होती है, ये मालूम ही नहीं है। लेकिन ये दद्दू हैं जो पूर्ण संख्या जो हर जगह टांग अड़ाए रहते हैं, इनकी शुरुआत तो शून्य से होती है बच्चा। कहाँ से होती है? शून्य से होती है। यानी कि पूर्ण संख्याएं माइनस में नहीं होती हैं। समझ में आया ना? पूर्ण संख्याएं माइनस नहीं होती हैं। तो हम कैसे कह सकते हैं कि प्रत्येक इंटीजर जो है वो पूर्ण संख्या होगी? भाई इंटीजर में तो माइनस वाली संख्याएं भी आती है ना, लेकिन पूर्ण संख्या में माइनस की संख्याएं नहीं आती हैं, इसलिए इसे लिखेंगे नो, क्योंकि प्रत्येक क्योंकि प्रत्येक पूर्ण संख्या पूर्णांक हो सकती है। प्रत्येक पूर्ण संख्या पूर्णांक हो सकती है, लेकिन प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या कभी नहीं होगा। चलो भाई, क्लास को तुम लोग लाइक नहीं कर रहे हो, क्या चाहते हो मैं खोपड़ी पटक डालूं यहीं पे? हाँ, सभी बच्चे एक एक बच्चा लाइक करेगा तभी आगे पढ़ाऊंगा आप। चलो फटाफट लाइक करो, तुरंत करो, चलो जल्दी से इस क्लास को सभी बच्चे लाइक करें फिर आगे बढ़ें। चलो अभी मैं देख रहा हूँ, हाँ देख रहा हूँ, चोरी नहीं करना, गुरु से कपट मित्र से चोरी, सुने हो कि नहीं? बड़ा नुकसानदायक होता है। तब तक मैं इसको थोड़ा पोछ पाछ देता हूँ, तब तक तुम लोग लाइक करके बताओ। चलो भाई अभी सब नहीं कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, झूठ नहीं बोलना बच्चा, मैं सब देख रहा हूँ कितने लोग नहीं लाइक कर रहे हैं। आदित्य यदुवंशी, देखो यहाँ पे मैं अंगूठा भेजने को नहीं बोल रहा हूँ गधों, हम्म मैं क्लास जाके वहां लाइक करने को बोल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि मुझे अंगूठा दिखा दो, ठुइया वाला क्या बोलते हैं उसे, लुट ले लो। हाँ मैं ये नहीं मांग रहा हूँ। अभी केवल आठ लोग किए बस, मेरे कहने के बाद आठ लोग, बाकी नहीं करे। बाकी लोगों के लिए अभी डंडा लाना पड़ेगा मुझे। पता है हम स्कूल में पढ़ाते थे ना, तो कक्षा नौ दस वालों बच्चों को बहुत मारते थे, लेकिन हरदम नहीं मारते थे, जब टेस्ट होता था वो लोग नहीं पढ़ते थे तब मारते थे। उसके बाद फिर मैंने बंद कर दिया, हमने कहा ये पढ़ेंगे नहीं, जाने दो। फिर योगी जी आ गए, योगी जी कहे पढ़ाओ वढ़ाओ नहीं, मैं वैसे पास कर दूंगा, पेपर ही नहीं होगा। <laughs> चलो देखो यहाँ पे समझो, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है, बताओ। प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है, प्रत्येक परिमेय संख्या कह रहा है एक पूर्ण संख्या है, बोलो हाँ या नहीं, हाँ या नहीं बोलो। ऋतिक कुमार, हरेंद्र, दिवाकर, देखो भाई सभी बच्चे लाइक नहीं कर रहे हो, हाँ लाइक करना, तुम सब कुछ जानते हो, बहुत बड़े कीड़े हो तुम, गेम खेलते हो, ए, पता नहीं क्या क्या करते हो मोबाइल में, ऐसा नहीं कि तुम नहीं जानते हो लाइक करना, सब जानते हो, नहीं कर रहे हो मुझे मालूम है, जो जो नहीं किया कल की क्लास में उसे ब्लॉक कर देंगे, देखना कल की क्लास में ब्लॉक कर देंगे, उसका कमेंट ही नहीं आएगा कल से। फिर ना कहना कि सर मुझे काहे ब्लॉक कर दिए, प्लीज अनब्लॉक कर दो ना, हाँ फिर फिर कहोगे ना तो फिर हम कहेंगे बेटा निकल लो तुम, तुम मेरी नहीं सुनते हो तो मैं तुम्हारी काहे सुनूं। देखो यहाँ पे समझो, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है। देखो परिमेय संख्या और पूर्ण संख्या की हमें पहली नंबर तो जानकारी होनी चाहिए, हाँ जानकारी होना चाहिए। जो प्रत्येक रेशनल नंबर है बच्चा वो पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है, इसका उत्तर होगा नहीं, नहीं, क्योंकि ये सब अलग अलग बिरादरी के हैं, अलग अलग समुदाय के हैं। मतलब समझो, जो पूर्ण संख्या होती है प्यारे बच्चों, होल नंबर, ये सिर्फ जीरो से शुरू होकर के वन टू थ्री चवन्नी गिरी केवल प्लस में होता है, मतलब ओनली पॉजिटिव होता बस, बाकी कुछ नहीं होता है। लेकिन जो आपका दूसरा है रेशनल नंबर, जिसे परिमेय संख्या बोलते हैं, ये सही गलत शुद्ध अशुद्ध सब परिमेय संख्या होती। माइनस में कोनो दिया गया ये भी क्या है, रेशनल नंबर है, लेकिन ये पूर्ण संख्या थोड़ी है ना दद्दू, ये पूर्ण संख्या नहीं है। अब तुम दशमलव में लिख दो जीरो दशमलव पाँच, ये भी क्या है, ये रेशनल नंबर है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है, ये अपूर्णांक है, पूर्णांक नहीं है। समझ गए ना। प्रिया पाल जी गुड इवनिंग, बहुत जल्दी आ रही हो तुम, क्लास की छुट्टी करवाने आई हो मुझे लग रहा है। हम्म भाई देखो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लाओ, अपने साथियों को, सभी साथियों को लेकर के आओ फटाफट। सभी बच्चे क्लास को लाइक और शेयर करें, ठीक है, समझ रहे हो ना। अपने सभी साथियों को तुम लेके आओ क्लास में, ऐसे मजा नहीं आती कि दो लोग चार लोग आके पढ़ोगे। हाँ इसे हम पढ़ाएंगे भी नहीं, ये भी जान लो तुम। चलो इंग्लिश में बोलो, इंग्लिश में लिख लो बेटा, no every rational number will not a whole number. मेरी इंग्लिश सही है? मतलब तुम समझ गए मैं जो कहना चाहता हूँ, बस मुझे इंग्लिश में नहीं बोलना है क्योंकि ये हिंदी की क्लास है। आगे चलें बढ़े इसको लेकर के। तो बच्चों बोलो श्री भगवान की जय। आपका पहला 1.1 हो गया खत्म।
वन पॉइंट वन खत्म। अरे एंड नहीं हुई ना लाया, कभी वन पॉइंट टू चलेगा। अब डालो एक्सरसाइज वन पॉइंट टू कि रहने दे, कल पढ़ाएं। हाँ वन पॉइंट टू पढ़ाएं या कल पढ़ाएं, क्या कह रहे हो बोलो। यस, देखिए बच्चों, अगर ईमानदारी से पढ़ोगे भाई, हमारी बात आप मानोगे तो हम आपकी बात मानेंगे। और हाँ, अभी साइंस का भी लाइव चलाने वाले हैं, बड़ा दमदार क्लास चलेगी साइंस की, एक से एक एक्सपेरिमेंट बताएंगे तुम्हें, अपने घर के गड्ढे में जाके करके आना, समझ रहे हो ना? हाँ, जो गांव से हैं समझो। देखो साइंस पढ़ाएंगे ना, अरे गड्ढे मतलब खेत भी होगा आसपास, तो साइंस में बहुत कुछ होता है, वो सारा एक्सपेरिमेंट तुम घर पे कर सकते हो। साइंस जल्दी ही पढ़ाएंगे, टेंशन मत लो। चलो आज ही पढ़ा दें। एनसीईआरटी है बच्चा श्रीकांत, एनसीईआरटी, कुहू रानी। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे तुम लोग इतने प्यारे प्यारे हो, हम कैसे ना पढ़ाएं, ऐसा हो कैसे सकता है। चलो देखो पहला क्वेश्चन, जो किताब नहीं लिए ना बच्चा, निकल लो तुम नानी के घर चले जाओ, किताब लेके तो आना। चलो किताब लेके आया करो, खाली हाथ यहाँ बतासा नहीं बटने वाला है, खाओगे अभी। हाँ खाली हाथ नहीं आया करो, किताब कॉपी लिए रहोगे तो कुछ समझ में आएगा। चलो 1.2 खोलो, 1.2 एक्सरसाइज 1.2 कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित है ये बच्चा। क्या है? एनसीईआरटी है ये। साइंस की क्लास हमारी कोशिश है 15 जुलाई से शुरू हो जाएगी। साइंस की दमदार क्लास होगी, क्लास के बारे में सूचना देंगे शाम को 7 बजे वाली क्लास में। चलो पढ़ो बच्चों। पहला क्वेश्चन कह रहा है, ये ब्लर वलर कर रहा है का कैमरा वहाँ? कबे दिमाग उमाग सही नहीं चल रहा है का? सही दिख रहा है ना? चलो ब्लर कर रहा होगा तो बताना, दे देंगे दो चार ठीक। पहला क्वेश्चन कह रहा है, नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। इसमें भी सत्य असत्य करने को बोल रहा है, कारण बताओ। अगर सत्य है तो कारण बताओ क्यों सत्य है। ऐसा नहीं काम चलेगा कि तुम जय श्री राम करके बोल दिए सत्य असत्य सत्य असत्य, कारण लिखना पड़ेगा। कारण बताओ क्यों असत्य है तो क्यों। देखो समझो, हाँ साइंस पढ़ाएंगे, साइंस पढ़ाएंगे, सब्र रखो, धैर्य रखो। पहला कह रहा कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। बताओ, every irrational number is is real number. बताओ बच्चा, क्या प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है? बताओ यस या नो। चलो सभी बच्चे जवाब दो, क्या प्रत्येक कौन सी है भाई? अपरिमेय, अपरिमेय संख्या ये वास्तविक संख्या होती है। लाइट कम है का? हाँ, वास्तविक संख्या होती है। देखो बहुत से बच्चे कोशिश करेंगे। बच्चों देखो, जो मैंने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट पढ़ाया था बाबू, अगर उसको पढ़े होगे ना तो आपको सब समझ में आएगा, बेहतरीन मजा भी आएगी। लेकिन आपने उसे पढ़ा नहीं, मुश्किल की बात यह है। हम्म, अभिषेक सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद इतना मीठा कमेंट करने के लिए। पानी पी लेते हैं, आपका कमेंट बहुत ही बहुत ही मीठा था मतलब। चलो देखो इधर समझो, यस, इसका आंसर है यस। यस, प्रत्येक अपरिमेय संख्या जो है वो वास्तविक संख्या होती है, वो रियल नंबर होती है। क्योंकि ये चीज रट लो बच्चा, तुम याद कर लो, जो वास्तविक संख्या होती है जिसे इंग्लिश में बेटा रियल नंबर बोलते हैं, रियल नंबर, ये होता है बराबर परिमेय धन अपरिमेय, अपरिमेय संख्या। ये चीज तो तुम पढ़ लो, हाँ, यानी जो रियल नंबर है वो रेशनल प्लस इरेशनल नंबर को जोड़ करके ही बनता है, यानी वास्तविक संख्या में दोनों होते हैं। समझ रहे हो ना, जैसे एक फैमिली बनती है मम्मी पापा को मिला के, समझ गए ना, वैसे होता है ये। हम्म, चलो आज ही पढ़ाएं, ठीक है, पढ़ा तो रहे हैं बच्चा। हाँ, जितने भी हमारे नए प्यारे प्यारे साथी आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, PVR Study इलाहाबाद को सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ PVR Study को इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना, क्योंकि इंस्टाग्राम पे भी आपके वीडियो जाते हैं, लाइव होगा। हम्म, इंस्टाग्राम पे भी नाम PVR Study ही है, वही नाम है, वही नाम है जो हर जगह है, एक ही नाम है भैया, PVR Study। ये तीन नाम से मिलके बना है, बताऊंगा कभी। चलो अगला पढ़ो, टाइम नहीं। अगला कह रहा है कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, जहां यम एक प्राकृतिक संख्या है। बताओ जवाब दो। पाई एक अपरिमेय संख्या है बच्चा, क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है, अगर वो सिर्फ पाई दिया है तो। अगर उसका वैल्यू दिया है, इसकी कहानी बड़ी लंबी है, मैं तुम्हें सब नहीं बता पाऊंगा यहाँ पे भाई, आ, पहले क्लास पढ़ लो तब डिटेल में बताना पड़ेगा, छोटा ज्ञान खतरनाक होता है थोड़ा सा। अगला बताओ, यस या नो? अगला यस या नो? संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, हमें तो नहीं लगता कि होता है। हाँ, कह रहा कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, जहां यम बराबर प्राकृतिक संख्या।
बताओ ये सही है कि गलत है? जो बच्चे किताब लिए हैं कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित खोल लें, प्रश्नावली 1.2 यानी अभ्यास एक दशमलव दो, क्वेश्चन नंबर पहला का ये दूसरा पार्ट है। तो बच्चों इसका उत्तर होगा नहीं, इसका उत्तर होगा नहीं, क्योंकि जो संख्या रेखा होती है भैया बाबू उस पे तो सारे पूर्णांक आते हैं, बीच में जीरो होता है, शून्य होता है, इधर शून्य वन टू, इधर शून्य की इधर माइनस वन, हाँ माइनस टू, माइनस थ्री, इस पे सब होता है ना। लेकिन कह रहा है कि अंडर रूट यम के रूप का होता है, यानी कि इनका कहने का ये तात्पर्य है बच्चा का कि सभी प्राकृतिक संख्या का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो संख्या रेखा पर लाके ठूस देंगे, ऐसा कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो माइनस वाली संख्याएं हैं उनका तो वर्गमूल निकाल के तुम माइनस में नहीं ला पाओगे ना, आएगा ही नहीं। हाँ, वर्गमूल किसी संख्या का माइनस होता है कभी? बताओ। किसी माइनस वाली संख्या का भी अगर हम वर्गमूल करेंगे तो वो हमेशा प्लस हो जाता है। इस पे तो माइनस वाली संख्याएं भी होती हैं। तो संख्या रेखा का जो प्रत्येक बिंदु है वो अंडर रूट एम के रूप का नहीं हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है। अगला कह रहा कि प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय होती है। माँ शारदे कोचिंग, बहुत अच्छे गुरुजी, चलिए समझिए। प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय होती है, बताइए। Every real number is irrational number, बोलो हाँ या नहीं, हाँ या नहीं। वर्षा यादव क्लास तो चल रही है, चैनल सब्सक्राइब कर लो, शाम को सात बजे चलती है, हर दिन शाम को सात बजे चलती है, सिर्फ सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है। अब नहीं सब्सक्राइब करोगे तो फिर आप जानो आपका काम। तीसरा पार्ट देखो बच्चों, कह रहा कि प्रत्येक वास्तविक संख्या, प्रत्येक वास्तविक संख्या जो एवरी वास्तविक मीन्स रियल नंबर होता है, कह रहा है कि वो इरेशनल होगा। ये कौन सी गरा आ गई भाई, हाँ तुम्हें अभी आना था, चल निकल ले भाई। तो प्रत्येक वास्तविक संख्या जो है वो इरेशनल होगा। भाई ऐसा तो नहीं है बच्चा, ऐसा तो नहीं है भाई। मम्मी पापा से बच्चे तो पैदा हो जाते हैं, लेकिन बच्चों से मम्मी पापा थोड़ी पैदा होंगे, ऐसा नहीं होगा। समझ रहे हो कि नहीं? जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप समझ सकते हो। हम्म?
ऐसे जान लो कि दूध, एक एग्जांपल ले लो छोटा सा, दूध से हम दही भी बना सकते हैं, मट्ठा भी बना सकते हैं, खीर भी बनाते हैं, दूध से बहुत कुछ बनता है, पनीर भी बनता है। लेकिन इन सारे सामग्रियों को मिला करके हम दूध नहीं बना सकते हैं। कि बना लेंगे बताओ? अबे भाई तुम खुद बताओ, दूध से दही बना लोगे लेकिन दही से दूध बना पाओगे? नहीं ना। दूध से पनीर बना लोगे, पनीर से दूध बना पाओगे? नहीं ना। तो उसी तरह से जो वास्तविक संख्या है, ये कह रहा है कि जितनी भी वास्तविक संख्याएं हैं वो सभी अपरिमेय होती हैं। काहे को ऐसा काहे बोल रहे हो? हाँ, सभी वास्तविक संख्या अपरिमेय होती है, ये कहाँ का अन्याय है भाई? अगर मैंने पाँच लिखा तो ये भी क्या है, वास्तविक संख्या तो है ना, ये ये भी तो वास्तविक संख्या है ना, लेकिन ये अपरिमेय थोड़ी है, ये तो परिमेय है ना। इस तरह से बहुत सारी संख्याएं हैं जो वास्तविक तो हैं लेकिन अपरिमेय नहीं है, तो ये गलत है। प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है, क्योंकि वास्तविक संख्या में परिमेय भी आती है, उनका तो हिस्सा कट कर दिए है। जैसे मान लो किसी माँ बाप के दो बच्चे हैं भाई, उनकी संपत्ति है, उनकी जायदाद है, मान लो उनके पच्चीस बीघा खेत है, तो साढ़े बारह बारह बीघा दोनों का हुआ ना। ऐसा तो नहीं हो ज़्यादा हट्टा कट्टा सब ले लेगा, एक वक्त नहीं देगा, मार डालेगा जान से वो। आजकल जान रहे हो ना कितना माहौल चल रहा है गड़बड़, तो समझ गए ना। देखो आ, इसमें एक ही सवाल और बचा है बस, अब एक ही और बचा है यार, गजब करा है इसमें, हम तो सोच रहे थे खत्म हो गया। अगला देखो कह रहा है, बहुत ही आसान है दूसरा नंबर, दूसरा नंबर बहुत आसान है बच्चों। अच्छा एक बात पहले मुझे बताओ ईमानदारी से, झूठ नहीं बोलना, झूठ बोले कौआ काटे। हाँ, इसमें से कौन कौन किताब नहीं लिया है, सही सही बताओ। तो भाई ब्लर काहे कर रहा है? पचास जो किया है एफ पी एस उसी से लग रहा है ये गड़बड़वा रहा है। बताओ कौन कौन इसमें किताब नहीं लिया है? हम्म, ईमानदारी से बताना, झूठ नहीं बोलना। झूठ बोले ना तो देखो ये कपड़ा काला काला भिगोए हैं, मुँह मारेंगे फटाक। पुरानी किताब नहीं ली हो सौरभ, बबुआन उज्जवल, रसगुल्ला हो तुम, अभी तुमको रसगुल्ला मलाई सब मिलेगा। बताओ किताब नहीं लाए हो ना भाई? देखो किताब लेके बैठोगे तब समझ में आएगा, बिना किताब के आओगे तो यहाँ पे रामायण नहीं हो रही कि हम दिखाएंगे तुमको और तुम देखोगे आराम से। किताब लेके आओ, एनसीईआरटी किताब लिए रहो, नहीं तुम्हारे पास जो भी है वही लिए रहो। संख्या पद्धति खोल लो, पहला चैप्टर, वही सब मिलेगा, सब वही है। कोई भी किताब ले लो, कोई भी प्रकाशन। हम भी जब कक्षा नौ दस में थे तो हम भी दिमाग लगाते थे, अरे गुरुजी तो मनोहर पढ़ा होता है, हम तो एनसीईआरटी लेके बैठा है, हाँ वो तो दूसरा है, वो तो दूसरा है। लेकिन बाद में समझ में आता है कि सब में वही रहता है, केवल क्वेश्चन आगे पीछे रहता है, इधर उधर रहता है। किसी में वन पॉइंट वन दिया है, किसी में वन ए दिया है, किसी में one A one B one C दिया है, किसी में one point one, one point two, one point three ऐसे दिया है, रहता सब वही है। ठीक है।
चलो ठीक है, जो नहीं लिए वो ले लें। अगला दूसरा क्वेश्चन बच्चों देखो क्या कह रहा है भैया, दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है बाबू समझो। कह रहा है कि क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो परिमेय संख्या है। हाँ, इनका कहने का ये मतलब है कि जितने भी धनात्मक पूर्णांक हैं उनके वर्गमूल अपरिमेय होते हैं। अबे गधा कहाँ से आया तू ऐसा बोलने के लिए, ये गलत है। नहीं, अपरिमेय होते हैं नहीं, इसका उत्तर लिखो नो, नहीं। भाई धनात्मक पूर्णांक बहुत सारे हैं, उनका वर्गमूल निकालोगे तो सब अपरिमेय थोड़ी आ जाएंगे। ये लो एग्जाम्पल ले लो, पच्चीस ही दे दें तुमको। सोलह, सोलह क्या धनात्मक पूर्णांक है, इसका जो वर्गमूल है चार है, ये अपरिमेय थोड़ी है, ये परिमेय संख्या है। हाँ, ऐसा ऐसा चुट्टा इसमें बसे हैं, ऐसा ऐसा क्वेश्चन लिख देते हैं। देखो ये सभी हैं, ये सभी ले लो, ये सभी धनात्मक पूर्णांक है, लेकिन इनके जो वर्गमूल है वो अपरिमेय नहीं है, इसलिए इनका उत्तर मैंने गलत सिद्ध कर दिया कि सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते। लल्लू गलत लिखे हो तुम। चलो सबको समझ में आया? हम्म भाई तुम लोग देर में काहे आ रहे हो? क्लास का टाइम तो शाम को सात बजे है, तो फिर इतना देर में क्यों आ रहे हो? हाँ कहाँ गए थे बताओ, कहाँ गए थे? कल से पिटाई होगी पटक पटक के, जान लो, टाइम से आया करो। दीपक शर्मा बच्चा पढ़ाई कर लो बस, और कुछ नहीं मिलेगा। एक थी है, इसका का नाम है सौरभ, कह रहा बोलो कुहू कहाँ चली गई। दिवाकर सिंह भाई सब उसी के पीछे काहे पड़े हो भाई? हाँ ब्लॉक करने का, कोई किसी का नाम लेके कमेंट नहीं करेगा, कोई किसी को परेशान नहीं करेगा, नहीं तो हम ब्लॉक कर देंगे, बस तुम इतना ही जान लो। तो आज आपका दो एक्सरसाइज खत्म हो गया, एक्सरसाइज 1.1, 1.2। उसी तरह से अगर हम पढ़ने जा रहे हैं तो जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं पहले इसके मटेरियल इकट्ठा करेंगे। मटेरियल मतलब जान रहे हो भाई, हम जो चैप्टर पढ़ेंगे उसमें जो जो टॉपिक है उसके बारे में आपका परिचय होना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों ये जो 1.3 है, वैसे अगर बात करें तो पहला चैप्टर ही पूरा क्या है, संख्या पद्धति है। तो संख्या पद्धति में एक महत्वपूर्ण इसका अंग है वास्तविक संख्या, रियल नंबर। तो जो एक्सरसाइज 1.3 आप पढ़ोगे इसमें रियल नंबर का कुछ गहर मतलब गहराई से ही पढ़ना है। तो वो क्या है समझो। अगर हम एक्सरसाइज 1.3 के पहले क्वेश्चन की बात करें तो बच्चों पहला क्वेश्चन तो हम करवाएंगे, पहले आपको बताएंगे जो इसका कॉन्सेप्ट है उसके बाद करेंगे। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि कौन सा दशमलव प्रसार आ, किस प्रकार का है। मतलब हमें डेसिमल एक्सपेंशन करना है, यही तो बोलते हैं इंग्लिश में, हाँ। और ये बताना है कि किस प्रकार का डेसिमल एक्सपेंशन है। जैसे कि डेसिमल एक्सपेंशन आप जानते हो कई तरह का होता है भाई, इंग्लिश में यही तो बोलते हैं ना, एक्सपेंशन ही तो बोलते हैं ना इसको बच्चा, हाँ। देखो कई तरह का होता, मतलब एक तो टर्मिनेटिंग होता है, एक नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होता है, एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, मतलब ना तो टर्मिनेट करता है ना रिपीट करता है। तो आपको जो फ्रैक्शन इसमें दिए गए हैं आपको उनको भाग दे दे करके यही बताना है कि कौन टर्मिनेटिंग है और कौन टर्मिनेटिंग नहीं है। लेकिन पहले तुम इसका कंसेप्ट तो जानोगे तब तो कर पाओगे ना बच्चों। तो पहले आप हेडिंग डालो introduction of real number, Hindi medium वाले लिख लें वास्तविक संख्याओं का परिचय, लिख लीजिए वास्तविक संख्याओं का परिचय, लिखिए वास्तविक संख्याओं का परिचय लिख लिए। तो बच्चों ये हेडिंग डालने के बाद तुम क्या करोगे, जरा ध्यान से देखो, रियल नंबर का हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। क्या मैंने रियल नंबर ही तो लिखा है? हाँ ठीक है। तो सबसे पहले आप एक हेडिंग डालो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, इसके बारे में पहले समझ लो। हेडिंग डालो फटाफट, हिंदी में भी बताऊंगा अभी। टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्स क्या है भाई, एक्सपेंशन। देखो यहाँ पे समझो ये क्या होता है, इसको हिंदी में भी बताऊंगा अभी। बच्चों इसे हिंदी में बहुत शुद्ध तो मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ इसे बोलते हैं शांत दशमलव। क्या बोलते हैं? शांत दशमलव। जैसे अगर मैं आपको भाग करने को बोलूं कोई नंबर को, तो भाग तो आप लोग कर लोगे, हाँ कर लोगे ना कि नहीं कर पाओगे? देखो यहाँ पे समझो बच्चों, शांत दशमलव जो है, जैसे अगर मैंने कहा कि भैया पाँच में दस से भाग करो, बोलो सभी कर लोगे? हाँ कर लोगे, बहुत सिंपल सा है। आप कहोगे कि गुरुजी जीरो दशमलव पाँच होगा। अगर मैं आपसे बोलूं कि आठ में सौ से भाग करो, तो आप कहोगे गुरुजी इतना हो ही जाएगा, ये तो आप आराम से कर लोगे बड़े प्यार से। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना है, वो क्या समझना है कि सिर्फ जीरो वाले ही तो नहीं मिलेंगे ना, आगे चल के बहुत तरह के मिलेंगे, बहुत कुछ मिलेगा। तो इसमें आपको पहले पूरा कॉन्सेप्ट समझना है। देखो बच्चों, शांत दशमलव क्या होता है, आ, वो फ्रैक्शन या फिर वो दशमलव प्रसार जो पूरा पूरा कंप्लीटली डिवाइड हो जाए और शेषफल जीरो आ जाए, उसी को क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन बोलते हैं, या फिर शांत दशमलव प्रसार कहा जाता है, जिसका शेषफल जीरो आ जाए। जैसे देखो यहाँ पर अगर मैं एग्जाम्पल आपको दूं, एक और भी लिख लो, पैंतालीस बटा सौ, ये बराबर आएगा जीरो पॉइंट फोर फाइव। इसका मतलब पहले आप समझ लो, मैं आपको बता दे रहा हूँ, बिल्कुल आप टेंशन मत लो, ठीक है। तो बच्चों जैसे अगर हम ये फोर्टी फाइव में हंड्रेड से भाग करेंगे तो आप सबको पता है कि इसका भाग इसमें कर लोगे, कर लोगे ना भैया? ब्रजेश यादव पढ़ाई कर लो बेटा, नहीं ब्लॉक कर देंगे, ठीक है। यहाँ बातचीत करने का टाइम नहीं है। हम मैट्रिक में कुछ नंबर नहीं पाए थे, फेल हो गए थे, हाँ हम फेल हो गए थे, उसके बाद फिर हम पढ़ाने लगे, समझ रहे हो। अब चलो, अब तुम खुश हो गए ना। देखो हम कितना पाए थे, क्या किए थे, वो तुम कभी कर पाओगे जब तुम मेहनत करोगे ना यार। हमारे तो हंड्रेड में हंड्रेड मैथ में आए थे, तो क्या तुम भी ला सकते हो बताओ? ला सकते हो ना, लेकिन उसके लिए पढ़ना पड़ेगा ना। पढ़ लो अब चुपचाप। चलो देखो इधर, इसको भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा? हमें पता है पहले ये जीरो बार जाएगा। हाँ कितनी बार जाएगा भैया? जीरो बार जाएगा। कौन है यार? जीरो बार आप इसको पहले एक बार ले जाओ, क्योंकि उसके ज़्यादा भाग जाएगा नहीं इसमें। तो एक मिनट इसको मैं साइलेंट कर देता हूँ, ये सब बहुत नालायक टाइप के हैं। चलो कर लो। तो पहले आप क्या करोगे, जीरो बार ले जाओगे। तो भाई जीरो बार अगर ले जाओगे तो यहाँ पे जीरो आएगा, घटाओगे तो फोर्टी फाइव आएगा। कुछ लोग कहेंगे एक बार काहे नहीं ले गए भैया, सौ एक कम सौ ज़्यादा हो जाता। फिर कहोगे जीरो बार ले जाने से फ़ायदा क्या हुआ? बाबू देखो जीरो बार ले जाना ज़रूरी है, डायरेक्ट आप वन नहीं ले जा सकते, वन जाएगा ही नहीं। तो आप क्या करेंगे, दशमलव बढ़ाएंगे और यहाँ पे जीरो उतारेंगे। अब हमारा ये चार बार जाएगा तो ये चार सौ आएगा, अब घटाओगे तो पचास आएगा। इतना सबको समझ में आ रहा है? नीचे दिख रहा है किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? तो बच्चों फिर क्या करोगे, अब तुम पाँच बार ले जाओगे। हाँ भाई पचास आया था, ऊपर से मैंने एक जीरो उतार लिया, क्योंकि एक बार दशमलव बढ़ाने के बाद तुम बार बार जीरो उतार सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप समझो, अब पाँच बार ले जाओगे तो पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि ये भाग करने पर हमारा इतना मिला। शेषफल कितना आया सभी बच्चे बताओ जल्दी से। अनूप मिलन बताओ, नीतीश, नवनीत, छोटे लाल। देखो हम हर दिन क्लास में नाम नहीं बोलेंगे, याद रखना। तो इसका मतलब ये नहीं कि लाइव नहीं है, नाम नहीं बोल रहे हैं। तो शेषफल कितना आया? Prashant Sharma, PVR study application download कर लो भैया बाबू, उसमें जाके इनरोल कर लो कोर्स और पढ़ लो। हाँ जाके आज ही जो तुरंत इनरोल करो फटाफट। शेषफल जीरो आया, शेषफल शून्य आया गधों, कितना आया है? शून्य आया बाबू, कितना आया है? जीरो आया है।
तो एक प्रकार से यही हम आपको बताने वाले थे कि ऐसा दशमलव प्रसार जिसका शेषफल जीरो आ जाए भाग करने पर, वो टर्मिनेटिंग डेसिमल कहलाता है या शांत दशमलव कहलाता है। अब मैं यही नहीं बताऊंगा बार बार, नहीं तो आठ घंटा मैं यही करता रहूंगा। और सारे एग्जाम्पल तुम करके देखो, जैसे सात बटा दो इसको भी कर लो, एक बटा दो इसको भी कर लो बच्चा, और आठ बटा दस इसको भी कर लो। ये सभी क्या हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन के एग्जाम्पल हैं। और भी लाखों एग्जाम्पल हैं, करोड़ों हैं, बहुत सारे हैं। आपको सिर्फ कंसेप्ट समझना बच्चा कि शांत दशमलव प्रसार क्या होता है या टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है। जब हम जीरो शेषफल लाते हैं भाग करके, मतलब जीरो आ जाए तो वो टर्मिनेटिंग कहलाता है। जिनको सीखना है पूरा देखो। अगर आप कंपटीशन की प्रिपरेशन भी कर रहे हो, आपके घर में भैया दीदी भाभी अंकल आंटी हैं, वो भी इसको देख सकती हैं क्योंकि उनके कंपटीशन में भी आता है। सीटेट सुपर टेट वगैरह में आप देखोगे तो एसएससी वगैरह देखोगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मिलते हैं। हाँ, लटक जाते हैं उसी में क्योंकि बेसिक नहीं आता है। हरि ओम रावत। तो बच्चों इसको समझ के जो लिखने वाले हैं लिख लें। In this in this our remainder becomes zero after some step. In this our remainder becomes zero after some steps. ये इसकी इंग्लिश परिभाषा हो गई। हिंदी में आप लोग परिभाषा इसका लिख लोगे कि शांत दशमलव में, शांत दशमलव प्रसार में कुछ स्टेप करने के बाद शेषफल जीरो हो जाता है। अगला इसमें क्या है, कोई बताएगा टाइटल? हाँ, अगला टाइटल कोई बताएगा? देखो बच्चों समझो, नॉन टर्मिनेटिंग है अगला, ये आपका पहला था इसमें। दूसरा है नॉन टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग। भैया देखो इसका इंग्लिश भी बता रहा हूँ, हिंदी भी, क्योंकि हमारे यहाँ सीबीएसई बोर्ड के बच्चे भी होते हैं, छत्तीसगढ़ बोर्ड से भी होते हैं, Madhya Pradesh board, Bihar board, UP board, सभी बोर्ड के होते हैं, पूरे देश के बच्चे हैं। तो उनको हिंदी अगर नहीं समझ में आती तो मैं इंग्लिश में लिखता हूँ, क्योंकि इस इंग्लिश इंटरनेशनल लैंग्वेज है, अमेरिका वाला भी समझ जाएगा इसका मतलब क्या है, लेकिन हिंदी में नहीं समझेंगे। तो देखो ये नॉन टर्मिनेटिंग रिक्वायरिंग, इसको लिख लो नॉन टर्मिनेटिंग रिक्वायरिंग, हाँ, या फिर इसे रिपीटिंग भी लिख सकते हो, जिसे एक प्रकार से आप क्या कहोगे भाई, इसकी जो हिंदी है बड़ी खतरनाक है, अनौसानी पुनरावर्ती, या फिर हमें लगता है यही अशांत दशमलव प्रसार है। यही क्या है, अशांत दशमलव प्रसार है, लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है। इसका हिंदी जो मुझे मालूम है, जो मैंने ढूंढा है इंटरनेट से, वो लिख लो, अनौसानी, आपके बुक में भी यही दिया है, अनौसानी और पुनरावर्ती। हिंदी इसकी बड़ी खतरनाक है, जो हिंदी पढ़ते हैं उनको पता होगा। देखो समझो, ये नॉन टर्मिनेटिंग रिक्वायरिंग या अनौसानी पुनरावर्ती क्या होता है बच्चों, ये ऐसा दशमलव प्रसार होता है जिसमें भाग करने के बाद में शेषफल जीरो नहीं आता है, नॉन टर्मिनेटिंग, टर्मिनेट नहीं होता है, लेकिन रिक्वायरिंग मतलब रिपीट करता है, रिपीट करता है बार बार, साइकिल की ऐसे चैन जैसे, जैसे साइकिल देखे हो, साइकिल में एक ही चैन होता है, ऐसे ऐसे चलता रहता चलता रहता, ऐसा नहीं खत्म हो जाए ना भाई। पंखा देखे हो, छत में घूमता रहता है घूमता रहता है, ऐसा नहीं खत्म हो जाए भाई, घूम गया पूरा। तो क्या होता है इसमें रिपीट होता है, समझ रहे हो ना। देखो यहाँ पे चिराग बेटा तुम पाँच मिनट के लिए गए, समझो। इसका एग्जाम्पल देखो बच्चों, जैसे one upon three, one upon three इसका क्या है एग्जाम्पल है। अब मुझे सभी बच्चे ये बताओ, वन अपान थ्री अगर इसको हल करोगे तो कितना आएगा, चलो जल्दी बताओ। ब्रजेश यादव बच्चा पढ़ाई कर लो जो हो रहा है। हाँ, इलेवेंथ का क्लास अगस्त से चलेगा, अगर चलेगा तो अभी कंफर्म नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ का अगस्त से, कक्षा दस का जो चलेगा वो पंद्रह जुलाई के बाद से हमारी कोशिश है, लेकिन कक्षा दस के बहुत बच्चे नहीं हैं, कक्षा दस में बच्चे कम हैं। अगर सौ बच्चे से कम रहते हैं तो हम लाइव में पढ़ाते नहीं हैं। मतलब लाइव क्लास चलाने के लिए कम से कम हंड्रेड बच्चे होने चाहिए, हंड्रेड से कम होते हैं तो हम लाइव नहीं चलाते हैं। तो कक्षा दस में अगर आप हंड्रेड जोड़ सकते हो तो बताओ, ठीक है। देखो इसका मैंने पूछा था कितना आएगा, कौनों नहीं बताया, मुकेश शर्मा जी बता रहे बस। भाई मैंने सबसे पूछा बच्चा वन अपान थ्री कितना आएगा। देखो बेटा अगर इसको हम भाग करें हम्म तो इसको तो खतरनाक हिंदी इसकी हटाओ यहाँ से, इसको ऊपर लिख देते हैं। हाँ? चलो भाग करते हैं, आप लोग जान गए हो। अनौसानी पुनरावर्ती क्या है ये, अनौसानी पुनरावर्ती, ठीक है, इतना क्लियर है ना भैया। तो इसका क्या होता है ना भाई बाबू, देखो इसका जब भाग करोगे तो जीरो पॉइंट ये three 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 ऐसे होता जाएगा। कब तक जाएगा पता है? अभी तो तुम बच्चे हो, पढ़ रहे हो, ये तब तक जाएगा जब तक तुम बड़े हो जाओगे, तुम्हारी शादी हो जाएगी, तुम्हारे चुन्नू मुन्नू आ जाएंगे दो चार, हाँ फिर कहेंगे पापा बस करो अब नहीं कटेगा ये, मतलब अब ये भाग पूरा जाएगा नहीं, यानी ये कभी ख़त्म नहीं होगा, समझ गए ना। ये बड़ी खतरनाक बीमारी है भैया। जितने भी नए साथी जुड़े हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, हो सकता है लाइव के बाद आपको चैनल ना मिले। हाँ तुरंत सब्सक्राइब कर लो, अभी देर ना करो, फटाफट चैट का ऑप्शन हटाओ, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो, घंटी बजा दो तुरंत, चलो, और सेशन को लाइक करो, बहुत मस्त टॉपिक होने वाला है, फटाफट करो। चलो तो ये हो गया। लेकिन क्या ये ऐसे लिखते हैं इसको फैला करके? नहीं, इसको लिखने का एक और तरीका है। इसको हम लिख सकते हैं ये थ्री के ऊपर बार, मतलब इसी में सब कुछ समझ जाता है। वो कैसे है? अ, देखो मैं समझो इसको बताता हूँ, कुछ लोग सोच रहे होंगे आ कैसे गया, ये तो बताया ही नहीं। देखो जैसे बच्चों अगर वन में हम थ्री का भाग करें तो ये जाएगा नहीं, तो हम एक काम करते हैं, पहले जीरो बार ले जाते हैं, यहाँ पे जीरो आता है, घटाएंगे वन आएगा, उसके बाद ऊपर दशमलव बढ़ाते हैं, फिर यहाँ जीरो उतारते हैं। कोई भी संख्या में अगर कोई भाग नहीं जा रहा है तो ये मत कहना नहीं जा रहा है, तुम जीरो बार ले जा सकते हो हमेशा, वन बार भले ना जाए लेकिन जीरो बार जाएगा, क्योंकि जीरो वन से छोटा होता है। तो बच्चों ये तीन बार जाएगा तो ये नौ आएगा, फिर घटाओगे फिर से वही वन आ गया। अब बार बार दशमलव नहीं बढ़ाते हैं, एक ही बार दशमलव बढ़ाते हैं, बार बार जीरो उतारते जाते हैं, उतारते जाते हैं हजारों बार। फिर ये तीन गया, फिर ये नौ आ गया, मतलब इसकी आदत में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ये जैसे भी ये कुछ भी करो इनका, ये ख़त्म होने वाले हैं नहीं, तुम जितना बार भी कर लो। रंजू देवी पढ़ लो बच्चा, पढ़ लो, हाँ पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं पटक देंगे उठा के। चलो कितना आएगा, इतना आएगा ना, हो गया। तो इसको आप समझ गए इस तरह से। अच्छा और बताओ मुझे, वैसे तो मुझे कॉन्सेप्ट सिखाना है, बहुत ज़्यादा करना है नहीं। अगला एक और लिख लो, one upon seven, one upon seven ये कितना आएगा, चलो करके बताओ फटाफट।
देखो बच्चों, ये आपका 1.3 एक्सरसाइज पढ़ने के लिए हम आपको तैयार कर रहे हैं। वैसे आपको ये, अ, क्लास पिछले साल
के के शुक्ला सर ने पढ़ाया था, कृष्णा कुमार शुक्ला सर ने पढ़ाया था कॉपी पेन से। तो तुम लोग रो रहे थे, कह रहे थे नहीं सर जी आप बोर्ड पे पढ़ाओ ना, मुझे नहीं अच्छा लग रहा है। हाँ तो मैं इसलिए बोर्ड पे पढ़ाने लगा। तो बोर्ड में भी तुम लोग की जब निकल रही तो मैं क्या करूँ बताओ, हाँ बताओ। सोनू एस पे पटेल भाई बताओ सोनू ठीक हो ना, हाँ लड़का बच्चा ठीक है कि नहीं, सब ठीक है ना? चलो समझो आगे। एक अगला इसमें लास्ट है non terminating and non recurring, मतलब रिपीटिंग। ये तीन ही टॉपिक है इसमें, लिखो non terminating nor repeating. Repeating या रिक्वायरिंग मतलब लिख लो, दोनों का मतलब एक ही हुआ। तो अब इसको हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता है, यहाँ पे समझो समझो। देखिए बच्चों, ये एक ऐसा डेसिमल एक्सपेंशन होता है, एक ऐसा दशमलव प्रसार होता है जिसमें ना तो रिपीट होता है और ना ही कटता है। ये वैसे सरकारी नौकरी की तरह है हमारे इंडिया में, जैसे वैकेंसी आती है ना, ना वो पूरा होती है ना वो कैंसिल होती है, बच्चा पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, आठ साल, सात साल, छः साल, दस साल खिसक जाता है। हाँ बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, पीछे देखो, समझ रहे हो ना। चलो देखो, तो इसको क्या करेंगे, लिखो। अच्छा इसका इंग्लिश नहीं लिखवा है क्या ऊपर वाले का? In this remainder repeat after some step, जो अभी मिटा दिए उसको लिख लो, in this remainder repeat after some step. इसका इंग्लिश डेफिनेशन लिख लो भैया, इंग्लिश डेफिनेशन लिख लो बाबू, क्या लिखोगे? In this remainder never zero nor repeat. इसका इंग्लिश परिभाषा लिख लो, in this remainder never zero nor repeat, N O R लिखना, ठीक है। हिंदी में लिख लो, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग दशमलव प्रसार में शेषफल ना तो शून्य आता है और ना ही रिपीट होता है, ना तो शून्य आता है और ना ही रिपीट होता है। जैसे एग्जाम्पल लिख लो, एग्जाम्पल लिख लो, जैसे बाईस बटा सात अगर तुम करके देखो, भाग दे के देखना कितना आता है फिर बताना। हाँ, और एक और ये अंडर रूट दो, इसका मान भी करके देखना फिर बताना, one point four zero one something ऐसे आता जाता है, इसको भी करके बताना, ठीक है। तो ये था आपका जो इसमें का तीन टॉपिक वो मैंने आपको बताया। ऋतिक सिंह आ रहा समझ में? चिराग बेटा काहे मुंह बना रहे हो, पढ़ लो, पढ़ना है तो, नहीं पढ़ना है तो जाओ कुछ काम धाम करो, भैंस को चारा वारा डाल दो। हाँ समझ रहे हो ना, गोबर वोबर बाल लो। हम्म, आपका हो गई कौन सा काम है भाई, जो पढ़े लिखेगा नहीं क्या करेगा बताओ? हम्म, जो नहीं पढ़े लिखेगा वो क्या करेगा, कोई ना कोई काम तो करेगा ना। <clears throat> तो उज्जवल सिंह चलें आगे बढ़ें, ठीक है, सब कुछ मज़ा आ रही, समझ में आ रहा है ना? तो सबसे पहले तो तुम जितने लोग जुड़े हो तुरंत लाइक करो, अब लाइक करो उसके बाद आगे बात करेंगे, नहीं तो उसके पहले हम बोलेंगे नहीं। चलो फटाफट लाइक करो। चलो ब्रजेश बेटा तुम अब शांत हो जाओ, नहीं तो तुमको हम उठा के फेंक देंगे, निकल लोगे यहाँ से, समझ रहे हो ना? शांत हो जाओ अब तुम। हुआ सभी किए, फटाफट लाइक करो, मैं देख पा रहा हूँ कौन नहीं कर रहा है। कंजूसी नहीं करना भाई, बेईमानी नहीं, मैं ईमानदारी से पढ़ा रहा हूँ तुम्हें, पूरी ईमानदारी और मेहनत के साथ पढ़ा रहा हूँ। अब तुम अगर बेईमानी करोगे तो फिर ये हजम नहीं होगा। चलो देखो, बिल्कुल एक बात बता दूं, नहीं पढ़ोगे ना तो ना नौकरी मिलेगी, हाँ नौकरी नहीं मिलेगी तो छोकरी नहीं मिलेगी, हाँ छोकरों नहीं मिलेगा जो छोकरियाँ हैं उनके लिए, तो फिर आगे चिल्लू मिल्लू नहीं आएंगे, फिर आगे कुछ होगा नहीं, समझ रहे हो ना? तो इसलिए पढ़ लो, बस यही एक छोटा सा उदाहरण है जिससे तुम समझ सकते हो, पढ़ लो।
समझ गए ना? कक्षा नौ में पढ़ते हो अभी, होगा क्या? नहीं पढ़ो लिखोगे, महंगाई इतनी ज़्यादा चल रही मालूम है, सब्जी लेने को भी पैसा नहीं रहेगा। हाँ, सब्जी सौ रुपये किलो मिल रही है भाई, परवल हमारे इलाहाबाद में अस्सी रुपये किलो मिल रहा है, टमाटर साठ रुपये किलो मिल रहा है, प्याज अस्सी रुपये किलो मिलने लगती है, क्या करोगे? तेल दो सौ रुपये किलो मिल रहा है, खाओगे नहीं? हाँ, इसलिए पढ़ लो। मम्मी पापा कब तक करेंगे सोचो, अगर आप कक्षा नौ में हो तो मम्मी पापा कब तक करेंगे? तुमको तो कभी ना कभी करना पड़ेगा ना, इसलिए पढ़ लो। चलो देखो इतना हो गया। तो बच्चों अब चलते हैं एक्सरसाइज 1.3 में, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी मैथ में। ये बताओ सबसे पहले कौन-कौन किताब लिया है? किताब लिए हो सभी? बोलो यस या नो। बुक लिए हो? रोज पूछता हूँ ना, किताब लेके आया करो, अच्छी से पढ़ना है तो। हाँ चलो देखो बच्चों, जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है यहाँ पे समझो। आ, पहला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। पहला है छत्तीस बटे सौ। क्या है? छत्तीस बटे सौ। तो भैया चलो लिख लो बाबू, सभी बच्चे इसका बताओ, इसका दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। चलो बताओ भाई, फटाफट बताओ बच्चों। दूसरा बताओ वन अपान इलेवन, दशमलव प्रसार किस प्रकार का है? नितेश कुमार, हरिओम गौर, हरिओम आ गए भाई, ये तो भगवान है, इनको सब्जी से कोई मतलब ही नहीं, कह इनको चैप्टर पढ़ा दो बस, इनको सब्जी के भाव से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये सब्जी नहीं खाते हैं, ये कुछ और खाते हैं, जो लोग नहीं खाते उसको खाते हैं ये। हम्म, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। देखो ये टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग है, मतलब दशमलव प्रसार शांत है या आ, और क्या कह रहा था, दशमलव प्रसार किस प्रकार का है ये पूछ रहा था। तो ठीक है बच्चों, कर लो फटाफट।
कंसेप्ट मैंने सिखा दिया है, अगर तुम कंसेप्ट सीख गए हो तो फिर कोई तुम्हें रोक ही नहीं सकता इसको करने में।
देखो हाँ, स्लो मोड हटाओ, इनके दर्द हो रहा है, स्लो मोड हटा दो तो ये कॉपी पेस्ट करें। छत्तीस बटे सौ, ये इतना आएगा ना, दो अंक पे दशमलव लगेगा ना, क्या होगा, टू अंक पे डेसिमल लगेगा। तो बच्चों ये कहने का मतलब है कि शेषफल जीरो आएगा। जब हम छत्तीस में भाग करेंगे तो जीरो बार जाएगा, जीरो उतारोगे छत्तीस आएगा, दशमलव बढ़ाओगे जीरो उतारोगे, तीन बार जाएगा भैया, तीन बार जाएगा बबुआ। अब ये भाग करना तो तुम जानते हो, इसमें तो मैं बताऊंगा नहीं कि हाँ इसको भी बताऊं कि भाग कैसे होता है। अब जब ये भी नहीं जानते हो तो जीरो लेवल गणित देखो। चलो समझो, तो बच्चों अगर शेषफल जीरो आ गया तो इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो टर्मिनेटिंग होगा, मतलब कि शांत होगा। आप लिख लो डेसिमल एक्सपेंशन इज टर्मिनेटिंग, या फिर लिख लो ऐसे शांत, ठीक है, क्या लिख लो, शांत, शांत दशमलव प्रसार। दूसरा क्या है, दूसरा भैया खतरनाक है मुझे लग रहा है, हम्म दूसरा खतरनाक है बच्चा। पहले तो तुम भाग करके मुझे बताओ कितना आएगा, जीरो पॉइंट ये zero nine zero nine zero nine zero nine ऐसे जाएगा, ये ये ख़त्म नहीं होने वाला है, है ना भाई। अनुराग सिसवाल कुछ नहीं, सौरभ मौर्य बेटा तुम जाओ कुछ और करो। हाँ देखो ये आप भाग करोगे बार बार रिपीट होगा रिपीट होगा रिपीट होगा, मतलब क्या कहोगे इसे फिर, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग ना, ये टर्मिनेट नहीं हो रहा लेकिन रिपीट हो रहा है, ठीक है, ये टर्मिनेट नहीं हो रहा है लेकिन रिपीट हो रहा है। अगर पढ़ना है तो क्लास छोड़ के ना जाना, बाकी अगर जाना है तो निकल लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इसको मैं करके दिखाता हूँ, यहाँ पे समझो ये कैसे लिखा हूँ बच्चों, ये कटेगा नहीं और बार बार रिपीट होगा, कुछ ही गिनती लेकर के क्या होगा, ये रिपीट होता रहेगा। जैसे देखो तुम इधर समझो, हमें क्या करना था, हमें वन में इलेवन से भाग करना था, मतलब एक में ग्यारह से भाग करना है। तो पहले हम जीरो बार ले जाएंगे, तो यहाँ पे जीरो बार जब ले जाते हैं भैया तो जीरो आता बाबू, क्या आता है, जीरो आता है। लेकिन जीरो ले जाने के बाद भी अभी ये भाग ले जाने के काबिल नहीं बचा, नहीं गलत है, इसे नहीं होता है। जब ऊपर जीरो बार तुम ले गए तो वहाँ पे जीरो नहीं आएगा, जीरो बार ले जाने पे ये आएगा ऐसे, मतलब मैदान में आ जाता है, समझ गए, इसका ये मतलब होता है। तो बच्चों ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ पे जीरो उतारेंगे, लेकिन अब भी ये भाग ले जाने के काबिल नहीं बना। अब फिर क्या करेंगे भैया, जब नहीं पूरा हो रहा है, वो छोटा पड़ रहा है, दस ग्यारह बड़ा है, तो ऊपर एक शून्य बढ़ाओगे तब यहाँ एक शून्य और उतारोगे। याद रखना अगर किसी गिनती के बगल में दो जीरो उतार रहे हो तो हमेशा ऊपर एक जीरो बढ़ा के तभी उतारोगे। ऐसा नहीं कि एक बार दशमलव बढ़ा दिए तो तुम थोक रेट में दस बीस जीरो उतार लोगे, नहीं, सिर्फ एक ही अलाउ है, उससे आगे अलग चार्ज देना पड़ेगा एक्स्ट्रा। दीपक पटेल कुछ बुझा रहा बच्चा? चलो अब ये नाइन टाइम जाएगा तो बच्चों ये नाइन्टी नाइन आएगा, फिर घटाओगे फिर ये वन आ गया। अब इसकी गरीबी फिर से वैसे शुरू हो गई, ऊपर दशमलव बढ़ाया है तो शून्य तो उतार लिया, लेकिन फिर भाग नहीं जा रहा है, मतलब महागरीबी है इसके यहाँ। तो क्या करेंगे अब, अब क्या करेंगे बच्चों, फिर से एक जीरो बढ़ाएंगे, फिर एक ही उतारेंगे और फिर ये नौ बार जाएगा। और तुम देख पा रहे हो ये फिर वहीं पहुंच गया।
ऐसे करते जाओ करते जाओ, बार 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 करते जाओ करते जाओ, वही आएगा, कभी ये कटेगा नहीं। समझ में आया ना? पल्लवी मिश्रा आ रहा समझ में? सबको समझ में आ रहा है ना? आ, मुझे लग रहा है ब्राइटनेस थोड़ा कम है क्या? हाँ थोड़ा कम चमक रहा है ना? चलो आ, ओके गुड। तो ये ना तो कटेगा, हम्म मतलब नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है ये, मतलब इसे हिंदी में क्या लिखेंगे भाई? अनवसानी पुनरावर्ती, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग लिखो, अनवसानी पुनरावर्ती। इंग्लिश में लिख लो non terminating, non terminating repeating, ठीक है। हिंदी वाले लिख लें, हमें लगता है यही क्या है, अशांत दशमलव प्रसार है। हम्म लिख लो अशांत दशमलव प्रसार, लेकिन मुझे इसकी हिंदी बहुत अच्छी क्लियर नहीं है। अनवसानी पुनरावर्ती इसकी हिंदी होगी। आपके उत्तर माला में भी ऐसा ही लिखा है, अनवसानी, सानी है कि सनी है, पुनरावर्ती। देखो आप केवल मतलब समझ लो, आ, बाकी ये चीज़ तो तुम कहीं से भी जान लोगे हिंदी उंदी का होती है, ठीक है। यानी अगर शेषफल जीरो ना आए, बार बार कुछ गिनती रिपीट करे, बार बार रिपीट करे, तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होता है। लेकिन अगर शेषफल जीरो आ जाए इस तरह से, तो वो टर्मिनेटिंग होता है, या फिर दशमलव प्रसार क्या होता है, शांत होता है। अभी और जूम करें, कम मजा आ रही है। हाँ? तुम लोग पढ़ भी रहे हो कि मैं फालतू में चिल्ला रहा हूँ? समझ में आ रहा ना सबको? चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों इस तरह से आप लोगों ने इसको कर लिया, इसमें एक दो जो और है उसको आप कर लेना, मैं क्या बताऊं फालतू, कर लोगे कि नहीं? तीसरा बताओ, अब तुम बताओगे, अब मैं नहीं बताऊंगा, और नहीं बहुत मारूंगा पटक पटक के, इतना जान लो। अब नहीं बताओगे तो कल से मैं पढ़ने नहीं दूंगा। चलो काम चोरी नहीं करना है, ठीक है। और जो काम चोरी करेगा ना उसे यहाँ पे पढ़ाना नहीं दिया जाएगा। देखो समझो, तीसरा फोर इंटू वन अपान एट। चलो बताओ इसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या होगा, सभी बच्चे बताएं। मनोज सिंह बेटा और देर में आओ, हाँ और देर में आओ, सात बजे शुरू होती है, तुम नौ बजे आओ फिर। अभी देखो क्लास ख़त्म हो जाएगी ना तो वॉच रिप्ले का ऑप्शन आएगा, दोबारा देख लेना। जो बच्चे सात बजे नहीं जुड़े थे वो बच्चे इस क्लास को रिपीट कर लेंगे, रिपीट कर लेना, सब समझ में आ जाएगा। चलो इसीलिए तो मैं दस सेकंड के लिए लगाया हूँ रोक। कुछ ऐसे नालायक है ना जो कॉपी पेस्ट करते हैं, तो वो बेटा दो बार पेस्ट करते हैं, होता ही नहीं है, तब तक किसी और का कमेंट आ जाता है। नहीं तो ये जो इमोजी आ रही ना सौरभ की, ये लगातार केवल इन्हीं का दिखता है जलवा, बाकी किसी का ना आता। अगर कोई मैसेज टाइप करेगा, मैसेज टाइप करेगा तो फिर आएगा कमेंट, अगर वो पेस्ट करेगा तो नहीं आएगा। कर लोगे ना भैया? अबे बोलते का नहीं तुम लोग? हाँ कौन नहीं बोल रहा है? कर लोगे ना? हाँ जमन रापट मारेंगे ना, दिमाग हरेर हो जाएगा, नहीं करोगे तो जान लो। तुमको पता है ऑफलाइन पढ़ाते ना बहुत मारते थे जो ना करता था। हमारा होमवर्क सब करके लाते थे, चाहे और गुरुजी का करें या ना करें। नाइन टेंथ वाले बहुत फास्ट करते थे, उनको पता था मैथ में नहीं करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। चलो देखो यहाँ पे समझो, ये आ, अगर हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं तो ये तैंतीस बटे आठ आएगा। अगर इसको भाग करोगे बच्चा तो करके देख लो, फिलहाल बड़ा डेंजरस आएगा मुझे लग रहा है ये। हाँ कट जाएगा, बिल्कुल सही, रंजू देवी बता रही, बहुत अच्छे। जसबिंदर सिंह बहुत अच्छे, वेरी गुड। साजन कुमार, हाँ भैया कट जाएगा बाबू, ठीक है, बहुत अच्छे। यही तो हमारे सबसे प्यारे लाडले बच्चे हैं। ये देखो four point one two five आएगा बता रहे हैं। और कुछ तो ऐसे गधे हैं जो कुछ नहीं कर रहे हैं, मतलब बैठे हैं आराम से, अभी छाप लेंगे बस। देखो तो बच्चों जब ये जीरो शेषफल आ जाएगा, इतना भागफल आ जाएगा, कोएफिशिएंट आ जाएगा, तो आप इसे लिख दोगे टर्मिनेटिंग। क्या है ये? टर्मिनेटिंग है, मीन्स शांत दशमलव प्रसार, ठीक है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन या शांत दशमलव प्रसार। तो इसमें एक और भी है, जो भी है कर लोगे, अब मैं नहीं बताने वाला हूँ, लिख लो तुम लोग, कर लेना, मैंने सारा गुण सिखा दिया तुम्हें। चलो बताओ, फोर वाले का जवाब दो फटाफट सभी बच्चे। उसके बाद फाइव वाला बताना, टू अपान इलेवन। सभी बताओ, सभी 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 फटाफट। उसके बाद थ्री टू नाइन फोर हंड्रेड। चलो कि हम जानते हैं, क्या जानते हैं हम? हम जो जानते हैं उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो बुकिया में दिया हमें इससे मतलब है। एक बटा सात बराबर, अरे ये सात है गधों, लिख लो, लिखो लिखो लिखो।
आ, ये इतना दिया है, ठीक है, ये इतना होता है, आप भाग करके देख लो, इतना होता है। आगे क्या कह रहा है सुनो, कह रहा है कि हम जानते हैं one upon seven equal zero point one four two eight five seven, इसके पूरे पर क्या है, बार है। वास्तव में लंबा भाग किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि वास्तव में लंबा भाग किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि टू अपान सेवन और इसमें क्या है भैया थ्री अपान सेवन और four upon seven, five upon seven, ये ढेर सारे नंबर दिए गए हैं। कह रहा कि इनका दशमलव प्रसार क्या है, यदि हाँ तो वो कैसे। एक बार क्वेश्चन पढ़ो, एनसीईआरटी बुक है, कक्षा नौ की गणित है, क्वेश्चन नंबर तीन है, प्रश्नावली वन पॉइंट थ्री है। तो बच्चा क्या कह रहा है जो उसको हम लोग को गौर से समझना है। कह रहा है कि एक बटा सात जो है वो इतने के बराबर होता है, ये सही है। तो इसी आधार पे, इसी तर्ज पर आप इनको, मैंने दो ही अभी लिखा है, अभी और भी लिखेंगे, इनको बिना लंबी भाग किए, इनको बिना लंबी भाग किए आप हल करो और हल करके दशमलव प्रसार करके ये बताओ कि इनका जो दशमलव प्रसार है वो क्या है, किस प्रकार का है। हाँ, और अगर हाँ आप कर सकते हो तो वो कैसे करोगे ये बताना है। तो देखो इनको मुख्य रूप से सिर्फ इनकी क्या बताना है बच्चा, ट्रिक बताना है, ठीक है। तो समझो टू अपान सेवन इनका पहला नंबर है, तो बच्चा इसे हम लिख सकते हैं बाबू two into one upon seven लिख सकते हैं ना। तो दो तो वैसे ही रहेगा, सेवन की जगह पे हम zero point one four two eight five seven लिख देंगे, ठीक है। इसमें हमें दो का गुणा कर लेना, बाकी कुछ नहीं करना है। तो दो सते चौदह का चार हासिल एक, दो पंचे दस एक ग्यारह हासिल एक, दो अठे सोलह एक सत्रह एक सात हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, और दो चौका आठ, दो एक कम दो। तो भैया हो बाबू हो, ये आपका इतना आ जाएगा। अब बताओ इसका दशमलव प्रसार क्या है मिस्टर वंदना पलक मौर्य जी बताइए, ये समझ में आया? तो इसका दशमलव प्रसार क्या है? अभी मैंने पहली क्लास में इंट्रोडक्शन में बहुत अच्छे से बताया था। ये नॉन टर्मिनेटिंग है बट रिपीटिंग है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, यही ना। चलो ये आपके सामने आ गया। तो इसी तरह से प्यारे साथियों इसको भी आप कर लोगे, क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं three into one upon seven equal three into one upon seven का जो वैल्यू है उसको लाके इसमें पुट करोगे, यानी वन four two eight five seven जो भी दिया गया है, इसको तीन से गुणा करोगे, जो आएगा वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना बच्चों, कर लोगे ना भैया, कर लोगे ना बाबू, अब कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से तुम इसमें जो दिया है चार बटा सात, पाँच बटा सात, छः बटा सात सब कर लेना। तीन का इसमें गुणा कर दो तो तीन सते इक्कीस, हासिल आया दो, इधर दिख रहा है ना, तीन सते इक्कीस हाँ का एक हासिल दो, तीन पचे पंद्रह, दो सत्रह का सात, हासिल आया एक, और तीन अठे चौबीस, एक पच्चीस का पाँच, हासिल आया दो, तीन दूना छः दो आठ, और तीन चौक बारह का दो, हासिल एक, तीन एक कम तीन एक चार। तो इस तरह से हो जाएगा प्यारे बच्चों ये आपका zero point four two eight five seven one है ना। इसके ऊपर बार लगा दो, ये नीचे वाली लाठी लगाओ या ना लगाओ। ममता तिवारी जी कमेंट आ रहा आपका, जसविंदर सिंह, पुष्पा, अमित, रामू, सीलू, दर्शन, हंसराज वर्मा, कमलेश, श्रुति, सूरज, पिंकी, सबका कमेंट आ रहा है। ये मल्टीपल सही सही करना, ऐसा नहीं कि गुणा ना कर पाओ तुम, फिर तो सब गड़बड़ा ही जाएगा मामला, सब खिचड़ी हो जाएगा। हाँ गुणा कर लेना सही सही। हाँ चलें आगे बढ़े, चलो तो ये आपका हो गया। इस तरह से बच्चों आप मुझे ये बताओ, जैसे मैंने अभी बताया, क्या आप फोर बाई सेवन कर लोगे कि नहीं? अभी बोलो यस या नो, जल्दी बताओ, यस या नो, कर लोगे कि नहीं? हाँ कर लोगे ना भैया, जल्दी बोलो यस। देखिए एक बात बहुत ही ध्यान से समझिए बच्चों, आपको सिर्फ यहाँ से तरीका सीखना है, ये नहीं कि गुरुजी हमारे में तो दो बटा तीन दिया है, आप यहाँ दो बटा पांच का है बताओ था। अरे गधों, तरीका सीख लो, क्योंकि दुनिया में ना बहुत सारे सवाल हैं। अरे वैसे जान लो, जैसे बाइक देखे हो, मोटरसाइकिल, अरे भाई होती नहीं है अपाची वगैरह, एक्टिवा वगैरह, या फिर हीरो होंडा, सुपर स्प्लेंडर, बहुत सारी बाइक है। अगर तुम एक बाइक चलाना सीख जाओ तो सब चला लेते हो कि नहीं? बताओ, सभी बोलो, ईमानदारी से बोलना। अगर कोई बंदा एक गाड़ी चलाना जानता है दुई चक्का में, तो वो सारी दुई चक्का चला लेता है ना। ऐसा तो नहीं कि भाई हमारे टीवीएस स्पोर्ट है तो हम हीरो होंडा नहीं चला पाएंगे, हाँ चला लेता है ना। तो उसी तरह से ये सवाल वो हैं, अगर तुम एक सीख गए तो तुम सब कर ले जाओगे। समझ में आया ना? आया ना समझ में? तो बस इतना ही मान के चलो कि ये क्या है, एक मोटरसाइकिल है जिसे तुम चलाना सीख गए एक ना, तो तुम सब चला लोगे, बस वैसे ही। और हाँ, जो अलग तरह के हैं वो मान लो क्या है, स्विफ्ट डिजायर है और आपकी सफारी, फॉर्चूनर, अलग अलग गाड़ियां हैं भाई, तो उनके लिए आपको अलग से सीखना पड़ेगा, क्योंकि चार चक्का कहानी अलग है। तो उस तरह से जो अगला क्वेश्चन है वो मान लो चलो चार चक्का में दो चक्का में नहीं है।
सर लाइव में घात लड़का घात जा रहा है। ही भाई क्या बोल रहा है, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा तुम्हारी बात। चांदनी कुमारी जी कमेंट आ रहा है टेक ज्ञान, ठीक है बेटा, देखो पढ़ लो तो अच्छी बात है। अब अगला क्वेश्चन पढ़ो, कोई क्या लिखा है अगला क्वेश्चन नंबर तीसरा। अरे ये तो दूसरा था जो मैं बताया, अब तीसरा आया, अब तीसरा आया, अब तक दूसरा था। तो बच्चों एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर तीसरा पढ़ो सभी जल्दी से। ये बताओ हमारी आवाज़ कुछ ज़्यादा चैला फार निकल रही का, मतलब रेड लाइन क्लास कर रही है मेरी जो आवाज़ है। हाँ देखो समझो, तीसरा कह रहा है कि निम्नांकित को या निम्नलिखित को P अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए। क्या करना है बच्चों, इन्हें P अपान क्यू के रूप में व्यक्त करना है। अच्छा एक बात बताओ ईमानदारी से, क्या ये किताब तुम्हारी सवाल, मतलब ये सवाल तुम्हारी किताब में है? बोलो यस है। किनके किनके किताब में है बोलो? सबकी किताब में होगा। देखो प्रश्नावली बदल सकती है लेकिन सवाल नहीं बदलेगा, एक्सरसाइज बदल सकती है लेकिन सवाल नहीं बदलेगा, सवाल वही होगा, टॉपिक वही होगा, सब वही होगा। हाँ हो सकता है इसमें 0.6 है, तुम्हारे में 4 हो या 2 हो, ये हो सकता है क्योंकि अलग अलग राइटर में गिनती बदल सकती है, लेकिन टॉपिक और कॉन्सेप्ट वही होगा। ठीक है। रिया पटेल आ रहा है भैया, आ रहा है। कमल, मनोज, बहुत अच्छे, सबके में है। चलो बच्चे ठीक है। तो साथियों क्या करना है, इसे कह रहा है इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां पी और क्यू दोनों पूर्णांक हैं, both are integers, but Q does not equal zero. अरे वही परिमेय संख्या की कहानी बताया, और क्या है, रेशनल नंबर की कहानी बताया है। तो बच्चों क्या करोगे आप, इसकी हकीकत जानते हो ना, इससे परिचित हो ना। जैसे तुम्हारे बगल का एक लड़का है और बड़ा ही लोखा टाइप का है, अब मान लो उसकी कहीं से शादी तय हो रही है, भाई उसके जो बरदेखा लोग आ रहे हैं, मतलब आपकी भाभी के गांव से, हाँ, अगर आपको मिल गए रास्ते में और पूछने लगे भैया बताओ फलनवा का लड़का कैसे है, इसकी क्या रूपरेखा है, हाँ, तो तुम उसकी सारी कहानी बता सकते हो ना उनसे, क्योंकि जानते हो ना उनके बारे में अंदरूनी बात, भले दूर वाले नहीं जानते लेकिन तुम तो जानते हो ना। तो वैसे इनके बारे में आप लोग जानते हो, क्या जानते हो? ये जानते हो, मैंने पढ़ाया है अभी तक कि इसका मतलब ये है, ये है, ये ये आपस में बहुत कुछ समेट के बैठा है, समझ रहे हो ना। चलो तो ये इसका मतलब है, जो इतना लंबा ये गया, ये इसी में समेट के बैठा था। जैसे कोबरा सांप देखे हो, लपट के बैठ जाता है, लगता बहुत छोटा है, जब खुलता है पूरा ना ऐसे करके ना, तब लगता है अरे ये तो इतना बड़ा है, माई रे माई। देखो समझो, तो इसी तरह से इसका मतलब अगर ये इतना बड़ा हो गया तो भैया अब इसको मान लेते हैं हम, क्या मानते हैं, माना यक्स बराबर।
चाहे x के बराबर मान लो या y के बराबर मान लो, किसी एक एक चर पद के बराबर हम इसे मान लेते हैं। ये हमारी मजबूरी है मानना। उसके बाद फिर क्या करते हैं बच्चों, हमें यहाँ से x का वैल्यू फाइंड करना है। अब अगर यहाँ पर एक अंक पर बार लगा है, एक अंक पर ना, तो हम क्या करेंगे, इसमें दोनों तरफ 10 से गुणा करेंगे। अगर दो अंक पर बार लगा है तो दोनों तरफ 20 से नहीं करेंगे गधों, 100 से करेंगे। अगर तीन अंक पर बार लगा है तो 1000 से गुणा करेंगे, याद रखना। बोलो आया समझ में? अगर एक अंक पर बार लगा है तो 10 से गुणा करोगे, दो अंक पर लगा है तो 100 से, तीन अंक पर लगा है तो 1000 से। इस चीज को याद रखना। अवधेश अकेला, भाई अकेले कहाँ हो गए तुम, कहाँ गई तुम्हारी मैडम? हम्म गई, निकल गई का? देखो समझो, जाने दो, छोड़ो। अब इसमें दोनों तरफ क्या करेंगे, लिखो समीकरण एक में, समीकरण एक में दोनों पक्षों में या फिर दोनों तरफ 10 से गुणा करने पर, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें multiplying by ten in both side, English medium वाले लिख लें multiplying by ten in both sides, ठीक है। आ, इतना सब कुछ ठीक है तो भैया थोड़ा सा रुक जा बाबू, बहुत ज़्यादा हम इसको गड़बड़वा दिए थे। चलो समझ गए ना बच्चों। अब क्या करोगे, दस से गुणा कर दो, रोका किसने है, चलो दस से गुणा करोगे बच्चों तो ये हो जाएगा दस यक्स, ये एक अंक दशमलव इधर खिसक जाएगा तो भैया ये छः दशमलव छः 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 हो जाएगा ये। हाँ समीकरण दो बन गया। तो बच्चों इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड दो इक्वेशन बन गए। अब क्या करोगे, अब नीचे लिखो, क्या लिखोगे, हाँ तुम बंद हो जा, बंद हो जा। नीचे लिखो समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर, समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर, चलो घटा लो, घटा लोगे ना। प्रीति तिवारी पहले जो हो रहा है उसको करने दो भैया। हम्म लिखो समीकरण दो माइनस समीकरण एक। तो भैया हो समीकरण दो से समीकरण एक हम घटाएंगे तो अगर डायरेक्ट लिख देंगे तो तुम कहोगे मुझे समझ में आया नहीं, इसलिए मुझे पूरी कहानी एक्सप्लेन करनी पड़ेगी, तो हम ऊपर मिटा के लिखेंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ से ऊपर चलते हैं, ऊपर मतलब बोर्ड में, ऊपर एकदम नहीं <clears throat> समझो। तो यहाँ पे जगह है लेकिन थोड़ा सा कम है, सकेते में समधियान हो जाएगा इसे बोलते हैं। चलो लिख लेता हूँ। तो समीकरण दो दस यक्स है बराबर छः दशमलव छः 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 मतलब सिक्स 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 सिक्स, ज़्यादा बार ना बोलो नहीं इसका मतलब कुछ और निकलने लगेगा। चलो तो ऊपर अब हम लिख रहे हैं, अगर नहीं लिख पाए थे तो आप वीडियो को थोड़ा बैक करके लिखो। मुकेश शर्मा, कुछ बुझा रहा बचवा? हम्म, दिमाग में घुस रहा थोड़ा थोड़ा कि नहीं आ रहा समझ में ना? ये समीकरण दो था, समीकरण एक क्या आया था? अरे हमें याद है, जाने दो, ये आया था, ये समीकरण एक था ना। हमें क्या करना भैया, इनको दोनों को घटाना है। तो बाबू घटाना तो तुम पहले से सीखे हो कक्षा छः में, पाँच में, चार में, हाँ इतना तो गधा हो नहीं कि नहीं सीखे हो। ये घटाओगे नौ एक्स आएगा। इधर देखो बच्चों दशमलव के इधर बाईं साइड केवल छः आएगा, इधर सब छः छः है तो ये क्या हो जाएगा, ये सब सुन्ना हो जाएगा बच्चा लास्ट तक। क्या हो जाएगा, सुन्ना हो जाएगा। हर्षित पालीवार, हर्षित पालीवार जी कुछ समझ में आ रहा है? देखो बच्चा वीडियो बैक करके लिखते जाओ, एक काम किया करो, जब स्क्रीन पे हम पूरा लिख दें और हट जाते हैं सामने से, देखो हम हटते रहते हैं बीच बीच में, छुपते रहते हैं कि जिससे तुम्हें स्क्रीन पूरा दिखाई पड़े, तो तुम स्क्रीन शॉट ले लिया करो फटाफट झट से। हाँ जैसे बिल्ली देखे हो घर में कहीं दूध रख दो भूले से लपक लेती है, वैसे लपक लिया करो तुम लोग। चलो देखो अब इस धर के जीरो से कोई मतलब है नहीं, तो भैया ये यक्स बराबर हो जाएगा छः बटा नौ। अब तुम इसे काट दो तीन से, तो ये आंसर होएगा बस। सबको समझ में आया ना? प्रीति तिवारी, बहुत अच्छा प्रीति जी, बहुत बहुत बधाई हो आपको कि आपने हंड्रेड में से एटी नाइन मार्क्स हासिल किए हैं। तो सेकंड सेमेस्टर में भी आप अच्छा करें। आ, लेकिन ये सरकार का जो गड़बड़ रूल चल रहा है, मुझे इसमें कुछ समझ में नहीं आता पढ़ाने का मैं क्या पढ़ाऊँ, कौन सा सेमेस्टर पढ़ाऊँ, ना किसी एग्जाम का पता आता है, ना ये पता है कौन सा परीक्षा होगा, कौन सा प्रमोट होगा, तो इसमें क्या किया जाए। हो गया, छाप लिए। चलो अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला थोड़ा अलग सा है, अलग सा है ना, देखो समझो, इतने बड़े बड़े लोग नाइन क्लास में पढ़ते हो, क्यों तुम्हें दिख रहे हैं कहा कि इतने बड़े हैं? हाँ ये बताओ दूसरा कौन कौन कर लेगा, ईमानदारी से बताना, झूठ ही नहीं बोलना। दूसरा पार्ट कौन कौन कर लेगा? मैं बहुत तेज चिल्ला रहा हूँ का, हाँ नर्री फाड़ के चिल्ला रहा हूँ का मैं? अब थोड़ा धीरे बोलूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है रेड लाइन क्रॉस कर रही साउंड की। मैथ भाई करण कुमार, बहुत अच्छे बच्चे हो तुम तो, एकदम टॉपर हो। चलो बहुत तेज गर्मी है, है ना?
सेकंड पार्ट देखो बच्चा, देखो देखो मुझे पता है तुम कितना कर लोगे, ये थोड़ा अलग है। सेवन पे बार है इसमें, हम्म, बार का मतलब ये खोपड़ी का बार नहीं, मैथमेटिकल वर्ड है वो, ठीक है। चलिए तो एक बार सभी साथी फटाफट क्लास को शेयर कर दीजिए फिर से, जो नहीं करे थे, जो अभी नए नए आए हैं, निवेदन है उनसे, और सेशन को लाइक कर दिए तुरंत, और नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी जिम्मेदारी है, इतनी जिम्मेदारी आप समझिए। हाँ करना चाहिए ना भाई, ईमानदारी से दिल से पूछो, करना चाहिए ना। चलो इतना करो, उसके बाद आगे बात करते हैं। चलो जल्दी करो साथियों। हम सबको पता है, क्या पता है? अरे जो पढ़े हैं उनको पता है, जो नहीं पढ़े कभी उनको क्या पता है, कुछ नहीं पता है। देखो हमें ये पता है कि इस पे सेवन पे बार लगा है, तो इसका मतलब ये हुआ ये zero point four seven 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 ऐसे ऐसे ये वन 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 है, इसका यही मतलब है ना। अगर ये बार का चिन्ह फोर पे भी होता तो ये four seven four seven four seven जाता, इसका यही मतलब है, इतना ही मतलब है ना। अब देखो समझो तो बच्चों, प्यारे साथियों, इसको हम मान लेंगे, माना यक्स बराबर zero point four seven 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 dot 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 dash, ये equation number first. You understand? समझ में आया ना बच्चा? हाँ, कुछ बुझा उझा रहा है थोड़ा बहुत, इतना उतना, चलो बुझाएगा, सब बुझाएगा। ये मैंने क्या किया, मान लिया। अब ये बताओ मुझे, इसमें गुणवा किससे करोगे? दस से करोगे, सौ से करोगे, हजार से करोगे? सभी बताओ। एक एक बच्चा बताएगा नहीं, हम बहुत तेज से फेंक के मारेंगे, नपुना घुस जाएगा। चलो बताओ। हाँ बेटा, एक के बार सब्सक्राइब होता है, बार बार सब्सक्राइब नहीं होता है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, दोबारा नहीं करना। किससे गुणा करेंगे मैंने पूछा है, अब तुम बोल काहे नहीं रहे हो? हम्म, अभी तक मार टपर टपर कर रहे थे। मुस्कान दस बता रही, अननोन प्लेयर। बेटा तुम आ कहाँ से गए ये बताओ। मोहन लाल अवधेश, ठीक है, चलो दस से ही करेंगे। देखो बच्चा, जितने गिनती पे बार लगा रहेगा तुम उतने से ही गुणा करोगे, मतलब उतने जीरो लगा के एक के साथ में। अगर एक गिनती पर बार है तो दस से, दो गिनती पर बार लगा है तो सौ से, तीन पे लगा है तो हजार से। अतुल गेमिंग, सुरेंद्र सिंह, अवधेश अकेला, तेज सिंह, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छा, वेरी गुड।
तो बच्चों क्या करेंगे इसमें, अब हम इसमें हम 10 से दोनों तरफ गुणा करेंगे। आप लिख लो समीकरण एक में दोनों तरफ दोनों तरफ 10 से गुणा करने पर, समीकरण एक में दोनों तरफ 10 से गुणा करने पर, तो बच्चों और बच्चियों ये इतना हो जाएगा। हाँ, 10 से गुणा करेंगे तो ये इतना बन जाएगा, ये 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 दो होएगा। हाँ? क्यों भाई, यही तो हुआ ना। अब क्या करेंगे, समीकरण दो से समीकरण एक घटा देंगे। नीचे लिखो समीकरण, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे, multiplying by ten in equation number one, ये तो अधूरा है, multiplying by ten both side in equation number one, ठीक है। समझो, वर्षा जी कमेंट आ रहा तुम्हारा, वर्षा यादव, ठीक है। तो बच्चों इसमें से हमें क्या करना है, घटाना है, समीकरण दो से समीकरण एक घटाना है। तो एक बार भाई चल जाए यार, मजबूरी में हम दोबारा इनको उतारेंगे। आ, रुको मैं स्याही भर देता हूँ थोड़ा और मस्त चले चटक मटक। यहाँ पे लिख लो समीकरण दो माइनस समीकरण एक, बीच में लिख लो। मार्कर में थोड़ा मैं इंक भर देता हूँ, कोई इसका उत्तर बताए सबसे पहले तो हम जान जाएं कि बहादुर है वो। सूरज श्रीवास्तव, जेके गेमिंग, अवधेश। देखो भैया सभी बच्चे क्लास को लाइक जरूर करो, ये हम बोलें बार बार बीच बीच, ये बहुत शर्म की बात है, हाँ अच्छा नहीं लगता, मज़ा नहीं आती है। आप लोग समझो, क्लास का टाइम शाम को सात बजे से रात आठ बजे तक, शाम को सात से रात आठ बजे तक, कभी कभी थोड़ा लेट भी हो जाता है तो थोड़ा इंतज़ार कर लिया करो, वैसे भी बहुत इंतज़ार करते हो ज़िंदगी में, हाँ मेरा भी कर लिया करो भाई कोई। देखो समझो, तो ये x इक्वल आपका ये हो जाएगा जो भी था समीकरण एक में, फोर है, सबसे पहले फोर है थोड़ी था, तो जैसे गोबर लीप उठा भाई, ये लो zero point four seven seven dot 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 एक। अब इन दोनों को हम घटाएंगे, लेकिन जो आएगा उसको तुमको न बताएंगे, उसको ऊपर लिखेंगे। इतना स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं मिटा रहा हूँ, जल्दी करो, इतना स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा रहा हूँ। चलो हो गया। अब मैं सिर्फ क्वेश्चन मिटाया हूँ और जो माना था वो मिटाया हूँ बस, और कुछ ना मिटाया हूँ। छापते चलो फटाफट।
तो बच्चों बहुत ही प्यार से समझो, गणित बहुत आसान है। जो इसमें हमारे छात्र भूल चूक से जुड़े हैं, जिनको गणित बिल्कुल नहीं आती है, वो बिल्कुल जीरो लेवल से PVR study application में पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलो बच्चा घटा लो बबुआ, ये हो जाएगा आपका नाइन एक्स, इधर घटाओगे तो फोर पॉइंट थ्री आएगा, बस इतना ही आएगा, यक्स बराबर फोर पॉइंट थ्री अपान नाइन आएगा। हाँ ठीक है। तो बच्चा हो बाबू हो, इनको हम यक्स बराबर तिरालीस बटा नब्बे लिख सकते हैं। इसमें किसी को कोई परेशानी आपत्ति नहीं ना? तेज सिंह आया समझ में? मनोज सिंह बेटा जितना सारा इमोजी या फिर कुछ और कूड़ा कचरा लगाओगे उतना आपका नाम हम नहीं बोलेंगे। हाँ, सिंपल वर्ड में अगर लिखोगे जो अपनी बात तो हमारे नज़र में आएगा तो बोलेंगे। कुछ लोग सोचते हैं ढेर सारा इमोजी लगा दो, ढेर सारा कूड़ा कचरा उसी में गंदगी भर के भेज दो तो हमारा नाम जरूर बोलेंगे। उनको हम बोलते नहीं, बस बर्दाश्त करते हैं, खून ही खोलता उनको देख के, बस बाहर नहीं निकलता, हम उतना थाम लेते हैं अंदर से। हो गया। इसका थर्ड वाला जो है इसको तो हमें लगता है कि तुम लोग कर लोगे, थर्ड वाला कर लोगे कि नहीं? एक चीज़ और समझ लो, संडे को क्लास नहीं होती, रविवार को भी अगर होगी तो हम बताएंगे। रविवार को हम टेस्ट लेंगे और पटक पटक के मारेंगे बहुत, इतना जान लो, या तो जितना पढ़ाएं उतना पढ़े रहना, ठीक ना। रविवार को टेस्ट लेंगे, वैसे टेस्ट तो सैटरडे को होता है, रविवार को नौ बजे बातचीत होती है क्योंकि आपका कोर्स अपडेट किया जाता है, ठीक है। तो हर सैटरडे को टेस्ट होगा और जितना पढ़ाए रहेंगे उतना का नोट्स बना के और अच्छे से पढ़ के तब आओगे। ऐसा नहीं कि बस यूट्यूब पे तुम वीडियो देख ले रहे हो, वीडियो ही देखने से नहीं काम बनने वाला है, ईमानदारी से पढ़ना होगा। कौन कौन टेस्ट देगा बताओ? सभी दोगे ना, पहले पढ़ लो तब ना। चलो अगला, अगला देखो समझो। तो प्यारे बच्चों इसमें जो एक और है तिसरकना का कहा बाय सूखा तो है ना, फनी वीडियो zero point zero zero one ये है, इसमें तीनों के ऊपर बार लगा है। अब इसकी कहानी समझो कैसे क्या, देखो यहाँ पे समझो बच्चों, इसमें तीन अंक पे बार लगा है। क्या है? तीन अंक पर बार लगा है। इसका मतलब जानते हो क्या है? इसका मतलब ये है भैया, इसका मतलब ये है बाबू कि ये इतना है, ये इतना है, ये बहुत कलाबाज है ऐसे, यानी ये zero zero one zero zero one zero zero one zero zero one repeat हो रहा है बार बार and again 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 again.
ये रिपीट हो रहा है, ठीक है, इतना सही है। अब देखो आगे समझो, उसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ लिखेंगे माना, माना यक्स बराबर, इसको क्या करेंगे, यक्स के बराबर मान लेंगे, इतना ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, तीन अंक पर बार लगा है, मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था, अगर एक अंक पर बार लगा रहेगा तो दस से दोनों तरफ गुणा करोगे, दो अंक पर लगा रहेगा तो सौ से, तीन पर लगा रहेगा तो एक हजार से गुणा करोगे। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे लिखो, समीकरण एक में दोनों तरफ, समीकरण एक में दोनों तरफ एक हजार से गुणा करने पर, एक हजार से गुणा करने पर, लिख लो, मैं नहीं लिखूंगा, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें, multiplying by one thousand both side in equation number one. तो चलो इसमें एक हज़ार से गुणा करेंगे, वन थाउजेंड एक्स, इधर क्या आएगा भैया, वन आएगा बबुआ, इधर क्या हो जाएगा, सब जीरो जीरो हो जाएगा जो भी रहेगा अपना, हम्म, zero zero one zero zero one dot dot dot. अब ये बन गया आपका समीकरण नंबर दो। अब लिखो समीकरण दो माइनस समीकरण एक, subtract equation number first minus, sorry subtracting equation number second minus one, ठीक है। देखो तो घटा लो भैया, एक हज़ार एक्स बराबर आ, ये आपका जो भी लिखा है इसे लिख लो ऐसे ही, one point zero zero one zero zero one zero zero one. भाई फालतू कमेंट वाले को ब्लॉक करो, क्या कर रहे हो तुम लोग, हाँ फालतू कमेंट वालों को ब्लॉक करो, ये गलती से पैदा हो गए, इनकी दिक्कत नहीं है। चलो इनको आपस में घटाओगे नौ सौ निन्यानवे आएगा, ये एक आएगा, नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, नीचे दिख रहा है ना, चलो ठीक है देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, अभी मैं और दिखा दूंगा अच्छे से। 99 के साथ में ये ट्रिपल नाइन के साथ में यक्स भी आएगा, तो फाइनल में जो यक्स की वैल्यू आएगी बच्चों वन अपान ट्रिपल नाइन आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आ, नीचे लो, मैं थोड़ा और नीचे तक दिखा देता हूँ। चलो क्लियर विजिबल हो रहा है, पूरा दिख रहा है ना? मनोज सिंह ठीक है, आकाश कुमार, बेटा तुम पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, नहीं तो यहाँ से निकल लो। नहीं हम बहुत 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 गड़बड़ आदमी हैं, समझ रहे हो ना, सिर्फ पढ़ने वालों के लिए अच्छे हैं बस, बाकी तुम्हारे जैसे नालायक की यहाँ जगह नहीं होती हमारी क्लास में। झाड़ू वाड़ू भी लगाने लायक नहीं हो तुम, और आगे तुमसे कौन सी बात मैं बोलूँ। हम्म? तो निकल लो यहाँ से, तुम जल्दी निकल लो, पढ़ना है तो पढ़ लो। आर के रॉयल, तेज सिंह, आकाश, शंकर राज, ललित, चलो नरेश बेटा पढ़ लो, नहीं तो नंबर नहीं तुमको अभी हम बहुत अच्छा चीज दे देंगे और तुम लेके उसको बैठोगे। हो गया? प्रियंका जी साइंस का चलेगा, हमारी कोशिश है, देखो बहुत जल्दी चलेगा जुलाई में, पंद्रह जुलाई से देखो हो सकता चल जाए, पंद्रह जुलाई से मान लो साइंस चलेगा, बताएंगे टाइम बता देंगे इसी क्लास में मैथ वाले में, ठीक है ना बच्चों। चलो तो ये आपका थर्ड भी हो गया, इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड और थर्ड पूरा हो गया। आज आप पढ़ रहे थे कौन सा, एक्सरसाइज वन पॉइंट तीन कीजिए, और कह रहा कि आपने उत्तर से आप आश्चर्यचकित हैं, ये बताना है। तो बच्चा देखो यहाँ पे समझो, सबसे पहले तो हम इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त करेंगे। क्वेश्चन जो भी हमें दिया है, देखो क्या दिया है, zero point nine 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 ये दिया है ना, इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त करना है। हम सभी जानते हैं इसकी क्या खासियत है, कितना अच्छा है कितना दुष्ट है ये, क्योंकि पहले पढ़ाया हूँ ना। तो भैया इसको तुम ऐसे भी तो लिख सकते हो, जीरो पॉइंट नाइन नाइन के ऊपर बार। सभी बच्चे बोलो यस, लिख सकते हो कि नहीं, जल्दी बताओ, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? हाँ नितिन कुमार बेटा पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं बहुत लात मारेंगे हम, जान लो भाग जाओगे यहाँ से। पढ़ लो चुपचाप, शांति से पढ़ लो, देखो यहाँ पे समझो, पढ़ लो पढ़ लो चुपचाप पढ़ लो। देखो इसको क्या करना है, अब इसे हमें पी अपान क्यू के फॉर्म में व्यक्त करना है। वन पॉइंट थ्री में आप पढ़े थे ना इसके पहले, इसके पहले पढ़े थे, मैंने आपको पूरा तरीका बताया था ना। आप क्या करोगे, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे लेट, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे माना, माना यक्स बराबर क्या भाई, चाहे तो इसको रख दो चाहे इसको रख दो, तो हम इसी को रख देते हैं ओरिजिनल वाला, zero point nine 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 dot dot dot, ये समीकरण एक कितना हो गया, समीकरण एक ना, समझ रहे हो कि नहीं हमारी बात। इसको आप यक्स के बराबर मान सकते हो। उसके बाद क्या करोगे, समीकरण एक में, ये सब मैं तरीका बताया हूँ पहले एक्सरसाइज में, आप पढ़े हो। समीकरण एक में दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, जो सीबीएसई वाले बच्चे हैं या अदर राज्य वाले हैं, multiplying by ten in equation number first, बस इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिखोगे उसका मतलब ही है कि दोनों तरफ करना है, एक तरफ तो करना नहीं है। तो ऐसी स्थिति में बच्चा ये हो जाएगा आपका दस यक्स बराबर nine point nine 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 dot dot dot, और ये हो जाएगा आपका इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है, इतना तो तुम समझ गए ना, इसमें तो कोई हैरानी नहीं है ना। हाँ, लाइफ सॉन्ग समझ में आ रहा बच्चा? गजेंद्र ओझा, मोहम्मद आजाद, चलो देखो इतना समझ में आया, इतना आया तो छाप लो, फटाफट छाप लो, मैं इसको मिटाऊंगा। आप चलो बता देना, लिख लेना, तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ, तुरंत स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ। हो गया स्मृति विद्यार्थी, हो गया। चलो तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा जगह नहीं कि मैं यहाँ पर उसी में लीपता रहूँगा, बहुत कम जगह है। अब आगे लिखो, देखो लिखते चलो साथ में, कॉपी पेन लेके बैठो, यहाँ पे प्रसाद नहीं मिलने वाला है, कथा हो रही, लास्ट में शंख बजेगी तो मिलेगा, मिलेगा नहीं, यहाँ पे जो मिल रहा है वो तुरंत मिल रहा है, बाद में ना मिलेगा कुछ। अब समीकरण आप लिखो यहाँ पे, आ, समीकरण दो माइनस समीकरण एक, मतलब कि इक्वेशन नंबर सेकंड से इक्वेशन नंबर फर्स्ट हमें सबट्रैक्ट कर लेना है, घटा लेना है। तो बच्चों जो दूसरा आया था वो आया था दस यक्स बराबर nine point nine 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 dot dot dot, ये सेकंड है। पहला इक्वेशन था x equal zero point nine nine, बोलो यही था ना। इनको आप सबट्रैक्ट कर लो भाई, दस यक्स से एक यक्स घटाओगे नौ यक्स आएगा, बराबर देखो ये नौ आएगा, नाइन पॉइंट जीरो आएगा। क्यों भाई, लिख लो जीरो जीरो ना, तुम ऐसे घटा लो, सब नाइन नाइन है तो जीरो जीरो हो ही जाएगा, हाँ? हो जाएगा ना। अब समझो, तो यहाँ से यक्स बराबर लिखेंगे नाइन अपान नाइन, फाइनल में आएगा वन, तो यक्स का मान कितना आएगा, कोई बताए एनीवन, बोलो एक्स का मान कितना आएगा। चलो इसको थोड़ा अलग कर देता हूँ, ये लो, ये कट जाएगा तो वन आएगा ना, यानी यक्स का मान क्या आया, एक आया। ये तो हो गया पी अपान क्यू के रूप में हो गया, इतना ही इसको लिखना था, वन अपान वन करके बराबर पी अपान क्यू कर सकते हो। इसमें एक और क्वेश्चन था, क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं, सरप्राइज हुए आप कुछ की नहीं?
इसमें का कुछ नया है जो सरप्राइज होगा या आश्चर्यचकित होगा? कोई कुछ नया नहीं है। देखो मैं बताता हूँ इसका मतलब क्या है। इसमें कोई आश्चर्यचकित वाली बात नहीं, इसका पहले कॉन्सेप्ट समझ लो आप सभी, तब मजा आएगा बच्चा। देखो कॉन्सेप्ट समझो इसका। हाँ देखो एक चीज मैं आपको बताया था, नहीं फिर बता दूं, अगर 0.3 है, 3 के ऊपर बार है ना, तो आप इसे लिखे थे बच्चा तीन बटा नौ। अगर जीरो पॉइंट छः है, छः के ऊपर बार है, तो हम इसे लिख सकते हैं छः बटा नौ। हाँ, अगर जीरो पॉइंट सात है, सात के ऊपर बार है, तो हम लिख सकते हैं सात बटा नौ। तो इसी क्रम में भैया हो जीरो पॉइंट नाइन था, नाइन के ऊपर बार था, तो इसे हम लिखे नौ बाई नौ, ये कट गया तो वन आ गया, इसमें कोई नया नहीं हुआ है। समझ गए ना, इसमें कोई सरप्राइज नहीं है, सब पुराना ही है। <clears throat> ये चीज़ आप याद रखना। हाँ एक चीज़ और समझ लो, अगर इसमें दो गिनती के ऊपर बार है तो भैया उधर डबल नाइन लिखोगे नीचे। ये ट्रिक है, जो कंपटीशन की परीक्षा देते हैं उनको ये सिखाई जाती है, ये ट्रिक है। समझ गए ना। जितने बच्चे जुड़े हैं सभी क्लास को लाइक करें। अगर यूट्यूब पे फ्री पढ़ना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, नहीं तो मैं पढ़ाऊंगा नहीं, याद रखना, ठीक है, क्योंकि रिक्वेस्ट करने से कुछ होता है नहीं। जितने भी आपके दोस्त हैं, सहेली सहेला हैं, जो भी हैं, सबको शेयर करो क्लास, सबको लेके आओ। यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री पढ़ाएंगे, आपकी साइंस की और इंग्लिश की क्लास भी हम बहुत जल्दी शुरू कर देंगे, सारा विषय पढ़ाया जाएगा कक्षा नौ के लिए। लेकिन तुम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जोड़ो, 200, 300, 400, 500, 1000 बच्चे, जितने बच्चे जुड़ेंगे उतनी बड़ी क्लास चलेगी। कई बार रिवाइज करवा देंगे। नाइन्थ कर मजबूत कर लिए ना, बोर्ड में हंड्रेड परसेंट टॉप करोगे कक्षा दस में, क्योंकि नींव कक्षा नौ से ही पड़ती है। और कक्षा नौ में जो लत्ताई कर लिए ना, कक्षा दस में फिर कुछ नहीं होंगे, गोबरे भरेंगे बस, समझ लो। इसलिए कक्षा नौ में अच्छे से पढ़ लो। पुष्पलता समझ में आ रहा है? मनोज सिंह, तो ये मिटा दो, अब हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो। कह रहा कि एक ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हों। ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार, मतलब आपको थ्री नंबर ऐसे लिखना है जिनके decimal expansion non terminating and non repeating हो। Non terminating and non repeating का बच्चा जो इंग्लिश है बड़ी खतरनाक है, पता है कैसे है इसकी English? Non terminating and non repeating की जो मतलब हिंदी है, हिंदी इसकी है अनवसानी अनावर्ती, ठीक है। तो समझो यहाँ पर जैसे कोई भी नंबर को अगर हम भाग देते हैं, उसमें से मैं तीनों लिख दे रहा हूँ, आप दिमाग लगा लो। एक अंडर रूट दो हो जाएगा, एक अंडर रूट तीन हो जाएगा, और एक और का हो जाएगा भाई, पाई का मान भी वैसे होता है। हाँ, इनका जो दशमलव प्रसार है आप करोगे तो वो तो शांत नहीं आएंगे। कुछ समझ पा रहे हो कि नहीं? अभी मैं शुरू नहीं करा हूँ पढ़ाने, अभी तो तुम हंड्रेड पूरा करोगे तब मैं शुरू करूंगा। अभी तो मैं आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ, ट्रेलर है अभी, ये मूवी तो बाकी ही है। चलो।
क्वेश्चन सभी पढ़ लिए, किताब लिए हो पहले ये बताओ। Good evening Arvind ji, good evening DP, good evening Smriti Vidyarthi, good evening mister Nikul भाई गुड इवनिंग, जयश्री सबको गुड इवनिंग, कुलविंदर कौर मुझे कुछ नहीं सुन रहा है क्या? बाकी सबको सुन रहा है? हाँ सबको सुन रहा है, तुम वीडियो चलाई नहीं ना इसलिए नहीं चल रहा है। तो सभी बच्चे जल्दी से फटाफट शेयर कर दो भाई, हंड्रेड पूरा करो, उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में हम लोग इसीलिए वेट करते हैं पाँच दस मिनट की, बच्चे आप लोग शेयर करते हो, बच्चे आते हैं, हंड्रेड प्लस हो जाते हैं तो फिर हम लोग पढ़ते हैं। हम्म चलो तब तक मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ जब तक बच्चे आए। ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार। थोड़ा सा इंतजार कर लो आप लोग, बच्चे आने दो पहले, दो मिनट इंतजार कर लो बस, और इंतजार ना करो, शेयर करो आप लोग, जिससे बच्चे जुड़े नहीं तो इंतजार करते रहोगे। आपके पास अगर एक दो तीन मोबाइल है ना तो सब में चला लो। जिनके दशमलव प्रसार, जिनके दशमलव उधर दिख रहा है, दिख रहा है तो काहे मौका छोड़े। दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हूँ, अनवसानी अनावर्ती हूँ। देखिए अब मुझे लगता है कि बच्चे आ गए हैं, अभी कुछ और बचे हैं। रिया पटेल, हाँ कमेंट आ रहा तुम्हारा, ठीक है। सुरजीत कुमार, सबका कमेंट आ रहा है। भैया सभी बच्चे अपने व्हाट्सएप स्टेटस में क्लास की लिंक को लगा दीजिए, जैसे तुम प्यार मोहब्बत वाले नगमे लगाते हो ना, वैसे इसको भी लगा दो, कुछ बच्चों को फायदा हो जाएगा, भला हो जाएगा किसी का। चलो Meenakshi Sahu good evening, Divyansh Rajput ji good evening. सभी फटाफट शेयर करो, तुरंत दबा के शेयर करो, हंड्रेड पूरा करो और स्टार्ट करो, स्टार्ट करो, नहीं करोगे नहीं एक लपोटा मारेंगे, जान लो। शेयर नहीं करते हो बस ये कहते हो स्टार्ट करो स्टार्ट करो, जैसे लग रहा है कोई हम मतलब बिजली की मशीन है कि बटन दबाए तो बस शुरू हो जाए। पहले हंड्रेड बच्चे तो पूरा करो ना। हाँ बस थोड़े से और बचे हैं, जो बच्चे नहीं शेयर किए हैं फटाफट शेयर कर दें, सेशन को लाइक कर दें, बस हम शुरू करें। हमें थोड़ा शौक लगी है कि हम खड़े होकर यहाँ भाषण दें। हाँ भाषण तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी देते हैं, पिछले सात साल से दे रहे हैं, हम थोड़ी भाषण देने वाले हैं।
चलो तो भाइयों और बहनों कह के हम नहीं बोलने वाले हैं, समझ रहे हो ना। जो बच्चे शेयर करने गए हैं वो आ ही रहे होंगे, जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या, मुझे पता है। शुभम कमेंट आ रहा बच्चा। रवि राज बोल रहे हैं एलसीडी पे पढ़ाओ अच्छा लगता है। बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता है ज़िंदगी में, आ, जो अच्छा लगता है ज़रूरी नहीं वो हमारे लिए अच्छा ही हो, हम्म, इसलिए जो अच्छा लगे उससे दूर रहो। हम इंतज़ार कर रहे हैं किसी के आने का कि हंड्रेड लाइव हो जाए तो शुरू करें। अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटाफट शेयर कर दो, हाँ फटाफट शेयर कर दो। हम्म? हम इंतज़ार कर रहे हैं किसी के आने का कि हंड्रेड लाइव हो जाए तो शुरू करें। बात करें तो हमको भी पता है, तुमको भी पता है, वन पॉइंट फोर वन फोर ऐसे समथिंग होता है डॉट डॉट, ये ख़त्म नहीं होता है। बोलो ख़त्म होता है क्या? ना तो ख़त्म होता है ना ये रिपीट होता है। मैंने बहुत पहले पढ़ाया, अगर तुमने पढ़ा होगा तो तुम्हें मालूम है, नहीं पढ़ा है तो भगवान जाने। ये छठवीं क्लास है, अगर आपने इसके पहले की पांच क्लास नहीं देखा है तो आप देखो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल सकती है, आप उस पांच क्लास को देख लेना। एक काम और भी कर सकते हो आप लोग, वो क्या है ना, चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है, उसमें भी पिछली पांच क्लासें हैं, उनको देख लेना। भाई तुम साइलेंट हो जाओ, नहीं तुमको तो हम फोड़ के बहा देंगे। तुमको नहीं मालूम हमारे बड़े नालायक लड़के हैं, वो हर समय फ़ोन करते हैं। चलो तो अगर हम अंडर रूट तीन की बात करें तो इसका क्या होता है, थ्री पॉइंट क्या होता है भाई, वन फोर वन समथिंग होता है ना, one four one something five nine ऐसे कुछ होता है ना। आप लोग कहोगे ये क्या है, कहाँ से आता है, कहाँ से आता है भैया? ये रिपीट नहीं होता ना तो ये ख़त्म होता है। ये ऐसी बीमारी है ना, बहुत बड़ी महामारी है, कोरोना की दादी है, ना तो रिपीट होगा ना ख़त्म होगा। पाई का मान आप सभी जानते हो, पाई का मान कितना बोलते हैं? अरे ये पाई का मान है दादा जो मैंने यहाँ रखा है, three point one four one five nine, ये पाई वाला ही है। इसका वाला देखो, अभी हम इसको आपको निकाल के दिखा देंगे। अभी कहोगे ये पता नहीं कहाँ से लिख दे रहे हैं, देख देख लिख रहे हैं, बिना देखे लिख रहे हैं, आप कंफ्यूज होगे ना। अभी मैं आपको इसको निकाल के दिखाऊंगा कैसे आता है, देखो ध्यान दो। ये वन पॉइंट सेवन समथिंग आता है। देखो भैया ये आता कैसे है, मैं बताऊं इसके बारे में क्या? हाँ समझो इधर साइड में बेटा पवन यादव पढ़ लो तो अच्छी बात है, हिमांशु वर्मा ठीक है, गुड इवनिंग। देखो समझो बच्चों, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि चार का वर्गमूल क्या होगा, तब तो तुम लपाक से बता दोगे कि गुरुजी दो ही होगा। हाँ, अगर मैं तुमसे पूछूं कि पच्चीस का वर्गमूल क्या होगा तो लल्लू लाल बता देंगे पांच होगा। लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया दुई का वर्गमूल कितना होगा, तो तुम लटक जाओगे जुरा नाम जैसे। हाँ, तो फिर तुम्हारे मुंह से आवाज़ नहीं निकलेगी, कहोगे ये दुई का क्या होगा, इसका तो होता ही नहीं है। होता है, इसका दशमलव में होगा, आप सीधा सीधा इसका नहीं निकाल पाओगे। तो इसकी लंबी विभाजन वाली जो है आ, वो क्या करेंगे हम, क्रिया करेंगे। देखो जो बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं इधर उधर का ना, उनको हम तुरंत अभी ब्लॉक करवा रहे हैं, फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बेटा, इसलिए अगर पढ़ने आए हो तो पढ़ लो। पवन कुमार पढ़ लो, हिंदी इंग्लिश सब में बता रहे हैं बच्चा, हाँ? पढ़ना है तो पढ़ लो, नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो। चलो समझो, तो देखो दो का जो हम यहाँ पे वर्गमूल निकालते हैं बच्चों, वो कैसे करते हैं, कुछ ऐसे करते हैं। यहाँ पे समझो हमें क्या करना है, दो का वर्गमूल निकालना है ना, हुँ? दो का क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। तो इसको कहाँ लिखेंगे भैया, यहाँ लिखेंगे ना, क्या है ये दो, दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालना है, हम्म दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालना है, इसको तो मैं फालतू कुल हर जगह फंसा दिया। आ, देखो चार अंक तक तो तीन अंक तक तो मैंने यहाँ लिखा है। मान लो इसको मैं और ज़्यादा अंक तक निकालना चाहता हूँ तो इसमें क्या करेंगे, बार बार जीरो जीरो करके इनके क्या करेंगे, जोड़े बनाते जाते हैं। आप यहाँ पे समझो, इनके जोड़े क्या करोगे आप, एक्सपेंड करते जाओगे। मैं आपको एक प्रकार से इसमें भाग विधि से वर्गमूल भी बता देता हूँ, आप ध्यान से देखो, ये ऐसा मंत्र है जिसमें सब कवर हो जाएगा। मतलब जो नंबर पूर्ण वर्ग है उनका तो आएगा ही, जो पूर्ण वर्ग नहीं है उनका भी आ जाएगा। समझो नंबर है दो, यहाँ पे दशमलव लगा के हमें जितने अंक तक निकालना है, देखो एक जोड़ा तो ये बन गया पहले, जैसे पांच अंक तक निकालना है तो हम जीरो जीरो के करे मिला के पांच जीरो जोड़ा बनाएंगे। ये देखो दो जोड़ा हो गया, तीन जोड़ा हो गया, चार जोड़ा हो गया, चलो पांच जोड़ा मैं पांच अंक तक निकालूंगा। आप देखोगे पांच अंक में भी ये खत्म नहीं होने वाला है। आ, मैं कैमरा आपका थोड़ा इधर मतलब साइड दिखा देता हूँ, थोड़ा ये काट रहा है हल्का सा जब भाई उधर, ये लो चलो आप समझो। तो बच्चों ये है भाग विधि से एक प्रकार से वर्गमूल। यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि अंडर रूट दो का मान जो तुम अभी तक रटे हो, नाइन टेंथ में यही बताया जाता है बेटा कि रूट दो का मान one point four one four होता है और तुम इसको रट लेते हो, है ना।
इसी को रट लेते हो ना कि यही होता है, लेकिन ये आता कैसे है, मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ। आप देखोगे कक्षा नौ में या दस में पेपर तक में दिया रहता है, अंडर रूट तीन का मान वन पॉइंट सेवन होता है, समथिंग होता है, वन पॉइंट फोर रूट दो का मान होता है, रूट पाँच का मान कुछ ऐसे दिया रहता है, लेकिन आता कैसे, कहाँ से निकलता है, पैदा कहाँ से होता है, मैं वो दिखा रहा हूँ तुम्हें। हम्म चलो अब इसमें कितनी बार जाएगा ये वन में, वन बार जाएगा। यहाँ पे ध्यान देना थोड़ा सा, यहाँ एक आपको कंसेप्ट सीखना है बच्चा कि अगर हम वन बार भाग ले जाएंगे तो हम यहाँ भी वन लिखेंगे, ऊपर भी वन लिखेंगे, ठीक है, ये इसकी खासियत है। लेकिन इसके नीचे भी वन लिखेंगे और ए पे एक लंबा सा लाइन खींचेंगे। हम्म खुश होना इतने में समझ में आ रहा ना बच्चा। देखो अब यहाँ पर भी क्या करेंगे, हम वन ही लिखेंगे, लेकिन वन यहाँ पे कहाँ से आया, ये इसका आपस में गुणा होता है, वन वन जा वन, यहाँ पे घटा लो बच्चा कितना आ गया वन, और ये जुड़ता है। लेकिन एक बात ध्यान रहे, इसको जोड़ने पे जो आएगा यहाँ चिपकाए कि नहीं लिखोगे सटा के, इससे थोड़ा दूर लिखोगे, मतलब इधर एक गिनती लिखने की जगह बची रहनी चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं सभी? देखो अब आगे चलो। तो बच्चों ये तो हो गया, अब हमें दशमलव के बाद वाला जोड़ा उतारना है, क्योंकि दो का भाग अब वन में जाएगा नहीं, तो हम उधर से दो जोड़ा उतारेंगे, अरे मतलब एक जोड़ा उतारेंगे, जीरो वाला ना बच्चा, ठीक है। अब ये है दो, ये है सौ। अब अगर हम तुमसे पूछें कि बच्चा दो से सौ में भाग कितनी बार जाएगा, अबे बताता क्यों नहीं, इतना देर से कमेंट किया जा रहा है, सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो लिख रहा है आर एक्स गेमिंग। बेटा तुम्हारी ज़िंदगी भी ना एक गेम बन जाएगी और तुमको लोग खेलेंगे इसे लुढ़का लुढ़का के, समझ रहे हो ना। या तो पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं कुछ नहीं मिलने वाला है, पढ़ लो। कोरोना बैच में वैसे पास हो गए हो, हाँ जहाँ जाओगे ठोकरें खाओगे लाइफ टाइम, इसलिए पढ़ लो पढ़ लो, हाँ फालतू कमेंट करने वाले पढ़ लो। चलो देखो एम जी के भाई, एम जी के बेटा तुमको तो हम तुरंत ब्लॉक कर देंगे, अभी निकल लो यहाँ से, भाग लो। चलो अब समझो कितनी बार जाएगा, मैंने पूछा कोई नालायक नहीं बताया, लगे हैं चैटिंग करने में लाइव के लिए, इसीलिए तो इनके चुन्ना काटता है ना, लाइव करो लाइव करो तो ये सेटिंग करें, बस इनकी ज़िंदगी उसी में है, उतने में ही ज़िंदगी है। नाइन्थ में है, कक्षा आठ में है, अभी कक्षा दस में, इनको सब मालूम है ज़िंदगी में असली मज़ा क्या है, पढ़ाई वढ़ाई से कोई मतलब नहीं, समझो इधर। तो बच्चा क्या किया मैंने, आ, दशमलव के बाद का एक जोड़ा यहाँ उतारा तो ऊपर क्या किया, दशमलव भी बढ़ाया, ठीक है, ऊपर दशमलव भी बढ़ाया, नीचे क्या किया, एक जोड़ा उतारा। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं पचास आएगा, वो तो ठीक है, जब सीधा सीधा भाग करते तो पचास आता। अब यहाँ देखो अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे बच्चा तो इक्कीस आएगा, ये भाग कुछ अलग तरह की है, ठीक है। अगर एक बार ले जाएंगे तो ऊपर भी एक लिखेंगे, यहाँ भी एक लिखेंगे, देखो समझो, यहाँ भी एक लिखेंगे और यहाँ भी एक लिखेंगे, और इसका ऐसे गुणा होता है, ये समझते चलो। तो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा इक्कीस आएगा। दो बार ले जाने का मतलब क्या है पता है? देखो बच्चा अगर दो बार ले जाएंगे तो ऐसे बनेगा, ये ऐसे ऐसे बनेगा। अगर तीन बार ले जाएंगे तो तीन बार ले जाने का मतलब ये ऐसे बनेगा। तो बच्चा जाएगा कितनी बार भैया? हाँ कितनी बार जाएगा? चार बार जाएगा लल्लू, समझ लो प्यार से। हम्म ये है भाग विधि से वर्गमूल। इसमें तुम्हें पढ़ा रहे हैं कि रूट दो का मान जो 1.414 रटे हो, ये तुम्हें मिलता कहाँ से, आता कहाँ से, मैं वो निकाल रहा हूँ, ठीक है, समझ लो। देखो तो इस तरह से अगर हम बात करें तो अनुभव के आधार पे आप कर लोगे बच्चा, ये फोर बार जाएगा। कितनी बार जाएगा? चार बार। मनोज, शिवम कुशवाहा, बहुत अच्छे भाई शिवम जी, वेरी गुड। चलिए तो कितनी बार जाएगा ये? चार बार जाएगा। तो बच्चों चार चौका सोलह, चार दूना आठ एक नौ, ये घटाने पर भी चार आएगा, ये इधर जुड़ जाएगा चार चार आठ। इधर थोड़ा दूर में लिखना याद रखना जोड़ के, ये नहीं कहीं सटा दो दीवार में, नहीं जगह रहने देना। चार चार आठ और ये दुई। तो बच्चा अगर ये चार बार गया तो ऊपर खोपड़िया पे भी चार लिखना है, क्योंकि वही तो आउटपुट निकल रहा है ना, वही तो काम का होगा ना हमारे बाद में। आगे समझो, देखो क्लास को पूरा देखो अगर गणित पढ़ना है तो बच्चा, जाना नहीं छोड़ के। हाँ यहाँ पे कोई नई दबेली दुल्हन नहीं आई क्या झांक लिए चल दिए, पढ़ रहे हो ना, पूरा क्लास देखो, मजा आएगा, समझ में आएगा। मान लो एक बार नहीं आया, मैं फिर बताऊंगा, आएगा, पढ़ना है तब। हाँ चलो, तो बच्चों यहाँ पे 28 हो गया, ये 4 हो गया। अभी तो ऊपर हमारे जीरो जीरो के कईयों जोड़े बचे हैं ना, हाँ कईयों बचे हैं ना। देखो ये एक जोड़ा मैंने उतार लिया था, दूसरा जोड़ा उतार लो ऊपर से, क्या करोगे, दूसरा जोड़ा उतार लो। तो बच्चा दूसरा जोड़ा मैंने क्या किया, यहाँ पे उतार लिया। अब आगे समझो, अब ये 28 हो गया ना। अब बताओ कितनी बार जाएगा इसमें भाग, कोई बताए नहीं वन। सत्यम कुमार बताओ भाई कितनी बार जाएगा? हाँ रेनू कितनी बार जाएगा बताओ। स्टडी मोटिवेशन, इसीलिए तो मैंने 15 सेकंड होल्ड किया है ना कि तुम लोग सेटिंग ना कर पाओ। 15 सेकंड में बीच में कई लोग के और कमेंट आ जाएंगे, तुम लोग का आएगा ही नहीं। चलो।
कितनी बार जाएगा? वन बार। ठीक है, देखो बच्चा अगर हम दो बार ले जाएं तो क्या होता, सोचो। अगर हम दो बार ले जाते तो ये दो ऐसे बनता, हाँ, दो दूना चार, दो अठे सोलह, दो दूना चार एक पाँच, पाँच सौ चौंसठ हो जाता। ये तो भैया बाप से बड़ा बेटवा हो जाता, ये अन्याय हो जाता, अनर्थ हो जाता, यानी दो बार नहीं जाएगा। यहाँ पर भाग अलग तरह की जाती है, अगर आप पढ़े हो तो समझोगे, ठीक है। तो बच्चा अगर तुम एक बार ले जाओगे यहाँ पर तभी दाल गलने वाली है, अगर दो बार ले गए ना तो दाल गलेगी नहीं, गड़बड़ा जाएगी। तो वन बार जाएगा ये तो दो सौ इक्यासी आएगा, ऊपर वन जाएगा। तो तुम्हें इतना तो समझ में आ गया कि वन पॉइंट फोर वन ये कैसे आता है इसमें ना। अब इसको घटा लो और बगल में जो जगह है वहां पे करें क्या? हम्म आ, देखो यार अब तो इसमें जगह ही नहीं है, थोड़ा मुझे जगह करनी पड़ेगी, सकेते में समधियान करना पड़ेगा। मैं नीचे दिखाऊंगा आज, चाहे तुम मेरा कुछ अलग ही चीज़ देख लो यहाँ पे जो सीक्रेट चीज़ें हैं, लेकिन मुझे दिखाना पड़ेगा ये सवाल आज। चलो देखो, हटा दिया। अब समझो, इनको घटाओ इनको जोड़ो, तो ये एक एक दो हो जाएगा, थोड़ा छोटा लिखूंगा आप समझना। ये आठ हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। बच्चा इनको घटा लो, कितना आएगा भैया? शंकर राज बताओ कितना आएगा? देखो इनको घटा लो, ये नौ आएगा, दस में से एक गया नौ, ये नौ, नौ में से आठ गया एक, ये इसमें सुधार गया था, ये हो गया उन्नीस, एक सौ उन्नीस आएगा ना। ये बहुत अच्छे भाई चिराग, वेरी गुड। तो बच्चा नीचे आपको थोड़ा कम दिख रहा होगा, मैं थोड़ा कैमरा नीचे करके इसको आपको पूरा क्लियर करवा दूंगा। आ, अब मुझे बताओ ये कितना बार जाएगा भैया? हाँ चल भाई नीचे तक देख लो तुम, चलो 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 चलो, सेटिंग कर दिया मैंने, नीचे तक देख लो तुम, चलो। अब देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझो, देखो भाई ये जो आपका वन वन नाइन आ गया ना, ये टू टू वन आया है। अब इसमें भाग तो सीधा सीधा जाएगा नहीं, तो हम एक काम करेंगे, वो क्या है, एक काम करेंगे, ऊपर का देखो आ, मैंने एक जोड़ा उतारा था यहाँ पे, एक यहाँ पे, दो जोड़ा मैंने उतार लिया है, दो जोड़ा मैंने उतार लिया है। तो जो जो मैंने उतार लिया उसको चिन्हित कर देंगे, ये मैंने उतार लिया, ये उतार लिया। अब हम ऊपर से तीसरा जोड़ा जीरो नीचे उतारेंगे, तीसरा जोड़ा नीचे उतारेंगे, तो ये जोड़ा मैंने क्या किया, नीचे उतार लिया। अच्छा अगर मैं ना उतारता वो जोड़ा तब क्या होता, ना उतारता तो क्या होता भैया, ना उतारता तो ये दो सौ बयासी जो है अगर वन टाइम ले जाता ना तो अट्ठाईस सौ इकतीस हो जाता। कितना हो जाता, अट्ठाईस सौ इकतीस, बहुत ज़्यादा हो जाता। अब कितनी बार जाएगा सोचो जरा, इसको थोड़ा पास में लिख लो, काहे इनके बीच में इतनी दूरी रहे। चलो।
कोई बताएगा? यूट्यूब व्यूअर्स चार बता रहे हैं, राहुल यादव चार बता रहे हैं, और कोई? हम्म एनीवन? ठीक है बच्चों, देखो चार बार जाएगा। अब मैं नहीं बताऊंगा क्यों जाएगा, क्योंकि मैं कई बार बता दिया, तुम सुन नहीं रहे हो। चार बार जाएगा तो ये चार चौक सोलह, छः हासिल है एक, चार दूना आठ एक नौ, चार आठ बत्तीस हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह, ये इतना हो जाएगा। घटा लो इसको। सौरभ बताओ, दस में से छः गया चार, नौ में से नौ गया जीरो, आठ में से दो गया छः, बस हो गया छः सौ चार आया। बच्चा इनको जोड़ लो, चार चार आठ, थोड़ा इधर जगह छोड़ के लिखेंगे, और ये दो, ये आठ और ये दो। इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं ना बच्चा? तो भैया जो मैं चार बार ले गया था, ये चार ऊपर भी तो लिखा जाएगा। देखो तुम्हें कुछ समझ वमझ में आ रहा कि नहीं? ये बेटा अंडर रूट दो का मान निकाल रहा हूं मैं, कैसे होता दशमलव में। ये इतनी जो यहाँ पे ओझाई हो रही ना, इसीलिए हो रही। हम्म जो तुम्हें याद करवाया जाता ना कि याद कर ले बेटा, याद कर ले, रूट दो का मान one point four one four होता है, याद कर ले। ऐसे किताबों में मिल जाता है ना, लेकिन वो आता कैसे है, इसी में से जन्म लेता है वो। याद कर लो यहाँ से, मतलब समझ लो। तो अब कितनी बार जाएगा भाई, और ले जाएं कि नहीं? दशमलव के बाद मैंने तीन अंक तक तो ले गए, लेकिन एक अंक हम और ले जाएंगे, इतिहास रचना है। चलो ऊपर से एक जोड़ा और उतार लो। अब बताओ ये कितनी बार जाएगा, कोई सोच के बताए मुझे, कितनी बार जाएगा भाई? राहुल पांडे, चलो बताओ कितनी बार जाएगा? विजय मिश्रा। अच्छा देखो ये कितना है, साठ हजार चार सौ, और ये कितना है, दो हजार आठ सौ अट्ठाईस। तो भैया ये दो हजार आठ सौ अट्ठाईस है, मतलब अट्ठाईस अट्ठाईस है। अगर हम वन बार ले जाएंगे तो अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यासी आएगा। एक बार ले जाने पर अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यासी आएगा ना। एक बार ले जाने का मतलब ऐसा ही स्ट्रक्चर बनेगा, लेकिन ये अट्ठाईस हजार के लगभग आएगा, वो साठ हजार है। तो फिर क्यों ना हम दो बार ट्राई करें? हाँ, क्यों ना दो बार ट्राई करें, क्योंकि वन टाइम में बहुत कम आ रहा है। तो दो बार अगर हम ले जाएंगे, देखो बच्चा, दो दूना ये चार, दो अठे सोलह हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, दो अठे सोलह हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच। देखो बच्चा, दो बार ले जाने पर ये छप्पन हजार पाँच सौ चौंसठ आ रहा है, मतलब सही सेटिंग हो रही है। तो ये दो बार जाएगा, तो दो बार जाएगा, छप्पन हजार पाँच सौ चौंसठ आएगा बच्चा। यहाँ पे तुम दो लिखोगे, यहाँ पे दो लिखोगे, नीचे अब बहुत ओवर हो रहा है ना। यहाँ से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा, फिर कुछ आएगा, मतलब ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। जैसे हम लोगों की पीढ़ियाँ चली आई ना, हाँ, कि भाई सरकारी नौकरी चाहिए बस।
जब अंग्रेज आए थे ना, उन्होंने देश को गुलाम बनाया, सबको नौकर बनाया, पूरे देश के लोगों को। लोगों के मन में आया कि नहीं नौकरी करनी चाहिए। अब लोगों के दिमाग में वही गुलामी बैठी है आज भी, सरकारी नौकरी चाहिए। लोग लड़की की शादी देखेंगे भाई सरकारी नौकरी वाला हो, चाहे वो गोबर भरता हो, मतलब किसी सरकारी ऑफिस में, लेकिन भले प्राइवेट में वो लाखों का काम करता हो, उससे नहीं मतलब। इस मानसिकता को बदलिए, चेंज करिए, कुछ भी करिए, सरकार को गाली मत दीजिए। हम्म, कहोगे मोदी भक्त हैं का? नहीं, हम विरोधी हैं, लेकिन अपना कुछ करिए, हमारा ये मानना है। समझ रहे हो ना? ये उत्तर हो गया आपका, ये क्या हो गया आपका उत्तर हो गया, क्योंकि ये आने वाला है, मतलब खत्म होने वाला है नहीं, ये खत्म होने वाला है नहीं, ये अभी ऐसे आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, कभी खत्म नहीं होगा। तो बच्चा इसके आगे एक थे और लिख लो, हमें मिल गया दो, तो ऐसे इसलिए इसको डांट डांट कर दिए थे। मतलब यहाँ पर तुम एक चीज देखो, क्या कोई गिनती बार बार रिपीट हो रही है? बोलो हाँ या नहीं। क्या कोई गिनती यहाँ पर बार बार रिपीट हो रही है? कोई नहीं दिख रही ना। मतलब देखो फोर आया है लेकिन बीच में वन आया है, फिर फोर आया, फिर टू आया, फिर कुछ और आएगा, फिर कुछ और आएगा, मतलब रिपीट नहीं हो रहा है। क्या इसमें कोई उम्मीद है कि कभी खत्म होकर जीरो हो जाएगा? नहीं, कभी नहीं होगा, क्योंकि ऊपर से तो हम जीरो बार बार उतार ही सकते हैं, नीचे कभी जीरो नहीं होगा। तो यहाँ से हमें ये सीख मिलती है, ये नंबर कैसे हैं जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हो, उसमें से ये नंबर अंडर रूट दो बहुत ही सही है, यानी जिसके कहते हैं non repeating and non terminating हो। समझ में आया ना बच्चा? तो आज मैंने तुम्हें बताया कि किस तरह से अंडर रूट दो का मान निकलता है। सबको समझ में आया? जल्दी से इस क्लास को तुरंत लाइक करो, फिर देर ना करो, ऐसे मजा नहीं आएगी। हाँ जल्दी करो भाई, तुरंत फटाफट लाइक करो जल्दी से। सभी साथी इस सेशन को तुरंत लाइक करिए, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें, बहुत जल्दी करिए। चलो वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। देखो सभी बच्चे जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। देखो जो तो सब्सक्राइब करें वो कमेंट कर रहे हैं, मुझे पता है, क्योंकि मैंने बंद कर रखा है। जो आते हैं फोकट में देख के चले जाते हैं, ना तो सब्सक्राइब करें ना लाइक करें, वो कमेंट नहीं कर पाएंगे। तो बच्चा आप भी सब्सक्राइब कर लो, आप भी कमेंट करो। शाहिद कुरैशी, ये कौन सा जानवर भेज रहे हो? समीक्षा कुमारी, आज देखें व्यू, चलो ठीक है। तो बच्चा इनको हम मिटाएंगे, अभी स्क्रीनशॉट ले लो फट से जल्दी से, आपके पास दस सेकंड का टाइम है, स्क्रीनशॉट निकाल लो, मैं इसको मिटाऊंगा। जल्दी करो, मैं इसको ला रहा हूँ आपके लिए भिगो के रेडी करके। चलो अब एक बात बताओ, क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे कि नहीं? अंडर रूट तीन का मान निकाल लोगे इस तरह से? सभी निकाल लोगे ना? फाइव का निकाल लोगे कि नहीं? सभी बोलो हाँ या नहीं, यस या नो, सभी बच्चे बोलो।
अरविंद निकाल लोगे ना? रवि राज, सुरेंद्र सिंह, शैलेश राज, नूब, ये नूब नाम है इनका, एन डबल यू, डबल यू नहीं है दादा, एन डबल ओ बी। नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता, हाँ ऐतिहासिक नाम। अब नूब लगा लिया, ऐसे ऐसे नाम भी आ रहे हैं नए नए ब्रांड के। कोई पंकज रखता है तो उसका भैया रंकज रख लेता है, मतलब इसका कोई मतलब भी ना रहे। बेटा नीचे ऊपर सब दिखाई दे रहा है, उसके नीचे कुछ था ही नहीं, जहां तक दिख रहा था वहीं तक था, जहां तक दिख रहा था वहीं तक था, उसके नीचे कुछ नहीं था। तो आप लोग अब मुझे पता है कि अंडर रूट तीन का भी इसी तरह से निकाल लोगे। तो बच्चों ये आपका जो क्वेश्चन है ना, एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर कौन सा था भाई, सतवां, सतवां खत्म होता है। देखो पांचवा कल मैंने बताया था, कुछ लोग कंफ्यूज थे तो मैं फिर से बताऊं क्या, सिर्फ भाग करना है बस, बहुत लंबा सा भाग जाता है, कर लोगे ना सभी? कल मैंने लगाया था, इसमें जगह नहीं है, बोर्ड थोड़ा छोटा पड़ जाता है, फिर आप लोग कहोगे फिर गलत होने लगता है। ये इतना था, आ, कितना था, एक बटा सत्रह ना भाई। देखो यहाँ पे ज़्यादा स्पेस तो है नहीं, और ये बहुत लंबी भाग जाती है, सोलह सत्रह गिनती में जाती है, ये सोलह सत्रह गिनती में जाती है तो बहुत बड़ा हो जाता है, बोर्ड में आता नहीं है। कर लोगे ना इसको, भाग करना है, भाग करके लिख देना, सोलह अंक तक जाएगा बस, सोलह सत्रह अंक तक जाएगा। बबुअन उज्जवल बनवारी आर्ट, मैंने आपका चैनल आज ही ज्वाइन किया है, पहले की क्लास देखने के बाद लाइव क्लास देख पाऊंगा? हाँ बबुआन जी बिल्कुल देख पाओगे बच्चा। क्या नाम है तुम्हारा? आर्ट, अजीब टाइप का नाम है भाई, जाओ चलो ठीक है। बनवारी चैनल की प्लेलिस्ट में है, जो पहले पांच क्लास हुई उसे देख लेना। तो इसको मैं छोटा करता हूँ, ऊपर करता हूँ, उसके बाद फिर आगे बात करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। आज आपका 1.3 खत्म हो जाएगा, एक्सरसाइज 1.3 एंडिंग होने वाला भैया। हाँ बच्चा चलो, सभी बच्चे कॉपी किताब लिए हो कि नहीं? देखो यार किताब लेके पढ़ा करो, खाली हाथ तमाशा नहीं देखा करो। चलो तो अब कौन सा बताएं, आ, सात नंबर हो गया, आठ नंबर कर लोगे कि नहीं? हाँ कौन सा नंबर कराऊं क्वेश्चन? एक्सरसाइज 1.3, एक्सरसाइज 1.3 कौन सा नंबर कराऊं बताओ?
सात नंबर हो गया, आठ कर लोगे। देखो यार क्वेश्चन मिटाना पड़ता है यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, तो थोड़ा टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि ऑफलाइन क्लासें पढ़ रहे हो लाइव, इसमें जो मज़ा है ना वो ऐसे मज़ा कहाँ है। देखो बच्चा आठवां में कह रहा है कि परिमेय संख्याओं पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच की तीन अलग अलग परिमेय संख्याएं लिखिए। अलग अलग तीन परिमेय संख्याएं पूछ रहा है, किसके किसके? देखो क्वेश्चन देखो यहाँ पे समझो, क्वेश्चन समझो भैया। क्वेश्चन नंबर आठवां, पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह, पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह, इनके बीच की तीन परिमेय संख्याएं पूछ रहा है, अलग अलग तीन परिमेय संख्याएं। तो बच्चा जो पाँच बटा सात है इसको तुम भाग करो पहले, मुझे बताओ कितना आएगा। श्याम सुंदर सिंह भाग करके देखो बच्चा, तो इसको भाग करोगे तो इतना लगभग आएगा जो कि बार बार रिपीट होगा। अब भाग करके देखो पाँच में सात से, अब तुम भाग करना जानते हो, अब इतने बड़े लल्लू लाल नहीं हो कि मैं तुमको ये भी बताऊँ। हाँ, पाँच में सात का भाग कैसे करते हैं तुम करके देख लो, इतना लगभग आएगा ना। रिया पटेल आ रहा समझ में? अरुण मिश्रा, चलो फटाफट लिखे जाओ भाई। देखो क्वालिटी बिल्कुल एचडी में दिख रहा है ना। चलो, और ये जो छोटके लल्लू हैं ये कितना आएंगे भैया? जीरो पॉइंट आठ वन लगभग आएंगे। इनके ऊपर बार, सबके चुरकी में बार जम गया है, बड़े हो गए सब। हम्म, कह रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई तीन परिमेय संख्याएं लिखिए। कितना लिखना है? तीन परिमेय संख्या लिखना है। तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहाँ पर ध्यान से, वो क्या है देखो, तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर छोड़ दें किनारे वाले, तो ये हमें मिलता है जीरो पॉइंट सेवन वन। बोलो मिलता है कि नहीं? हाँ, जीरो पॉइंट सेवन वन मिलता है ना। और सेवन वन के बाद क्या है? फोर है, टू है, एट है, फाइव है। मान लो कि हम इसे पूरा नहीं लिखते हैं, आ, ये क्या है? एट वन से है ना। अगर वैसे देखें तो इकहत्तर पैसा है, ये इक्यासी पैसा है, मोटा मोटा। तो भैया हो अगर हम इसके नीचे बात करें तो जीरो पॉइंट सेवन वन के बाद टू भी तो होगा, हाँ, फोर टू डॉट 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 जो भी, फिर zero point seven three four two dot dot dot, zero point seven four four two dot dot dot, और ऐसे करके जब ये आगे बढ़ता जाएगा, एक एक बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, तो बच्चा नीचे जब बढ़ोगे, हाँ नीचे बढ़ते आओगे तो एक समय आएगा जब जीरो पॉइंट एट वन और ये four two dot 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 आएगा कि नहीं? सभी बोलो आएगा कि नहीं? बोलो यस। दुर्गा, टिकम, खतिक, भाई तुम्हारा नाम बड़ा कठिन है, मैं नहीं ले सकता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। आएगा ना? तो क्या कह रहा था, इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में तीन अलग अलग परिमेय संख्याएं लिखिए। तीन अलग अलग, सॉरी परिमेय नहीं, अपरिमेय संख्याएं लिखिए। इरेशनल नंबर, रेशनल होता तो हम आराम से कर लेते। हाँ तो बच्चा तीन अलग अलग इरेशनल नंबर तुम इसको लिख दो, तीनों ये लो हो गया। चलो ये तीन अलग अलग इरेशनल नंबर हो गया, समझ गए ना। एक चीज और भी यहाँ पे याद रखना कि किन्हीं भी दो रेशनल नंबर के बीच में अनंत इरेशनल नंबर होते हैं। सही है क्या? नहीं, मैं इसकी कोई गारंटी नहीं लेता हूँ। किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, इसकी गारंटी है। यानी दो रेशनल नंबर के बीच में इनफाइनाइट रेशनल नंबर होते हैं। कितने होते हैं? इनफाइनाइट होते हैं, अनंत होते हैं। सबको समझ में आ रहा है ना? हिमांशु जी आ रहा समझ में? राजेश, राजू, इरफान, साकेत, मनोज, सबको समझ में आ रहा ना बच्चा? आ रहा ना बाबू? चलो लिख लो। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर आठवां हो गया। एक्सरसाइज 1.3 क्वेश्चन नंबर 9 देखो। एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 9
देखो, जो सिर्फ कमेंट के पीछे पड़े हैं बच्चा, हम कमेंट नहीं पढ़ेंगे, इस बात को तुम अपने दिमाग में बसा लो।
क्योंकि अगर तुम्हें पढ़ना है तो कमेंट से कोई मतलब नहीं होना चाहिए, नहीं पढ़ना है तो जाओ भाड़ में। हाँ समझ गए ना भाई? मोटा मोटा हमारा यही जवाब है। अगर पढ़ना है तो कॉपी किताब लेकर के शाम को 7 बजे हमारे साथ लाइव जुड़ो। सबसे पहले क्लास को लाइक करो और दोस्तों में शेयर करो। आपके घर में जितना मोबाइल फ़ोन है, कंप्यूटर, लैपटॉप, जिसमें जिसमें भी चल सकता है, सब में वीडियो को चला दो और चला करके आवाज़ धीमा कर दो सब में, और एक में जिसमें तुम पढ़ सको उसमें बैठ के पढ़ने लगो। ये काम करो तो हम बिल्कुल फ्री में पढ़ाएंगे, घर बैठे पढ़ पाओगे। 9 नंबर क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 9। किताब लिए हो ना सभी? अच्छा एक नया कमेंट करके बताओ, जो बच्चे किताब लिए हैं वो पी लिख के कमेंट करें। पी मतलब प्रेजेंट बुक, हाँ? और जो नहीं लिए ना वो ए। जो जो बुक लिए हैं पी लिखे, पी फॉर पैरट, जो नहीं लिए ए फॉर एप्पल। कितने लोग बुक लिए हो मैं हर दिन पूछता हूँ। हमारी कोशिश है तुम हर एक कोई किताब लेके आओ, डेली किताब लेके आओ, बिना किताब के नहीं देखो। क्वेश्चन नंबर 9, जिनकी किताब नहीं है वही से चाटा कट्टा इसे देखेंगे, उनको कुछ समझ में नहीं आएगा। जिनके पास किताब है उन्हें तो समझ में आ रहा होगा।
इसका मतलब मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो। अनुराधा ठीक है, कमेंट आ रहा है। कृष्णा, मिस लवर, अर्पित यादव, अनूप मिश्रा, पुष्पा, राहुल, सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे, इतने सुंदर बच्चे हमारे हैं ना, इतने अच्छे ना कि पढ़े भले ना लेकिन चैटिंग जरूर करेंगे ये। चलो तो नाइन नंबर क्वेश्चन में कह रहा बच्चों, बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं में से कौन-कौन संख्याएं सदैव परिमेय और कौन-कौन संख्याएं अपरिमेय हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ो, एक्सरसाइज 1.3, एक्सरसाइज 1.3, कक्षा 9 के एनसीईआरटी गणित, क्वेश्चन नंबर 9 एक बार फिर से पढ़ो। कह रहा बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन-कौन संख्याएं परिमेय मीन्स रेशनल हैं और कौन-कौन संख्याएं इरेशनल हैं। पहला ऑप्शन है बच्चा, इसको तुम सभी बताओगे, जो ना बताएगा उसको पटक पटक मारेंगे आज, इतना जान लो, क्योंकि तुम लोगों को मैं इतना पढ़ाया हूं ना, इतना अगर किसी बरधा को पढ़ाता, बैल बुद्धि को, तो वो भी गणित सीख जाता। हाँ चलो बताओ, अंडर रूट थ्री ये रेशनल है कि इरेशनल है? जो जो कह रहे हैं रेशनल है वो आर लिख के कमेंट करें, हाँ, और जो जो कह रहे हैं कि ये इरेशनल है वो आई लिखें। चलो जल्दी बताओ। P I P F F, भैया बाबू नंबर चल रहा है ना स्क्रीन पे, नोट कर लो, संपर्क कर लेना, बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो। देखो बच्चा, ये अंडर रूट ट्वेंटी थ्री है ना, ये ट्वेंटी थ्री बड़ा खतरनाक नंबर है, आ, इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है। ये क्या है, एक प्राइम नंबर है ना, एक अभाज्य संख्या है, इसका कोई भी मतलब अपना और एक वन है जो सार्वजनिक प्रधान है, बाकी इन दोनों को छोड़ के इसकी किसी से सेटिंग नहीं होती है। मतलब किसी से इसका क्या है, मतलब इसका कोई और गुणनखंड नहीं है, ऐसा मानो गणित की भाषा में। अब मैं सेटिंग का मतलब वो बता रहा हूँ, यानी जिसकी मित्रता नहीं होती किसी से, अब तुम उसका मतलब कुछ और नहीं समझना। यानी इसके जो फैक्टर होंगे वन होंगे और ट्वेंटी थ्री होंगे, तो वो संख्याएं जिनके खुद और वन के सिवा कोई दूसरे फैक्टर ना हो, वो क्या होती हैं, अभाज्य संख्याएं होती ना बच्चा, अभाज्य होती हैं। तो ये क्या है, इरेशनल नंबर है। क्या है बच्चा ये ये इरेशनल नंबर है, ये अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय नहीं है, ठीक है। तो लिखोगे क्या, ये अपरिमेय है, अपरिमेय। जल्दी जल्दी करो, अभी सब्जी लाने भी जाना है, हाँ अभी सब्जी लाने जाना है, खाना भी बनवाना है, अभी लोग बनाएंगे तो उन लोग को लाके कुछ चीज़ देना पड़ेगा, तभी तो मिलेगा खाने वाने को, नहीं तो कुछ नहीं मिलने वाला है। चलो जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। अगला अगला बताओ, अंडर रूट दो सौ पच्चीस, ये रेफनल है कि इरेफनल है? बच्चा तुमको मैं बहुत बार पढ़ाया हूं बाबू कि वर्ग याद कर लो, घन याद कर लो। जैसे दो का वर्ग चार होता है, तीन का वर्ग नौ होता है, पांच का वर्ग पच्चीस होता है, छह का छत्तीस होता है, नौ का इक्यासी होता है, वैसे दो सौ पच्चीस किसी का वर्ग होता है। बताओ किसका वर्ग है? बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। अनमोल, संकेत कुमार, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे। तो 225 किसका वर्ग है भाई? 225 किसका वर्ग है? देखो कोई बता रहा है, फटाफट बताओ, तुरंत बताओ, देर ना करो। पंद्रह का है ना, पंद्रह पंद्रह में दो सौ पच्चीस, हाँ तो लल्लू लाल अगर पंद्रह का है तो पंद्रह तो रेफनल नंबर है, क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जो कि इक्वल है पी अपान क्यू के, इक्वल क्या है ये? ये परमीय है। क्या है ये? परमीय है। दोनों पच्चीस बता रहा है। अरे गधे, अगर ये पंद्रह का होगा तो पंद्रह का पंद्रह में गुणा करने पे आ जाएगा ना। चलो देखो, पंद्रह पच्चे, अब कह दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ वो नहीं आता है, पहाड़ वो नहीं आता ना तो तुम्हें मैं क्या बताऊं, पहाड़ा तो याद कर लो। पंद्रह पच्चे पचहत्तर हासिल आया सात, और पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह सात, पंद्रह पाँच बीस, दो बाईस, दो सौ पच्चीस। कितने का है? पंद्रह का है ना। कितने का है? पंद्रह का है। तो बच्चों इस तरह से अगर ये पंद्रह आ गया इसका वर्गमूल तो ये क्या है? परिमेय है, रेफनल है। लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरुजी एक है तो तू पंद्रह निकाल दिया, ठीक है काहे नहीं निकाला, ऐसे का दुश्मनी रही। बचवा देखो इसका दशमलव में आता जो भी आता, पांच से कम आता और चार से ज्यादा आता, मतलब इसका जो आता चार दशमलव समथिंग आता दशमलव में, हाँ उसका कोई भी वर्गमूल पूर्ण संख्या नहीं मिलती, समझ रहे हो ना। रवि किशन बेटा झूठ कौन बोल रहा है? तुम पढ़ाई करने नहीं आए हो, तुम तो अपनी जिंदगी से झूठ बोल रहे हो, हाँ? दूसरे की तो बात छोड़ दो। चलो बच्चा अगला बताओ, जीरो पॉइंट तीन सात नौ छः ये रेफनल है कि इरेफनल है? बताओ। कुक विथ मीना, एंजल, सभी बताओ। छोटा भाई छोटा बताओ ना, चल बता भाई छोटा बता, चल जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी बता, ये रेफनल है कि इरेफनल है? देखो अगर आप लोग कोशिश करोगे तो मैथमेटिक्स बहुत आसान है। जो बच्चे गणित में कमजोर हैं वो PVR study app download करके जीरो लेवल से पढ़ सकते हैं, उनका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और जो कमजोर नहीं है, थोड़ा ताकतवर हैं, ताकतवर मतलब ये नहीं कि तुम मोटे हट्टे तगड़े हो तो तुमको मैथ आएगी, अरे भाई जो पढ़ेगा दिमाग का प्रयोग करेगा उसको आएगी।
शाम को सात बजे लाइव चलता है कक्षा नौ का, शाम को सात से रात आठ बजे, और कभी कभी अलग टाइम पे भी तुम इसे देख सकते हो, वो तुम्हारा सौभाग्य होगा जब अलग टाइम पे देखोगे। देखो ये क्या है, रेशनल है कि इरेशनल है? अ, बच्चा यहाँ पे तुम्हें एक चीज देखना है कि लास्ट में तुम्हें क्या देखना है, लास्ट में ये ऐसे नहीं होना चाहिए, zero point three seven nine six dot dot नहीं होना चाहिए। अगर डॉट डॉट है इसका मतलब ये खत्म नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा ये। लेकिन इसका देखो लिमिट है, इसके आगे कुछ नहीं है। तो भैया इसके आगे कुछ नहीं है बच्चा, बच्चा तो ये इतना ना हो जाएगा, हाँ एक दो तीन चार, भाई चार ठीक है, हम्म तो चार अंक पे दशमलव लगा तो नीचे बाद चार ठी जीरो बढ़ाओगे ना, क्यों, समझ में आया ना? तो ये क्या है, एक रेशनल नंबर है, ये परिमेय संख्या है बोलोगे, क्या है ये, परिमेय है। लेकिन इसमें का जो अगला है वो अपरिमेय है, चौथा और पांचवा दोनों अपरिमेय है। अगर इसके आगे डॉट डॉट लगे तो क्या होगा, तो वो अपरिमेय होगा, ठीक है। बेटा कुशवाहा तुम पढ़ लो तो अच्छी बात है, नहीं तुम्हारे नाम जैसा है ना वैसे तुम्हारा कर्म भी हो जाएगा, फिर क्या करोगे आगे। तो बच्चों बताना है कि ये रेशनल नंबर है या नहीं है। आप जरा सोचो, रेशनल नंबर कहता है कि वो नंबर जो पी अपान क्यू के फॉर्म का होता है वो रेशनल नंबर होता है। तो भैया इसमें तो अंडर रूट लगा है, और हमने जब रेशनल नंबर इसका इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो आपको बताया था कि वो नंबर पी अपान क्यू के रूप का होगी जो वही रेशनल नंबर होगी। ऐसा नहीं कि अगर किसी में अंडर रूट लगा है तो वो रेशनल नहीं होगी बच्चा, वो भी रेशनल नंबर होगी, रूट लगा है तब भी, लेकिन उसका वर्गमूल अगर पूरा पूरा निकल जाए तब, नहीं तो नहीं होगी। तो बच्चों इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं, इसलिए ये क्या है, इरेशनल है। आप इसे कह सकते हो हिंदी में अपरिमेय संख्या। क्या कहोगे, अपरिमेय संख्या। इसमें कुछ बताना नहीं है क्योंकि कंसेप्ट तो मैं बताया ही हूँ कि अपरिमेय कैसा होता है, परिमेय कैसे होता है, तुम्हें सब कुछ मालूम है। अब अगर पीछे की छः क्लास जो हो चुकी है नहीं देखे हो तो देखो प्लेलिस्ट बनी है, आप प्लेलिस्ट में जा करके उसको देख लेना, ठीक है, या फिर चैनल पे जाओ, वीडियो में मिल जाएगा, दो दिन पहले हुआ था। चलो अगला इसका जो पार्ट है बच्चों, नेक्स्ट पार्ट, वो बहुत ही ध्यान से देखना, समझो क्या है बच्चों। इसका जो सेकंड पार्ट है भैया, वो कुछ ऐसा है, थ्री प्लस अंडर रूट।
ट्वेंटी थ्री, क्या है? ट्वेंटी थ्री और माइनस का अंडर रूट ट्वेंटी थ्री, ये इतना है। और इसको क्या करने को बोल रहा है वो भी समझो तुम, ये ये इतना है और माइनस का अंडर रूट ट्वेंटी थ्री। इसमें देखो जब कोष्टक खुलेगा तो ये कट जाएगा या घट जाएगा, जो भी तुम समझो, फाइनल में तीन आएगा ना, तो ये परिमेय संख्या आएगा। क्या आएगा बच्चों? ये परिमेय संख्या आएगा। अगर ऊपर हम देखें तो ये तो अपरिमेय था, ऊपर क्वेश्चन जो दिख रहा था वो तो इरेशनल नंबर के रूप में दिख रहा था, लेकिन अगर उसे सिंप्लीफाई किया जा सकता है तो वो हम करते हैं तब डिसाइड करते हैं कि ये परिमेय है या नहीं है। प्रीति विश्वकर्मा आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है, आपका कमेंट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चिराग पटीदार, ठीक है, आपका कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छे बच्चे, very good very good very good, ठीक है। चलो भाई, चलो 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 चलो, आ, थोड़ा सा रुक जाओ। देखो ये कॉल भी करते रहते हैं इसी में, अभी अभी कुछ बच्चे ज्वाइन भी कर रहे हैं, एप्लीकेशन वाली क्लास वो भी डंडा कर रहे हैं इसी में। हिमांशु वर्मा, रविराज, बिट्टू कुमार, चलो ठीक है। तो ये क्या हो गया, परिमेय अपरिमेय दो हो गए। अब इसका बच्चों जो तीसरा पार्ट है वो क्या कहता है वो भी देख लो यहीं पर। इसमें का थर्ड पार्ट है, आ, इसको तुम बताओगे सभी। चलो ये बहुत आसान है, ये ये रेशनल है या इरेशनल है सभी बच्चे बताओ जल्दी से, एक सुर में हर कोई बताएगा। अगर रेशनल है तो आई लिख दो, नहीं आर लिखो बच्चा, आर मीन्स रेशनल। अगर इरेशनल है मतलब अपरिमेय है तो आई लिखो। बताओ आर होगा कि आई होगा? दुर्गेश चाहार, मनु राजपूत, समीक्षा, विजय शंकर, प्रियंका, मोहित मिश्रा, सुमित, प्रांजल, अंशिका, आजाद अली, मिस्टर परफेक्ट, वाह भाई नाम तो बड़ा सुंदर है तुम्हारा। रुचि, देखो सब आर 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 बोल रहे हैं यार यार यार, मतलब सही बोल रहे हो तुम लोग। हाँ ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, very good very good very good, एकदम धुआं धुआं कर दे रहे हो तुम लोग। टॉप करने से तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा, कोई तूफान नहीं रोक सकता है। चलो ये ऐसे दिखने में तो इसका थोबड़ा जो है इरेशनल दिख रहा है, लेकिन अभी इसको हम कांटे छांटेंगे ना, सफाई करेंगे खूंद खूंद के ना, तो ये रेशनल बन जाएगा। वैसे जैसे कोई आदमी चोर है और एक बार वो चोरी किया और उसके बाद उसकी अच्छे से सेवा हुई, खुदाई हुई, तो वो सुधर जाए, तो उसको क्या बोलेंगे? बदलाव हो गया ना उसमें। तो वैसे इसमें क्या है, अभी ये क्या है, इरेशनल है, लेकिन इसकी हम खुदाई तोड़ाई करेंगे तो ये दोनों कट मर जाएंगे आपस में, दो बचेगा जो कि क्या है, रेशनल नंबर है।
समझ रहे हो ना? ये जैसे है ये रेशनल नहीं है बच्चा, ये तो इरेशनल है, लेकिन ये जब हल होगा, ये कंप्लीट सिंप्लीफाई होगा तो टू आएगा, और जो टू है वो क्या है, वो रेशनल नंबर है। मजा आ रही ना? देखो सोना नहीं कोई, सोओगे ना तो मार भी पड़ती है, बहुत मार पड़ती है, जान लो। इसलिए थोड़ा थोड़ा हंसाते भी रहते हैं कि सो नहीं, नहीं तो पता है जब स्कूल में पढ़ाते थे ना, आगे पढ़ाते थे ना, पीछे बच्चे आराम से बहुत मस्त सो जाते थे, जिनको नहीं पढ़ना रहता था उनको फिर बहुत लतियाते थे, समझ रहे हो? तो इसलिए सोना नहीं है। राज त्रिवेदी बच्चा क्लास का टाइम है कब जानते हो? अरे अभी जब चल रही है, मतलब शाम को सात से रात के आठ के बीच में, शाम को सात से रात के आठ के बीच में क्लास का टाइम है। तो ये आपका हो गया, आप समझ गए। अभी इसमें कोई और भी बचा है क्या? बताओ जल्दी से फटाफट, तीन पार्ट तो हो गया। अच्छा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों की किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा है? अगर आपकी किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा है तो आप डबल ए लिख के कमेंट करो, ए फॉर एप्पल दो बार ए ए लिख के कमेंट करो, डबल ए के साथ में। मिल रहा है क्या किताब? किताब में मिल रहा है ना क्वेश्चन? देखो बच्चा, बहुत से बच्चों का क्वेश्चन होता है मेरी किताब में नहीं मिल रहा गुरुजी मुझे ये फलानी प्रकाशन पढ़ा दो, धमाका पढ़ा दो। बच्चा सिलेबस पढ़ लो, नियम जान लो, तुम किसी भी किताब से पढ़ोगे सब आएगा। अब भैया रेशनल इरेशनल कोई दूसरी किताब में कोई दूसरा नियम नहीं है, नियम सब में वही है। तुम सिर्फ नियम सीखो, संख्या के पीछे ना पढ़ो, समझ रहे हो ना? जैसे तुमको दिया जाए एक आम, हाँ, अब तुम आम खा लो, अब उसके बाद फिर तुम्हें आम का स्वाद पता हो गया ना, मालूम हो गया ना, आम का तुम देख के जान भी गए कैसे होता है, कितना बड़ा होता है, क्या साइज होती है, उसमें क्या मिलता है। उसके बाद तुम्हें चाहे जो आम दिया जाए, लंगड़ा, चौसा, दशहरी, पीला, खर्रा, करसा भी, तुम जान जाओगे आम ही है ना, समझ रहे हो ना? तो वैसे तुम केवल समझ जाओ बस, एक एक बार समझ जाओ, उसके बाद फिर किसी भी तरह का क्वेश्चन आएगा सब कर लोगे। तो किताब के पीछे मत पड़ो, हमारा तो किताब में नहीं है, ये क्वेश्चन में तो कुछ और है, वो में तो कुछ और है, सही होता है तो, तो फिर गड़बड़ है। चलो आगे बढ़े, अब समझ गए ना हम जो बोलना चाहते थे। चलो बच्चा, तो ये बताओ इसका जो चौथा पार्ट है वन अपान अंडर रूट दो, ये रेशनल है कि इरेशनल है? हाँ, ये रेशनल है कि इरेशनल है? बच्चा मैंने तुम्हें बताया था कि जो नंबर पी अपान क्यू के फॉर्म का होता है वो क्या होता है, रेशनल होता है। आप कहोगे गुरुजी ये पी अपान क्यू का फॉर्म कौन सी नई कहानी है? देखो ये मैं बहुत अच्छे से बताया हूं, अगर तुम पढ़े हो तब। ये जो नंबर दिया है ना, ये क्या है, इसको तुम्हें बताना है। अगर मैं इसके नीचे एक और लिख दूं ये भी।
इसको भी तुम्हें बताना है। देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझो बच्चा, अगर इसको तुम सोल्यूशन करो, आगे हल करो, कुछ भी करो, तो इसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला है, क्योंकि ये क्या है, हिकना है। हिकना जानते हो, जिसे बेशरम बोलते हैं, गांव में सुने हो कि नहीं? जो कोई बहुत गंदा काम करता हो, गलत काम करता हो, उसे बार बार रोका जाए, बार बार समझाया जाए, तो घर वाले कहते हैं ये बेशरम है, हिकना है। हाँ, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, चाहे जो करो। तो वैसे ये क्या है, ये हिकना है भैया, इसको कुछ भी करो ये उतना ही आएगा। इसका वर्गमूल करोगे, घन जो भी चिन्ह लगा है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये फाइनल में उतना ही आएगा। तो ये does not equal P upon Q, ये सुधरने वाला नहीं है, कहता कि हम नहीं सुधरेंगे। और ये ये कहता नहीं है, बहुत सीधा साधा है, सुंदर सा, हमारा जब वर्गमूल करोगे तो हम दो हो जाएंगे। इस तरह से ये सुधर जाता है तो ये पी अपान क्यू के बराबर हो जाता है। तो इसलिए क्या है, ये परमीय संख्या है, ये रेशनल नंबर है बच्चा, लेकिन ये इरेशनल नंबर है क्योंकि ये नहीं सुधर रहा है। सुधरने का मतलब यहाँ पर उसका वर्गमूल नहीं होगा दो का, मतलब होगा तो है लेकिन वो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, दशमलव में आएगी, इसलिए वो क्या है, रेशनल नंबर नहीं है। समझ रहे हो? दूसरे शब्दों में बात करें, आप लोगों ने देखा होगा जब होली आता है तो लोग बच्चे मुखौटा लगा लगा के रंग खेलते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का मुखौटा देखे हो ना, रैली वैली में लोग लगा लेते हैं, तो वो मोदी थोड़ी हो जाते हैं ना, उनके अंदर उनके गुण पर गुण होते हैं, बस वो ऊपर से चेहरा लगा लेते हैं। उनके दो थप्पड़ मारो, जब मुखौटा निकालेंगे दिखेंगे अरे ये तो फलानवा है भाई, समझ रहे हो ना। तो बस वैसे ये क्या है, ये भी एक प्रकार से क्या है, इनके ऊपर टोपी लगी है, ये अंडर रूट मतलब क्या है, टोपी है, मुखौटा लगा है। इनका मुखौटा निकालोगे तो क्या आएगा, ये दो आएगा। लेकिन भैया इनका मुखौटा ना वेल्डिंग करा लिया गया लोहे का, वो निकलने वाला है ही नहीं, वो निकलेगा ही नहीं, तो क्या होगा, वो वही रहेगा। समझ गए ना? देखो कुल मिला के आप यहाँ से मतलब समझो, अगर समझ जाओगे ना एक बार बच्चा, एक बार तुम समझ गए ना, उसके बाद फिर तुम्हें कोई रोक नहीं सकता। चलो ये हो गया। एक ठी और बचा है, बड़ा ही खतरनाक है, एम एक ठी है दुई पाई। सभी बच्चे ये बताओ ये क्या है, ये परमीय है कि अपरमीय है? हाँ मिस्टर विनीत सिंह, पढ़ाई कर लो बच्चा, हाँ पढ़ाई कर लो, तुम्हारा शादी ब्याह भी हो जाएगा। अभी यहाँ पे कोई टेंशन ना लो तुम पहले से ही। चलो भाई तो पहले से ही बदनाम है, और उसके साथ में एक और जुड़ा है। तुम्हें मालूम है, अगर कोई लड़का एक बहुत ही गंदा टाइप का हो, बर्बाद टाइप का हो, और एक बहुत ही सुंदर आ जाए, मतलब अच्छा सीधा साधा, तो तुम्हें पता है कि जो सीधा साधा है वो सुधरेगा, मतलब उसको सुधार लेगा, ऐसा बहुत कम चांस है। जो बिगड़ा हुआ है ना, वो जो सुधरा हुआ है उसको भी बिगाड़ देगा, लेकिन बिगड़ा हुआ सुधरना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तो उसी तरह से यहाँ पर है, देखो इसमें दो लोग हैं, एक तो रेफनल है जो कि सीधा साधा है बच्चा, बहुत अच्छा सुंदर सा है, और एक इरेफनल है जो बहुत बिगड़ा टाइप का तुम्हारे जैसे। तो इन दोनों का क्या है, इसमें गुणा है, ये दोनों आपस में मिले हुए हैं, तो फाइनल में जो बनेगा ना वो इरेफनल नंबर बनेगा। बच्चा ये क्या है, अपरिमेय है। क्यों, क्यों अपरिमेय है? क्योंकि इसका दो जो दो है इसका गुणा पाई में है, पाई क्या अपरिमेय संख्या है, तो फाइनल में अपरिमेय होगा कि नहीं? यार तुम लोग तो परिमेय बता रहे हो, मुझे को नहीं आता है का। चलो कोशिश कर लो फिर सभी बच्चे, फिर बताओ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ बच्चा कमेंट आ रहा है तुम्हारा अनुराग जी, ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। इरेशनल नंबर होगा पूरा कंफर्म है यही हमारे पास में। हाँ चलो तो आपका ये खत्म हो गया। दीपक बच्चा ठीक है, तुम्हारा कमेंट आ रहा है, अब तुम ठीक हो, अच्छा हो, चलो सही हो। तो ये आपका हो गया पहला क्वेश्चन खत्म हो गया, बोलो भगवान की जय। एक्सरसाइज 1.5 का पहला क्वेश्चन का पांचों पार्ट खत्म हो गया। एक बात बताओ किसको किसको समझ में आया? बोलो yes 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 yes, समझ में आया ना? इसी दम पे तुरंत जितने भी गधे शेयर नहीं करे क्लास को, तुरंत शेयर करके आओ जल्दी से। भाई गधे नहीं बोल रहा, बहुत प्यार से बोलता हूँ, क्योंकि आप लोग ना हमारे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हो, अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट से, सुंदर सुंदर से, इसलिए मैं ऐसा बोलता हूँ थोड़ा मजाक में। हाँ तो क्लास को तुम फटाफट शेयर करके आओ। हाँ अभी क्लास चल रही है, आप आठ बजे कॉल करिए, ठीक है? हाँ आठ बजे कॉल करिए, मैसेज करिए। हाँ तो भाई देखो क्लास के टाइम पे आप लोग फ़ोन ना किया करो, क्योंकि फ़ोन अक्सर हम ही लिए रहते हैं, क्योंकि आप लोगों की शिकायत आती है कि हमसे बात नहीं करते हो, आप बढ़ के चौधरी बन गए हो। तो हम अपने दोस्तों से बोलते हैं कि भाई देखो फ़ोन हम ही को दे दिया करो पढ़ाते टाइम में, जिससे बच्चों को थोड़ा सा खुशी मिले। हम चाहते हैं कि आप लोग खुश रहो, मतलब संतुष्ट रहो पूरी तरह से। जितने भी बच्चे हैं सभी फटाफट क्लास को लाइक करें भैया, तुरंत देर ना करें। आकाश कुमार, सभी बच्चे तुरंत क्लास को शेयर करो फटाफट। और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना भाई, सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होता है, रेड कलर में जो लिखा होता है। कुछ बच्चे गांव के जो हैं, जो कम समझदार हैं, वो सोचते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे तो गुरुजी हमारे घर पैसा मांगने आ जाएंगे, ट्रैक्टर लेके ट्राली में भरने। नहीं, पैसा मांगने नहीं आएंगे तुम्हारे घर। सब्सक्राइब कर लो, कोई पैसा नहीं पड़ता है, कोई पैसा नहीं लगेगा, फ्री है, ठीक है। रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होता है, उसको कर लोगे तो क्लास की नोटिफिकेशन डेली मिलेगा। दूसरा प्रश्न पे चलो, दूसरा प्रश्न पे चलो बच्चा, एक्सरसाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर दूसरा।
कह रहा है कि निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। जो बच्चे एनसीईआरटी किताब लिए हैं, प्रश्नावली 1.5, एक्सरसाइज 1.5, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें। ठीक है, मैं जो पढ़ रहा हूँ सुन लो, नहीं किताब लिए हो तो लिख लो कॉपी में बस। निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक को, प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। चलो देखो, समझो। तो बच्चा जो पहला व्यंजक है बाबू वो क्या है, थ्री प्लस अंडर रूट थ्री। हाँ, दूसरा का जो व्यंजक है इसकी व्यंजकिया जो है वो क्या है, वो कह रही कि two plus under root two. इनको सरल करेंगे तो क्या कर सकते हैं आप जरा सोचो, इसमें कोई उपाय है भैया? हम्म, कोई उपाय है इसमें सरल करने का? मिस्टर निकुल, प्रियंका, आ रहा समझ में? कुछ लोग तो इतने ही अच्छे होते हैं कि वो एक दूसरे का नाम एक के में जोड़ के रख लेते हैं, मतलब एक के नाम रहेगा दो ही नाम बना लेंगे, मतलब दो ही नाम रहेगा एक बना लेंगे। वो सुने हो ना, दर्द दिलों के कम हो जाते, क्या और आगे कैसे है, मैं और हम अगर तुम हो जाते, नहीं मुझे याद ही नहीं आ रहा, तुम लोग बताना। चलो इसको क्या करेंगे, आपस में मल्टीपल करेंगे भैया, गुणा करेंगे। तो गुणा कर लो, तीन का गुणा पहले इन दोनों में करो, फिर रूट तीन का गुणा इन दोनों में करो। कोई इनका उत्तर बताए फटाफट, चलो जल्दी करो बच्चे, चलो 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 भाई। अंश यादव, ठीक है बच्चे, very good very good. Screenshot ले लो क्वेश्चन का, अगर आपको नहीं दिख रहा क्लियर तो, अगर दिख रहा है तो फिर आंख बंद करके देखो, नहीं दिख रहा है तो ले लो स्क्रीनशॉट। चलो देखो मैं बताता हूँ। रूपेश दास बेटा पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो मिस्टर रूपेश। तो तीन का गुणा करोगे भैया दो में बाबू तो छः आएगा, बीच में प्लस है तो प्लस लगा दो। तीन का गुणा अंडर रूट दो में करोगे भैया तो ये इतना आएगा बाबू। तीन का मैंने दोनों में कर लिया, ये दोनों खुश हो गए, संतुष्ट हो गए। अब क्या करोगे, प्लस है तो बीच में प्लस, रूट तीन का इसमें करोगे तो भैया ये ऐसे हो जाएंगे, ऐसे, हाँ, इनका एम ए करोगे तो अंडर रूट छः हो जाएंगे। अब क्या इसमें कुछ जुड़े घटेगा? हाँ भाई इसमें कुछ जुड़े घटेगा का बताओ, कुछ होगा का इसमें कोई उपाय? आकाश कुमार एंड ब्रदर, बच्चा क्या कह रहे हो भाई, क्या ले रहे हो, क्या दे रहे हो? हाँ पढ़ लो तो अच्छी बात है, नहीं तो लेते देते ही रहोगे। कुछ होगा का में भाई? हाँ में कुछ ना होगा बच्चा, इसके आगे कुछ होना संभव ही नहीं है, सड़क यहीं तक है, खत्म है। ये हो गया उत्तर, लिख लो बस, ये खत्म हो गया। देखो जो आप बच्चे किताब का उत्तर मिलाएंगे उनको यहाँ पे कहीं कहीं पुरानी किताबों में कोई चिन्ह नहीं मिलेगा, चिन्ह उड़ गया है, तो ऐसा नहीं है कि वहां पे कोई चिन्ह है नहीं। सनी देओल, आपका नाम देख के मुझे कुछ और याद आ रहा था, आप समझ रहे हो ना? चलो ठीक है, वो तो सनी देओल निकले तुम, ठीक है चलो।
हो गया। अगला देखो इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट तीन प्लस अंडर रूट तीन, थ्री प्लस अंडर रूट थ्री और three minus under root three. देखो भैया इनको हल करना है, कितना आएगा जरा सोचो जल्दी से सभी बच्चे बताओ। दीक्षा शर्मा, ये बच्चा सुनो, मैं मर जाता तू पहले ही, काहे को दिमाग खराब कर दिया। एक मिनट रुक जा भाई, ये डिस्चार्ज हो गया, चिल्ला रहा है, ये चिल्ला रहा है, एक मिनट रुक जा, इसको भी थोड़ा सा ठंडा करना पड़ेगा। देखो ये चार्जिंग इसका जो है ना लो हो जाता है, ज़्यादा देर नहीं चलता है, बेचारा बहुत लोड पड़ता है इस पर, मने मन गरियाता है, इतना कुछ ला के जोड़ दिया है, बैटरी भी नहीं चार्ज कर रहा है। चलो हाँ, बताने वाले क्या थे बहुत ही अच्छे से, लेकिन ये लैपटॉप डिस्चार्ज हो गया। तो 15 जुलाई से सुबह 7 बजे साइंस की क्लास होने वाली है, बड़ी मज़ेदार क्लास होगी साइंस की, पूरा प्रैक्टिकल ही बताएंगे आपको, अपने गांव देहात में तुम प्रैक्टिकल करना, हम यहाँ पे पढ़ाएंगे, ठीक है। साइंस में प्रैक्टिकल होता है, जानते हो ना। चलो तो यहाँ पे समझो, क्वेश्चन लिख लिए सभी बात फटाफट देखो, जैसे मैं लिखूं ऐसे लिख लिया करो। अब मैं अपना वीडियो खुद देखता रहता हूँ इसमें, आ, इसी वजह से ना क्या होता है ना, जब कुछ गड़बड़ होता है तो मैं बताता हूँ कि कुछ गड़बड़ हो रहा है। ये मैं खुद वीडियो देखता रहता हूँ मोबाइल में, क्योंकि वीडियो कैसा आ रहा है, रुक रहा है कि नहीं रुक रहा है, ये सब मुझे देखना पड़ता है। चलो भाई फटाफट चलो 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 चलो। अब देखो समझो, मैं बताता हूँ आपको इधर साइड। हाँ जी अभी क्लास चल रही है, बताइए। अभी जो भी जानना है आप दिन में कॉल करिए, ठीक है। 10 बजे से 4 बजे के बीच सब बताया जाएगा, नहीं तो आप मैसेज करिए, टेक्स्ट मैसेज। है डंडा करके रखा है, सारी इंक्वायरी इनको रात में सूझती है। और आज मैं यही मोबाइल लिया हूँ जिसमें क्लास का फ़ोन आता है, नहीं तो मैं ये मोबाइल कभी नहीं लेता हूँ, मैं वही अपने लिए रहता हूँ, छोटी सी टूटी फूटी, उसमें किसी का फ़ोन नहीं आता है, नंबर नहीं देता मैं किसी को। चलो तो बच्चा इसका आंसर बहुत आसान आएगा। देखो शिवम कुशवाहा ने उत्तर बता दिया है और दुर्गा जी भी बता दिए हैं भाई। सिनोद यादव, मैं नाम से परेशान हूँ, किसी का नाम मोहित की जगह वो सोहित, हाँ पंकज की जगह रंकज, अब विनोद की जगह एक नया ट्रेंड आ गया सिनोद। चलो।
तो बच्चा ये a plus B A minus B, ये सूत्र तो तुम पढ़े थे अपने बचपन में, हाँ अब तो जवानी में आ गए हो, बचपन में पढ़े थे ना, पढ़े थे। आगे जगह है नहीं है, इधर ही लिख देता हूँ। तो ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर होता है, बोलो ये होता है ना। तो हमें अगर ये दिया है, ये दिया है, मतलब ये दिया है, तो हम ये बना सकते हैं ना इसकी सहायता से ना। तो ए की जगह पर बच्चा तीन रखोगे और बी की जगह पर रूट तीन रखोगे, तो भैया हो बाबू हो ये नौ होता है, ये अंडर रूट नौ होगा, नौ का वर्गमूल तीन आएगा, फाइनल में छः आएगा। कितना आएगा? सिक्स। कितना आएगा? सिक्स। लिख लो फटाफट, लिख लो फटाफट, छाप लो, तुम देर ना करो। चलो किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बता दो। काजल, क्लास का टाइम है शाम को सात बजे से रात के आठ बजे के बीच में, अगर पढ़ना चाहती हो तब। हम्म कुमरम शेर दिया, सभी बच्चों को मालूम है क्लास का टाइम शाम को सात बजे से रात के आठ बजे के बीच। अब कब बंद हो जाए, मेरा खोपड़ी जब सनक जाए तब बंद हो जाए, कोई निश्चित नहीं है, लेकिन फिर भी आठ सात पैंतालीस के बाद ही बंद होता है। चलो छापो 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 फटाफट छापो इसको। ऐसे भी कर सकते हो, मैंने समझाने के लिए ऐसे बताया है, बाकी इसका ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तुम ऐसे भी कर दोगे तो कोई गलत नहीं करेगा। बाकी बहुत अच्छा नहीं लगाया हूँ, पता नहीं कहाँ से कुछ ऐसे पैदा हो जाते हैं ना कि जो मुझे बहुत परेशान करते हैं। भाई मुझे मन करता है कि इनको मैं क्या करूँ, इनको मैं कितना भी बता दूं कि बच्चा रात में फ़ोन ना किया करो, तो ये बच्चा कहेंगे नहीं मैं रात ही में करूँगा, तुम क्या करोगे मेरा। हाँ, इनके मन में यही। इसको आप लोग कर लोगे, पहले बताओ कितने लोग कर लेंगे, बहुत आसान है ना, कर लोगे ना भैया? हाँ कर लोगे ना, बताओ कर लोगे सभी? सभी बच्चे कर लोगे ना? चलो यार इसको ब्लॉक कर रहा हूँ एक को, रुक जाओ एक सेकंड में ब्लॉक करके आता हूँ। डंडा कर दिए हैं साले, एकदम से परेशान करके रख दिए। कितना बार भी बोलो, फिर फ़ोन करेंगे, फिर वीडियो कॉल करेंगे, वीडियो कॉल से भी नहीं दिल भरेगा तो फिर आडियो वाला फ़ोन करेंगे, मतलब करते रहेंगे करते रहेंगे। इनके माँ बाप इनको मोबाइल दे देंगे, लो बेटा लो लो, मुझे तो परेशान करे हो, जो बचा है उसको भी कर दो।
चलो सभी कर लोगे ना, इसको कर लेना, मैं नहीं बताऊंगा। देखो क्या करना है, मैं थोड़ा सा हिंट्स बता देता हूँ। A plus B whole square, इसी सूत्र में खोलना, बस मान रख देना, आ जाएगा। और हाँ, कोई बहुत अच्छा मान नहीं आएगा, मतलब कि 20 25 30 50 ऐसे कुछ आएगा नहीं, जो मान आएगा अंडर रूट में ही आएगा, अंडर रूट में ही मान आएगा, इसको कर लेना। तो बच्चों ऐसे इसमें का एक और भी है आ, अगला पार्ट, उसको भी तुम कर लोगे। अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट दो। अच्छा ईमानदारी से बताओ, इसका कितने लोग नहीं कर पाएंगे? हाँ भाई कितने लोग नहीं कर पाएंगे? थोड़ा सा रुको, मैं हटता हूँ। चलो देखो, अगर आप इसके पीछे की छह क्लास नहीं देखे हो ना, तो इस क्लास का डिस्क्रिप्शन देखना, उसमें आपको लिंक मिल सकती है, उसमें से आप कर सकते हो, उसमें आपको तरीका समझाया गया है, मतलब जो पीछे क्लासें हैं अगर उन्हें पढ़ लोगे तो, नहीं तो आप चैनल पे जाओ, वहाँ पे वीडियो मिल जाएंगे। तो बच्चों इसका आधा पार्ट ये था, ये पूरा क्वेश्चन है। देखो इसमें भी हिंट्स बता देता हूँ, ए माइनस बी और ए प्लस बी। अभी अभी जैसे मैंने ऊपर किया वैसे इसमें भी मान रखोगे, ये भी हो जाएगा। ठीक है भैया, चलो इसको भी कर लेना। अगला एक थी बड़ा खतरनाक सवाल है भाई, हम्म किताब लिए हो ना? तो बच्चों अगला क्वेश्चन है आपका एक्सरसाइज 1.5 क्लास 9th एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है, जरा ध्यान से देखो सभी बच्चे, मैं नहीं कर पाऊंगा। अक्षिता ठाकुर, भाई तुम्हारा तो मुझे गर्ल्स का नाम लग रहा है, तुम कह रहे हो कि मैं नहीं कर पाऊंगा। हाँ कर लोगे भाई, नहीं आएगा तो बताना। चलो अच्छा बता ही देता हूँ, चलो चलो ठीक है बता ही देता हूँ। तुम लोग बड़े ही सुंदर सुंदर बच्चे हो, क्यूट क्यूट से, अच्छे अच्छे से। अच्छे बच्चे पढ़ते नहीं है ना, मुसीबत तो ये है। हाँ उनको लतियाना पड़ता है तब पढ़ते हैं। चलो बता देता हूँ, देखो चलो सब बता देता हूँ, तुम छापो बस। हाँ हाथ पैर फैला के बैठो, छापो। चलो फिर कौन होगा रहा है दूसरी, कमेंट बंद हो जाता है, इस पे फोन करने लगता है तो। भाई थोड़ा सा रुक जाए यार, मैं क्या करूँ, इनका इनका कोई उपाय ही नहीं है। नहीं इनका कोई उपाय नहीं। करतरा बेटा करतरा तू।
चलो देखो इधर समझो, ये बच्चा फार्मूला होता है, लिख लो। इसमें से अधिकांश को ये सूत्र वह नहीं याद होगा, मुझे पता है। इसको लिखो, जहां जहां पर ए है वहां अंडर रूट पाँच रखो। अबे इसको ब्रेकट ना लगाओ भी। जहां जहां पे बी है अंडर रूट दो रखो, ये स्क्वायर, ठीक है। तो बच्चा ए का स्क्वायर मतलब कि रूट पाँच का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब रूट दो का square plus two A B, A का मतलब रूट पाँच और बी का मतलब रूट दो। फाइनल में आपका हो जाएगा बच्चा ये अंडर रूट पच्चीस, देखो मैं पूरा लिखूंगा डिटेल में, और ये आपका हो जाएगा अंडर रूट चार, और ये हो जाएगा टू इंटू अंडर रूट दस। तो भैया हो ये पाँच हो जाए, हाँ हाँ सही है, ये पाँच हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, और ये दो अंडर रूट दस। तो फाइनल में आपका seven plus two under root दस ये उत्तर आएगा। बोलो इतना आ रहा है कि नहीं? सभी बच्चे बताओ इतना आ रहा है? चौथे का तीन आएगा, शिवम कुशवाहा बता रहे हैं। ठीक है भैया शिवम बहुत अच्छे हो तुम तो, एकदम सुंदर सुंदर बच्चे हो। चलो चलो बच्चा छाप लो फटाफट। अच्छा इसमें से कितने नए बच्चे हैं जो चैनल नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं? भैया देखो चैनल सब्सक्राइब कर लो बेटा, तो तुम्हारा कमेंट भी आने लगेगा। बहुत से बच्चे छटपटा रहे हैं, तड़प रहे हैं, उनका कमेंट नहीं आ रहा, कह रहे हैं मेरा तो कमेंट ही नहीं आ रहा है। ये लोग बड़का पैसा जमा कर रहे हैं, कहाँ जो पढ़ रहे हैं, ये सब फ्री पढ़ रहे हैं, तुम भी पढ़ सकते हो। बस क्या करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो बस। आ, चार्ज में लगा देता हूँ, कैमरा डिस्चार्ज हो गया है थोड़ा सा। आ, भाई कहाँ गया भाई चार्जर, कहाँ गया? लगा है तब भी, थोड़ा सा रुक जाओ, कैमरा में चार्जिंग में लगा देता हूँ। अबे निकल जा, फूट भी गया है। चलो चार्ज होगा अब ये, ठीक है। चलें आगे। क्लास का टाइम हर दिन शाम को सात बजे से याद रखना, शाम को सात बजे। चलो इसको मिटा दिए ना अब। हाँ लिख लिया करो जब मैं हटता हूँ, इधर उधर बोलता हूँ, बड़बड़ाता हूँ। ये नहीं कि अभी मैं तुम्हारी आरती उतारूंगा, बेटा उतार लो, उतार लो बाबू उतार लो, हाँ ऐसे मैं नहीं करूंगा, मैं मिटा दूंगा, फिर तुम ऐसे लगते रह जाओगे, ऐसे तमाशा देखोगे खड़ा हो क्या। चलो तो ये आपका हो गया। तो बच्चों इसमें जो एक थी और बच रहा था उसको आ, मैं नहीं बताऊंगा, कभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि जैसे दूसरा था वैसे इसका चौथा पार्ट है। अब तुम अगर उसको भी नहीं कर पाते हो तो मत पढ़ना, पढ़ाइए छोड़ दो तुम। हाँ इतने बड़े खच्चर हो अगर तो क्यों फालतू पढ़ रहे हो, हाँ छोड़ दो। जैसे इसका दूसरा पार्ट था सेम वैसे चौथा पार्ट है, एकदम वैसे है, उसमें कोई अंतर नहीं है, सिर्फ उसमें तीन था इसमें पाँच है, बस इतना अंतर है। उसके बाद ये आपका खत्म हो गया। अब यहाँ पे समझो, बच्चा अब एक्सरसाइज जो 1.5 का क्वेश्चन नंबर तीन है, अब हम इसके बारे में बात करेंगे। आप सभी किताब लिए हो तो पहले क्वेश्चन पढ़ो, चलो क्वेश्चन पढ़ो जो जो बच्चा किताब लिया है। देखो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, ध्यान से देखो। जितने बच्चे एनसीईआरटी बुक लिए हैं, मतलब मेन एनसीईआरटी, उनके में एकदम अच्छे से मिल रहा होगा, जिसके में नहीं मिल रहा वो भी सब्र करे, समझे, उसके भी काम का है, उसके भी किताब में है, आगे पीछे है, बस समझो। कह रहा कि आपको याद होगा कि पाई एक वृत्त की परिधि और उसके व्यास के अनुपात से परिभाषित परिभाषित किया जाता है। मतलब ये कह रहा है कि आपको तो याद होगा कि पाई को वृत्त की परिधि और उसके अनुपात से परिभाषित किया जाता है। हाँ, इनका ये कहने का मतलब है कि पाई इक्वल होता है परिधि बटा अनुपात। ठीक है, अब तुम यहाँ पे समझो, यहाँ पर परिधि को ये सी मान ले रहे हैं, अनुपात को डी मान ले रहे हैं। ठीक है, आगे समझो कहानी क्या कहती है। एक्सरसाइज 1.5 क्वेश्चन नंबर तीन, कक्षा नौ के एनसीईआरटी मैथ्स बुक में देखो क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ, सुनो और मिलाओ, समझो। कह रहा है कि यह इस तथ्य का अंतर्विरोध करता हुआ प्रतीत होता है कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। मतलब कि ये इसका पालन नहीं कर रहा है कि पाई एक परिमेय संख्या है। जो ये कथन दिख रहा है ये पी अपान क्यू के रूप में दिख रहा है, तो इसके हिसाब से तो पाई एक परिमेय संख्या हो जाएगी। हाँ, ये कह रहा है कि भैया अगर पाई बराबर इस तरह से होता है तब तो ये पाई एक परिमेय संख्या है। आगे कह रहा है कि इस अंतर्विरोध का निवारण, ओ सॉरी निराकरण आप किस प्रकार करेंगे, यानी कि आप किस तरह से ये सिद्ध करेंगे कि ऐसी स्थिति में होते हुए भी पाई एक परिमेय संख्या नहीं है, एक अपरिमेय संख्या है। आप इसका निवारण कैसे करेंगे? वैसे जहां तक उम्मीद है ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, क्योंकि ये बड़ा बवाली क्वेश्चन है। ऐसा बवाली क्वेश्चन कोई टीचर नहीं देगा आप लोगों को। हाँ, लेकिन हमारा फर्ज है आपको बताना, और आपका फर्ज है पढ़ना, और टीचर दे या ना दे उसकी इच्छा। हाँ चलो समझो, इसमें कुछ ज़्यादा करना है नहीं। तो देखो बच्चों, हम सबको पता है कि वो संख्या जो पी अपान क्यू के फॉर्म की होती है वो परिमेय होती है, यानी रेशनल होती है। लेकिन जो संख्या पी अपान क्यू के फॉर्म की नहीं होती वो इरेशनल होती है। तो भैया ये भी पी अपान क्यू के फॉर्म की है, तो ये इरेशनल क्यों है? बच्चा देखो, जब तुमको मैं शुरू में बताया था कि भैया हाँ, हर एक घोड़ा पे बैठने वाला आदमी दुल्हा नहीं बन जाता है। हाँ, कुछ लोग ईंटा ढोते हैं खच्चर पे, वो लोग घोड़ा बैठ जाते हैं, तो दुल्हा नहीं होते हैं। समझो यहाँ से, तो जितनी भी संख्या अंडर रूट में लगी रहेगी वो सभी जरूरी नहीं कि परिमेय होगी, ये भी तो अपरिमेय है।
मैं कुछ उल्टा बोला, फिर से सुनो। जितनी संख्या भिन्न के रूप में होगी, यानी पी अपान क्यू के फॉर्म की होगी, वो जरूरी नहीं कि वो परिमेय ही हो, वो अपरिमेय भी हो सकती है। जैसे ये देख लो, हाँ, तो इसमें क्या है, देखो अब आप लिखोगे पहले, ऐसे कहने से समझ में नहीं आएगा, पहले लिखो, अब कहानी लिखो, अगर जो भी सीरियसली पढ़ रहे हो लिखो, नीचे लिखो पाई बराबर सी अपान डी, पाई बराबर सी अपान डी है, पाई इक्वल सी अपान डी है, तो हम कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं सी एंड डी इस प्रकार है, ऐसे ही कुछ होगा यार, मैंने तो इसको समझा था। हाँ, सी और डी इस प्रकार है। अगर सी अपान डी का मान निकालेंगे तो टर्मिनेटिंग डेसिमल आना चाहिए, मतलब समझ रहे हो ना, अगर हम कहें कि pi equal C upon D है तो हम कह सकते हैं कि सी और डी क्या है, परिमेय संख्या है। तो हम कह सकते हैं कि सी और डी परिमेय संख्या है। इस प्रकार अगर सी अपान डी का मान निकालें तो फिर टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन आना चाहिए, मतलब समझ रहे हो। तब अगर हम सी अपान डी का मान निकालें तब जो इसका मान आएगा वो एक शांत दशमलव प्रसार होना चाहिए। लेकिन वास्तव में तुम सोचो कि अगर सी अपान डी को हल करोगे तो क्या कोई पूर्ण संख्या ले आओगे, क्या बताओ, कोई बताए, एनीवन, एनीवन कोई बताए कि अगर सी अपान डी को हल करोगे तो क्या पाँच आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा, सौ आ जाएगा, पाँच सौ आ जाएगा, ऐसा कुछ आएगा? बोलो भाई, पूर्ण संख्या का मतलब तो यही हुआ ना बच्चा, जीरो आ जाएगा, इसको हल करोगे क्या, अट्ठाईस आ जाएगा क्या, नहीं आएगा ना, ऐसी कोई पूर्ण संख्या आएगी ही नहीं। लेकिन वास्तव में सी अपान डी को जब हम हल करेंगे तो ये एक नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा, अतः हम कह सकते हैं कि pi equal C upon D एक अपरिमेय संख्या होगी। अतः हम कह सकते हैं कि pi equal C upon D एक अपरिमेय संख्या होगी। तो बच्चों ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि ये बड़ा झंझटी क्वेश्चन है, सीधा सीधा हल करने वाला है नहीं, तो ऐसा क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आने की कोई उम्मीद नहीं है। हम्म, समझ गए ना। तो ये आपका एक्सरसाइज 1.5 का तीन क्वेश्चन हो गया। चौथा क्वेश्चन संख्या रेखा पर दिखाना है, इसको तुम सभी लोग करना खोपड़ी पटक पटक के, और अगर नहीं आएगा तो मैं कल बताऊंगा। हाँ समझ रहे हो ना। देखो कोशिश करो, एक बात सुन लो बच्चों, अभी क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हो ना, इस खुशी में बिल्कुल ना रहना कि ये कोरोना दादा पास करवा देंगे बिना परीक्षा के। बच्चा जो तुम बिना परीक्षा के पास हो रहे हो ना, तुम अपना हाथ पैर काट के अपंग बन जा रहे हो। ये समझ लो। आगे अगर तुम्हें नौकरी पाना है, अपने घर में देख रहे हो बड़े भैया बहन हैं, भाभी हैं, दीदी हैं, कोई है, उसको नौकरी मिल रही है कितनी आसानी से, नहीं मिल रही है ना, जबकि वो अच्छे से पढ़ा था, एग्जाम भी दिया था, सारा कर्म किया था, तब वो नहीं मिल रही ना। तुम ये सोचो कि अगर तुम बिना पढ़े पास हो जाओगे नाइन्थ या टेंथ में, तुमको सरकार पास तो कर देगी, लेकिन क्यों करेगी जानते हो? इसलिए कर देगी जिससे वो बड़ा बड़ा दिखा सके कि हमारे यहाँ सब शिक्षित लोग हैं, और रैलियों में तुम ले लेके झोला बैठ सको, हाँ, चुनावी रैलियों में कुर्सी उर्सी सीधा कर सको। डिग्री तुम्हारे पास रहेगी, डिग्री तुम्हारी जेब में रखी रहेगी, लेकिन काम क्या करोगे? सौ रुपये अगर देंगे कोनो चुनाव वाले कि भैया रैली में चल के भीड़ बनाना है, तो सब लोग जाएंगे सौ सौ रुपये लेके रोज रैली में जाके भीड़ बनाएंगे। हाँ, समझ रहे हो ना? इसलिए क्या करो, सही सही का पढ़ो ईमानदारी से। हमारा देश का जो सिस्टम है ना, वो चाहता है कि तुम बेवकूफ़ का बेवकूफ़ बने रहो, क्योंकि पढ़ लिख लोगे तो शिक्षा स्वास्थ्य पर बात करोगे, सवाल करोगे लोगों से, नेताओं मंत्रियों से, तो उनको मुसीबत होगी। इसलिए वो चाहते हैं कि तुम ना पढ़ो, तुम ना पढ़ो, ऐसे बने रहो, तुमको पास भी कर देंगे, तुमको डिग्री भी मिल जाएगी, लेकिन तुमको नौकरी नहीं मिलेगी, नौकरी नहीं मिलेगी, याद रखना। इसलिए अच्छे से पढ़ लो, समझ रहे हो ना? पहला क्वेश्चन है बच्चों, पहले तो इसका मतलब समझो आप सभी, बुक का क्वेश्चन बाद में कर लेना। वन अपान अंडर रूट सेवन दिया है ना, इसमें क्या करना है, हरों का परमेयीकरण करना है। हरों का क्या करना है, परमेयीकरण। हरों का परमेयीकरण, देखो ऐसे तो लिखा है परमेयीकरण, इंग्लिश में इसे अभी मैंने बताया ना आपको क्या बोलते हैं, रेशनल लिखना है, उसके बाद आईएनजी लगा देना है, रेशनलाइजिंग, ठीक है, लिखो रेशनलाइजिंग, ठीक है, ओके। चलो इतना करो, इसमें आईएनजी लगा दो, ऐसे ही तो होगा ना भाई, इंग्लिश मिला लो थोड़ा सा, I S I N G होगा, ओके। मतलब समझो कि हमें करना क्या है, बाकी स्पेलिंग वगैरह तो तुम लोग सही कर लोगे। आ, इसका मतलब क्या है, देखो बच्चों, जब इस तरह के क्वेश्चन हमें दिए हों कहीं भी, हमारा इसका मेन पर्पज यही होता है, मुख्य उद्देश्य एकमात्र यही होता है कि हम हर में अंडर रूट का जो चिन्ह लगा है उसे किसी न किसी तरह से हटा दें, जिससे कि कैलकुलेशन करना आसान हो जाए। बस इसका एक ही उद्देश्य होता है, इसके अलावा और कोई उद्देश्य नहीं होता है। तो बच्चों सबका उत्तर आ रहा है ना, सबको समझ में आ रहा है? देखो समझो इधर साइड में समझो। तो प्रिय बच्चों, ये हरों का परमेयीकरण या फिर रेशनलाइजिंग ऑफ डेनोमिनेटर्स जो होता है वो दोनों का मतलब एक ही होता है, जो नीचे हर है उतने से ही क्या करोगे, ऊपर गुणा करोगे, ऊपर नीचे। जैसे रूट सेवन है तो रूट सेवन से ही हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे मल्टीपल करेंगे, बस। अंडर रूट सेवन का जब वन में मल्टीपल करेंगे तो वन ये सेवन ही होगा, अंडर रूट के साथ में ही रहेगा। रूट सेवन का रूट सेवन में जब करेंगे बच्चों तो ये रूट फोर्टी नाइन हो जाएगा, तुम्हें पता है। और नीचे तक दिख पा रहा है क्या? मुझे थोड़ा सा इसमें देखना पड़ेगा। भाई हरिओम बच्चा पढ़ाई कर लो, तुम काहे मुंह बना रहे हो? हाँ, तुम्हें कौन सा दर्द हो रही है बोलो, क्यों दर्द हो रही तुम्हें? इसको अगर हम आगे बढ़ाएं, उधर जगह नीचे कम है, तो ये देखो सात आ जाएगा। बस यही आंसर हो गया। इसका मुख्य पर्पज यही था कि नीचे से आपको अंडर रूट हटा देना है। इस उत्तर में और इस क्वेश्चन में कोई अंतर नहीं है, कोई अंतर नहीं है बच्चों। देखो मैं बता रहा हूँ, जो हमारा आंसर आया है ये ना, इससे हम फिर से क्वेश्चन ला सकते हैं। पता है कैसे ला सकते हैं? देखो समझो, इतना आया ना। सेवन को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों बताओ? सेवन को हम भैया लिख सकते हैं under root seven into seven की नहीं बोलो, लिख सकते हैं ना। और इससे हम इसको काट सकते हैं one upon under root seven, ये फिर से आ जाएगा। तो परिमेयीकरण करने का इतना ही मतलब होता है कि भैया आसमान नहीं, मतलब आसमान तक जाना तो है लेकिन लौट के फिर धरती पे आना है। अब परिमेयीकरण करने का ये मतलब नहीं कि तुम ऐसा परिमेयीकरण कर दो कि जो उत्तर आए उससे फिर क्वेश्चन आए ही ना। एक बात ध्यान रखना, जिस भी क्वेश्चन का आप रेशनलाइजिंग करेंगे यानी परिमेयीकरण करेंगे, उसमें जो आंसर आएगा उसको पकड़ के तुम फिर से क्वेश्चन ला सकते हो, तब सही है, नहीं तो नहीं सही है। जैसे देखो ये आंसर आया था, इससे मैंने फिर से क्वेश्चन ला के आपको दिखा दिया। सबको समझ में आया? जल्दी बोलो यस, जिसको नहीं आया नो। सभी बच्चे बोलो। हर्षित, अनमोल राव, आपने बताया ही नहीं टेबल कहाँ तक याद करें। अनमोल बेटा जहाँ तक तुम्हारा मन करे याद कर लो, कम से कम बीस तक, कम से कम बीस तक याद कर लो, ठीक है। अब चलो आगे देखो, अगर हम भाई हम आप लोग का सिर्फ कमेंट ही पढ़ेंगे तो पढ़ा नहीं पाएंगे बच्चों, हाँ। इसलिए हमारी कोशिश होती है कि आपको आगे भी पढ़ाया जाए, और इसलिए बहुत कम कमेंट पढ़ते हैं। तो आप लोग ये मत सोचा करो कि हमें नहीं देख रहे हैं, हम हर एक बच्चे का कमेंट देख रहे हैं, सबका देख रहे हैं, लेकिन हमें आगे भी तो पढ़ाना है ना। अब मान लो दो सौ बच्चे कमेंट कर रहे हैं तो हम क्या करें, कमेंट ही पढ़ें?
सेकंड पार्ट उतारो, चलो सेकंड पार्ट उतारो। राजकुमार तिवारी, पूनम, देखो जो देर में आए हैं उनको नहीं समझ में आएगा। रीट की क्लास PVR study application में है, उसमें जाके आप टेट वाला ज्वाइन करो, वो सबके लिए है। अगला, तो इसमें का सेकंड पार्ट का है भाई, सेकंड पार्ट है बच्चा इसमें वन अपान सेकंड पार्ट लिखो बच्चा, लिखो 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 राजा, लिखो लिखो, ये ये है ना। इसका क्या करना है, हर का परिमेयीकरण करना है, हर का परिमेयीकरण करना है। यार ये एक से एक नालायक हैं। हेलो, हाँ बोलिए।
गुड नाइट सर।
हाँ बताओ, जानना क्या वो बताओ, क्लास चल रही ना अभी आपकी,
सर ये पूछ रहे हैं कि अभी लैब है क्या? लैब पर आते कि नहीं?
लाइव क्लास चल रही है, तुम्हें कितनी बार बताया जाए? इसके पहले सर ने तुम्हें बताया था, तीन बार तुम्हारा फ़ोन उठाया था, फिर तुम कर रहे हो आठ बार। हाँ?
सर मतलब ये पूछना था कितना अभी अभी कितना फीस हुआ है? एक।
फीस नहीं हुआ, यूट्यूब पे फ्री चल रहा है, आके तुम भी देखो। एक से एक गधे हैं। आठ बार फ़ोन किया था ये, महेंद्र सर ने भी बात किया था इससे, फिर भी कर रहा है, डंडा किया, जब से पढ़ा रहा हूँ आठ बार किया, पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं ये। वैभव शुक्ला भैया एग्जाम्पल अभी मैं उसी में तो हूँ, अभी उसी में हूँ, ठीक है। उस टाइप का कुछ और क्वेश्चन करवा देता हूँ, देखो समझो। वैभव जी कह रहे हैं कि उस टाइप का और क्वेश्चन दिया जाए। देखो जैसे ये इतना है ना, इसमें क्या करना है, हर का परिमेयीकरण करना है। तो भैया पहले वो क्वेश्चन हम बाद में देखेंगे, पहले ये देख लो तुम, पहले ये देख लो। हर का परिमेयीकरण का मतलब ये है कि जो भी हमारे हर में दिया है, हर का मतलब जो फ्रैक्शन फॉर्म में लिखा है उसमें जो नंबर नीचे है, हाँ मतलब डेनोमिनेटर, जिसे इंग्लिश में रेशनलाइजिंग ऑफ डेनोमिनेटर्स बोलते हैं, ठीक है। तो समझो, तो जितना नीचे है अंडर रूट तीन है, इतने से ही ऊपर गुणा करोगे और फिर नीचे भी उतने से ही गुणा करोगे, बस यही तो करना होता है ना, यही करना होता है। अब क्या करोगे, अंडर रूट तीन का अंडर रूट तीन में गुणा कर दो। अंडर रूट तीन का जब अंडर रूट तीन में करोगे बच्चों तो आपको पता है कि अंडर रूट नौ हो जाएगा। भैया नौ का वर्गमूल निकालना तुम सभी जानते हो, बचपन में पढ़े थे, अब बुढ़ा रहे हो, हाँ? देखो समझो, तो तीन का तो निकलेगा नहीं, नौ का निकलेगा, तीन हो जाएगा, ये उत्तर आ गया। समझ में आया मिस्टर वैभव? हाँ सचिन कुमार बेटा, तुम यूट्यूब का ढेर सारा लोगो नहीं लपेटोगे तब वो हम तुम्हारा कमेंट पढ़ेंगे, हाँ? समझ रहे हो ना? बहुत ज़्यादा कूड़ा कचरा नहीं मिलाओगे तब भी हम समझ रहे हैं तुम्हारी बात। इसको छापो फटाफट, छापो।
स्क्रीनशॉट ले लो। दक्ष गुप्ता जी बहुत अच्छे हैं, ठीक है, बस आप ही का तो इंतज़ार था। चलिए तो सभी बच्चे जल्दी से भैया सेशन को लाइक करो, तुरंत देर ना करो, और बिल्कुल फ्री पढ़ने के लिए चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब करो, जल्दी करो। देखो जब हम सामने से हट जाते हैं क्वेश्चन करके तो तुम ये मत सोचा करो कभी तुमको मनाएंगे बेटा उतार लो उतार लो राजा उतार लो। हाँ, हम हटने के बाद में जब साइड हो तब तुम इसे स्क्रीनशॉट ले लिया करो, नहीं तो हम इरेज करेंगे क्योंकि हमारे पास टाइम ज़्यादा नहीं है। देखो अब इसको समझो, ये अलग टाइप का है, वो बेचारा अकेला था, ये जोड़ा में है, हाँ डबल है भाई, ये सिंगल नहीं है, तो इसमें कोई मुसीबत नहीं है। यहाँ पे समझो जो हर में दिया है under root seven minus under root six दिया है, तो हम इसी से गुणा करेंगे ऊपर, under root seven minus under root six है ना। लेकिन ध्यान रहे नीचे अगर दो पदों के बीच में चिन्ह माइनस का है तो यहाँ पे तुम प्लस का लगाओगे, बस चिन्ह उल्टा रहेगा, बस इतना ही करना है। सबको समझ में आ रहा है ना? प्रियंका जी आ रहा समझ में? देखो समझो तो बच्चा ये ऐसे कर लिया ना, इसमें किसी को कोई मुसीबत है तो बताओ, जल्दी बताओ। सबको समझ में आ रहा है? फटाफट बोलो। हाँ देखो शर्माओ नहीं, यहाँ तुम्हारी शादी ब्याह हो के गौने दुल्हन बन के नहीं आए हो कि घूंघट काट के आराम से शर्मा रहे हो, लजाओ नहीं, बोलो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हाँ नहीं आएगा तो बताया जाएगा, बोलो। कमेंट में हर किसी का देख रहा हूँ, बस बोल नहीं रहा हूँ क्योंकि हमारे पास उतना टाइम नहीं कि मैं बोलूँ। जब कुछ बोलने लायक करोगे तो बोलूँगा। हम्म चलो देखो एक चीज़ समझो, जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने सेट किया है जो सब्सक्राइब कर रहे हैं सिर्फ वही कमेंट कर पाएंगे। तो बच्चा अगर तुमने नहीं सब्सक्राइब किया ना भैया तो सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि तुम्हारा भी कमेंट आए, इन सभी सैकड़ों बच्चों में तुम भी शामिल हो जाओ। चलो आगे बढ़ते हैं, फिर इस खेल को आगे बढ़ाते हैं, बस देखते जाओ आगे। चलो इसका मल्टीपल वन में करोगे पूरा पूरा तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो root seven plus under root six उतना ही रहेगा। बच्चा ये देखो under root seven minus six है, under root seven plus six है। यहाँ पर अगर तुम सुनो और समझो तो ये ए माइनस बी और ए प्लस बी का फार्मूला तुम कभी पढ़े थे, बोलो कितने को आता है? आता है ना? हाँ ये सूत्र आता है ना भाई। थोड़ा सा उधर कट रहा है, हल्का सा मैं इसको इधर खिसका लेता हूँ। अब इधर आजा, काहे को कट गया उधर। देखो समझो, ये सूत्र आप लोगों ने पढ़ा है, बहुत पहले पढ़ा है बचपन में, हाँ पढ़े हो ना, ए प्लस बी पढ़े हो, तो ये होता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, बोलो होता है कि नहीं? हाँ शिवम सिंह होता ना बच्चा? हाँ चिराग होता है। तो अगर ये इतना होता है तो इसको हम a माइनस बी मान लें, इसको a प्लस बी मान लें, तो हम कह सकते हैं a का स्क्वायर मतलब अंडर रूट सात का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर मतलब अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर। देखो अगर ये भी तुम्हें नहीं आता है तो बच्चा तुम जीरो लेवल वाली गणित पढ़ो, अभी अभी जीरो लेवल वाली पढ़ो रात नौ बजे से। हाँ चलो ये हो गया। अब एक चीज़ समझो, अंडर रूट सात का जब स्क्वायर करोगे तो अंडर रूट उनचास आएगा, और अंडर रूट जब छः का स्क्वायर करोगे, या फिर तुम कुछ मत समझो, इतना जान लो, किसी भी संख्या पर अगर वर्गमूल लगा है, अगर उसका स्क्वायर करते हैं तो वर्गमूल का चिन्ह हट जाता है, बस ये इसमें से भी हट जाएगा, इसमें से भी हट जाएगा, ये दोनों नंगे हो जाएंगे। हाँ समझ गए। और फिर फाइनल में नीचे दिख रहा है, आगे लिख सकता हूँ आगे, लेकिन मुझे रास्ता क्लियर करनी पड़ेगी। निशा यादव, निशा समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है ना? चलो मोहित सिंह आपको भी आ रहा है ना? तो बच्चा ये हो जाएगा under root seven minus under root six, इसमें से घटाओगे तो वन आएगा, चाहे तो वन लिखो या ना लिखो कोई मतलब नहीं है, आंसर उतना ही आएगा। ठीक है, लिख लो। समझ में आ रहा है? बंसी गुप्ता राम राम बच्चा, राम राम। करण कुमार जो चल रहा है पहले उसे पढ़ लो बेटा, ज़्यादा तुम्हें खुजली ना हो। हाँ जो पढ़ा रहे हैं उसको तो नहीं पढ़ोगे, साइंस कब चलेगा, हिंदी कब चलेगा। हाँ जैसे वो बताता नहीं हूँ मैं कहानी कि अगर कहीं कोई परोजन पढ़ा है तो इनको बुलाया जाए ना, तो अगर पूरी सब्जी मिल रही थी कहेंगे कहो पता करा चावल वावल आए कि ना है। समझ रहे हो ना, ये होमवर्क है, जो मिल रहा है उसमें इनको संतोष नहीं है, नहीं इनको अभी आगे का प्लान बताओ पूरा सब। जो बच्चे नहीं लिख पाए थे वो स्क्रीनशॉट ले लें, वीडियो को थोड़ा बैक करके, ठीक है। जो नहीं लिख पाए थे वीडियो को थोड़ा बैक करें, उन्हें फिर से दिख जाएगा और उतार लें, ठीक है। आदित्य समझ में आ रहा है? इरशाद खान आ रहा ना बच्चा? नीरज मधेसिया जी बहुत अच्छे हैं, ठीक है। चलिए आगे समझिए। नितेश कुशवाहा बच्चा पढ़ लो तो ठीक है, नहीं पढ़ लो तो तुमको हम पटक देंगे उठा के, झटक जाओगे जान लो। चलो आगे देखो तीसरा पार्ट, तीसरा पार्ट ईमानदारी से बताना कि कौन-कौन कर लेगा, झूठ मत बोलना, ईमानदारी से बताना। कितना बच्चा इसको कर लेगा भाई? हाँ कबे नालायक तुम लोग पढ़ने के लिए नहीं आए हो का? देखो कुछ तो ऐसे ऐसे बेवकूफ़ है ना, वो क्या कर रहे हैं, वो पढ़ाई वाला बिल्कुल कमेंट ही नहीं करते हैं। हेलो पूजा कैसी हो, तुम कहाँ से हो, तुम्हारा घर कहाँ है? हाँ ऐसे लग रहा है कि इनको कुछ करना है नहीं लाइफ में, बस इनको यही करना है, मतलब इनका उद्देश्य यही है, ये पैदा इसीलिए हुए हैं। एक आ रहा लीजेंड एफ एफ, इनको नहीं मालूम कि इन्हें हम ब्लॉक कर दें तो ये गायब हो जाएंगे। हाँ इनको लग रहा है कि बस मेरा ही सब कुछ है यहाँ पे। बेटा पठान खान पढ़ लो, नहीं तो तुम्हें हम अंदर कर देंगे, समझ रहे हो ना? पढ़ लो, पढ़ लो बस। देखो बीच बीच से मैं स्क्रीन छोड़ता रहता हूँ, हटता रहता हूँ, इसीलिए कि तुम्हें पूरा स्क्रीन क्लियर हो जाए, दिखे और तुम छाप लो। चलो तो इसको सभी बच्चे कर लेंगे, सभी कर लेंगे ना। अगला इसमें क्या है, अगला इसमें जो है वो भी ऐसे ही है। हाँ अमित सिंह कर दें, अच्छा चलो ठीक है कर ही देता हूँ, मेरा तो काम ही है करना। हाँ चलो तुम छापो बस। दिव्यांशु पाल, सुमन, हर्षित कुमार, ठीक है बच्चा। देखो हमें क्या करना है, हर का परिमेयीकरण करना है। तो सबसे पहले हम जो भी क्वेश्चन दिया है उसे वैसे ही लिखेंगे इज्जत और मान सम्मान के साथ। ये इसके बाद जितना हर में दिया है हमें क्या करना है, रेशनलाइजिंग करना है ना, उतने से ही ऊपर नीचे मल्टीपल करेंगे, लेकिन ध्यान रहे चिन्ह अलग रहेगा। अगर उसमें चिन्ह प्लस लगा था तो इसमें चिन्ह माइनस रहेगा, क्योंकि यहाँ प्लस लगा है तो ये चिन्ह माइनस माइनस में रहेंगे। ठीक है बच्चा, अब नीचे दिख रहा है अभी एक लाइन और, चलो ऊपर का वन में मल्टीपल करोगे तो कोई इफेक्ट ना पड़ेगा वन में, इसको वन में करोगे तो इतना ही रहेगा, ये माइनस है तो यहाँ पे माइनस ही लगाना, भूलना नहीं। भैया अभी अभी मैंने बताया था कि ए प्लस बी और ए माइनस बी बन रहा है, बोलो बन रहा है कि नहीं बच्चा? बन रहा है ना? अर्पित यादव ठीक है, कर लोगे, बहुत अच्छी बात है। ये बन रहा है ना, तो अगर ये इतना बन रहा है तो बच्चा ये हो जाएगा आपका ए का स्क्वायर मतलब अंडर रूट पाँच का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर मतलब अंडर रूट दो का स्क्वायर। बस हो गई कहानी ख़त्म। इनको लाके हम इधर कर देते हैं हजम। देखो इन्हें ऐसे लिख लो, अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट दो। हमने अभी बताया था अगर किसी भी संख्या का वर्ग है, उसका स्क्वायर है, लेकिन उसमें अंडर रूट भी लगा है, वर्गमूल का चिन्ह भी लगा है, तो वो संख्या डायरेक्ट वैसे उतार ली जाती है, यानी हम कह सकते हैं कि ये पाँच माइनस दो हो जाएगा। ठीक है, तो फाइनल में हो जाएगा बच्चा ये इतना हो जाएगा। इसके नीचे चाहे तो वन लिख लो, क्योंकि अरे यार ये क्या हुआ, कुछ गड़बड़ हो गया। ओ ये देख रहे हो, सही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ये तीन आएगा क्योंकि ये घटेगा तो भाई एक आता तो लिखते या ना लिखते, लेकिन इसको तो लिखना ही पड़ेगा। चलो छाप लो, छाप लो इसको, छाप लो, छाप लो, छाप लो। शिवम कुशवाहा, दीपेंद्र सिंह, पुष्पेश, भैया चैनल जो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं बाबू, फट से सब्सक्राइब कर लो, देर ना करो। जैसे ही चैनल सब्सक्राइब करोगे ना, डेली आपको क्लास का नोटिफिकेशन आएगा और आप घर बैठे पढ़ पाओगे प्यार से। अगर आपके घर में दो मोबाइल फ़ोन है तो हम यही कहेंगे कि आप दोनों में सब्सक्राइब कर लो। जितने ज़्यादा बच्चे सब्सक्राइब करेंगे उतनी बड़ी क्लास देंगे हम आपको, और उतनी बेहतरीन क्लास। साइंस की क्लास पंद्रह जुलाई सुबह सात बजे से होने वाली है, ठीक है। साइंस की क्लास पंद्रह जुलाई सुबह सात बजे, याद रखना सभी। हाँ सभी आओगे ना साइंस पढ़ने? सुबेरे सात बजे उठ जाओगे कि नहीं? हाँ अरे मुंह धुल के आना, गोबर लगा के नहीं। सुबह उठ जाना छः बजे, तभी तो सात बजे पढ़ोगे। ये नहीं कि मम्मी आके दो लात मारे तब उठो। हाँ अपने से उठ जाना सात बजे। चलो ठीक है, ओके है, सब कुछ ओके है। तो ये हो गया, इसको मिटा दें। देखो इसमें एक थी बचा है, इसको खुद से कर लेना। आज़ाद अहमद बेटा जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ लो पहले बाबू। हाँ जो पढ़ा रहे हैं पहले उसको पढ़ लो तुम। चलो अब एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों की किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा था? जिसके में मिल रहा था वो बोले हाँ, जिसके में नहीं मिल रहा था वो बोले ना। जल्दी बोलो फटाफट, उसके बाद फिर हम आगे तुम्हें कुछ नया देते हैं। चलो कितने बच्चों की किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा था सीधा सीधा? हाँ बताओ बताओ फटाफट बताओ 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 बताओ, हाँ या ना, हाँ या ना?
हाँ मतलब एच ए लिख देना, H A, H for hen, A मतलब एप्पल,
ना मतलब एन फॉर नानी और ए फॉर एप्पल। चलो तो जो बच्चे N C E R T book लिए हैं उनके में मिलेगा, चाहे वो यूपी बोर्ड है चाहे वो सीबीएसई बोर्ड है। सीबीएसई बोर्ड या यूपी बोर्ड सबके में मिलेगा ये क्वेश्चन। अंतर इतना होगा कि सीबीएसई वालों के बुक में इंग्लिश में लिखा होगा, यहाँ पर हिंदी में लिखा है, लेकिन मैं मुख्य वर्ड जो है ना उनको इंग्लिश में भी बता रहा हूँ, तो आप मतलब तो समझ ही जाओगे, हिंदी में हो या इंग्लिश में भी हो समझ जाओगे।
देखो बच्चा, एनसीईआरटी किताब है, एनसीईआरटी। अगर तुम प्रमेयीकरण करना सीख गए ना तो ऐसा नहीं कि प्राइवेट वाली बुक में तुम्हें कोई दूसरा रूल बताएगा। नियम सीखो बस, ये मत सोचो कि हमारे बुक में नहीं है, तुम्हारे में आगे मिलेगा चल के। मान लो 1.5 में नहीं, तुम्हारे में 5B में होगा या 2C में होगा, कहीं होगा, लेकिन है तुम्हारी किताब में। क्योंकि पूरे देश में, चाहे यूपी से हो, एमपी से हो, राजस्थान से हो, दिल्ली से हो, बिहार से हो, कहीं से हो, कोर्स जो सिलेबस है नाइन टेंथ का एनसीईआरटी ही होता है, ठीक है, एनसीईआरटी होता है। जो अपना राज्य वाली एनसीईआरटी लगवाते हैं उनमें भी पैटर्न वही होता है, बस थोड़ा मोड़ा घाचा पाचा करते हैं वो अपनी दुकान चलाने के लिए, समझ रहे हो ना? हाँ, इतना ही होता है। चलो आगे, तो ये आपका 1.5 ख़त्म हो गया बच्चों, एक्सरसाइज 1.5 ख़त्म हो गया। अब आप लोग खोलो एक्सरसाइज 1.6, एक्सरसाइज 1.6 खोलो सभी बच्चे फटाफट। चलो डायरेक्ट क्वेश्चन करवा दें कि घातांक का नियम पढ़ाएं? हाँ, डायरेक्ट क्वेश्चन करवा दें कि घातांक का नियम पढ़ाएं? देखो यहाँ पे कुछ चीज़ समझना जरूरी है। अबे काहे को भाग गया भाई?
अब भाई थोड़ा सा रुक जाओ, मारकर इसके नीचे घुस गया ये। अबे निकल जा भैया, निकल जा बाबू।
ये गिर गया नीचे इसके टेबल के। देखो यहाँ पर आप लोग हेडिंग डालो घातांक के नियम। घातांक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं जानते हो? एक्सपोनेंट बोलते हैं क्या? हाँ, इनके रूल हैं यहाँ पे, समझ लो, हिंदी या इंग्लिश कोई भी लैंग्वेज में सबके काम का है। देखिए बच्चों यहाँ पे कुछ नियम आपको हम बताएंगे, बस थोड़ा सा, ज़्यादा कुछ नहीं बताएंगे, समझो। जैसे अगर कोई भी दो घातांक वाले पद हैं जिनके आ, क्या कर रहे हैं, उनका गुणा कर रहे हैं, अगर आधार समान है, हाँ, जैसे ए का पावर यम इंटू ए का पावर एन, तो आधार समान होने पर गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, ठीक है। और अगर आधार समान है और इनका भाग हो रहा बच्चा, तो ऐसी स्थिति में भाग करने पर घातें घट जाती हैं। ये बात तुम बहुत ही ध्यान से समझ लो, ठीक है। एक्सपोनेंट एंड पावर, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो मैं केवल पावर के बारे में भी बात कर रहा हूँ, आप समझो। ये हो गया। इसके अलावा एक और होता है प्रिय बच्चा, अगर ए का पावर यम है और इंटू बी का पावर यम है, मतलब समझो, घातें इक्वल हैं लेकिन आधार अलग अलग हैं, तो ऐसी स्थिति में आधार आपस में एक में हो जाते हैं, घात बहरे लग जाती है। हाँ समझ गया ना? बस कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा जो तुम्हारे काम का है, बाकी मैं ज़्यादा बिना मतलब का बताऊंगा ही नहीं, ठीक है। एक बात और बता दें, इन सभी बातों को आप डिटेल में देखने के लिए PVR study का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन में जा कर के तुम बिल्कुल बड़े ही प्यार से सारी क्लास देख सकते हो। अगर ये यहाँ पर थोड़ा छोटा दिख रहा होगा, इन्हें छाप लो, अभी आगे क्वेश्चन में आएंगे फिर तुम्हें को बुझाएगा नहीं। जो इसको नहीं लिख रहे ना, अभी आगे क्वेश्चन में आएंगे फिर तुम्हें समझ में ना आएगा, एक याद रखना। हाँ चलो यहाँ देखो, अगला देखो बच्चा, चौथा, चौथा देखो, जैसे ये है वन अपान ए का पावर माइनस का यम, तो ये हो जाता है ए का पावर यम। यहाँ से तुम्हें ये समझ में आएगा कि अगर किसी भी आ, नंबर में इस तरह से दिया है जिसमें घात माइनस में लगी है, तो वो बराबर करोगे तो घात जो है प्लस हो जाएगी। और एक बात और समझ लो, क्योंकि मुझे समझाना है, अगर ए का पावर यहाँ पर यन है जो कि माइनस में है, ध्यान देना, क्या ये माइनस में है? आ, ये क्या थी, माइनस में थी ना। एक मिनट रुक जा भाई, मैं कुछ और बताना चाहता हूँ। एक मिनट रुक जा, एक मिनट, मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर ए का पावर माइनस का यन है तो इसे हम ए का पावर वन अपान यन ऐसे कर सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना। ये घातांक के कुछ मोटे मोटे नियम हैं जो अभी आपको काम देंगे आगे। मिसलब बेटा तुम्हें ब्लॉक कर दें, क्या चाहते हो तुम? हाँ क्या चाहते हो तुम्हें ब्लॉक कर दें? देखो पंद्रह सेकंड का टाइम दिया हूँ तब वो ये डंडा कर रहे हैं, मैं इनको क्या बोलूँ भाई। पंद्रह सेकंड के लिए होल्ड करा हूँ एक एक को। चलें आगे बढ़ें, इतना लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जाता हूँ, जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। चल भाई चल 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 जल्दी बताओ, हो गया? हाँ स्क्रीनशॉट ले लो सभी बच्चे, आगे बढ़ते हैं। भाई मैं पोज में खड़ा हूँ अच्छे से, मेरा भी स्क्रीनशॉट लेना। तुम लोग बड़े गधे हो, जाने दो, नहीं करूँगा आप। चलो हो गया, इसको मिटाता हूँ। अब हम चलेंगे एक्सरसाइज पर। जो लिख लिए समझ लिए अच्छी बात है, और जो नहीं लिखे उनकी काली माई मालिक है। अब चलो, हाँ अब मैं उन्हें क्या कह सकता हूँ।
देखो, अगर आप कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो, अगर उसका कंसेप्ट आप सीख गए ना, तो आप सब कर ले जाओगे। और जो क्वेश्चन और किताब में मिलाने के चक्कर में हैरान हैं, उनसे मैं इतना ही कहना चाहूँगा, बच्चा नियम सीख लो। नियम सीख लोगे तो तुम्हारी किताब में सब मिलेगा, तुम्हें कहीं ना कहीं काम देगा आगे। लेकिन अगर तुम सोचो कि हमारी किताबिया में तो 1.6 में कुछ और दिया है, हाँ ये तो कुछ और बता रहे हैं, तो फिर तुम नहीं पढ़ पाओगे। फिर तुम ढूंढो आराम से, हाँ, क्योंकि यूट्यूब पे देखोगे तो भाई बहुत सारी किताबें हैं, बहुत सारे टीचर हैं, बहुत सारे लेखक हैं, तो सब पढ़ा पाना आसान नहीं है। लेकिन एक पैटर्न होता है, सिलेबस होता है। अगर हम सिलेबस पढ़ा रहे हैं तो तुम सिलेबस सीखो बस, समझ रहे हो ना। अब संख्या पद्धति क्या है, आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है कक्षा नौ का। मैं संख्या पद्धति पढ़ा रहा हूँ, नंबर सिस्टम। अब नंबर सिस्टम के बारे में अगर तुम्हें नॉलेज हो जाएगी तो तुम किसी भी किताब से पढ़ो, सब में से मैच करेगा। हाँ, समझ रहे हो ना। चलो, जितने भी छा, आप छात्र अभी इस सेशन को लाइक नहीं किए बच्चा, तुरंत लाइक करो, तभी बताऊंगा आगे। अब चलो जल्दी करो भाई, ऐसे मज़ा नहीं आती, बिल्कुल भी दिल नहीं करता है। तुरंत करो, देर नहीं, एक भी मिनट देर ना करो, फटाफट लाइक करो तुरंत। और जो चैनल सब्सक्राइब नहीं करे वो कमेंट नहीं कर पा रहे हैं, वो काफ़ी छटपटा रहे हैं, तड़प रहे हैं। भाई तुम्हारी तड़प मैं समझ पा रहा हूँ, लेकिन तुम चैनल सब्सक्राइब कर लो तब कमेंट कर पाओगे। चैनल सब्सक्राइब कर लो फिर कमेंट कर पाओगे। ज्ञात कीजिए, क्या ज्ञात करना है? चौंसठ का पावर एक बटा दो, इसकी खोपड़ी पे एक बटा दो ही लगा है, समझो। अभी कुछ लोग नहीं कर रहे हैं, मुझे पता है कौन नहीं कर रहा है। बच्चा कल की क्लास में नहीं जुड़ पाओगे, याद रखना। हम्म, समझ रहे हो ना? तो फटाफट जल्दी करो, देर ना करो। हाँ तो ठीक है, सब कुछ आगे बढ़ें, चलें। हम्म, मस्त चल रहा ना सब कुछ। चलो देखो, ये नया चैप्टर है बच्चों, मैं तो बोल रहा था कि फटाफट सभी लाइक करते मैं आगे बढ़ता। हम्म, और एक बात याद रखना, क्लास पढ़ने के बाद में अभी अगर पढ़ रहे हो तो अपने दोस्तों में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक में, हर जगह इंस्टाग्राम में लिंक को ज़रूर शेयर करना क्लास की, जिससे कि हर कोई पढ़ सके और हम आपको सारे सब्जेक्ट बिल्कुल फ्री में पढ़ा सके। यूट्यूब पे कोई कोचिंग नहीं करना, तुम्हें कहीं नहीं जाना है, घर बैठे पढ़ना है, सिर्फ मोबाइल रिचार्ज करना है, मज़ा भी लेना है, चैटिंग भी करना है, बात भी करना है, सब कुछ करना है, साथ में पढ़ाई भी करना है। मम्मी पापा का मोबाइल मांग के लाए हो तो भैया पढ़ने के बाद दे देना, नहीं लात भी खाओगे फ्री में। हाँ चलो, बेटा जीन पाउल, तुम्हारा बिना सब्सक्राइब के कमेंट ही नहीं आता। हम्म वो तो मुझे पता है। चलो तो अब इसको हल करना है, कैसे करेंगे यहाँ से समझो। विशाल प्रजापति, ठीक है, सिक्सटी फोर है ना। ये बताओ मुझे, ये चीज़ जानते हो ना कि नहीं तुम? सभी जानते हो फैक्टर करना, गुणनखंड करना सभी जानते हो? हाँ, गुणनखंड करना सभी जानते हो ना बच्चा, कि नहीं जानते हो बताओ? जानते हो ना? हाँ चलो ठीक है, फटाफट चलो चलो एक मिनट थोड़ा सा रुक जाओ भाई। तो चलो हम फिर से आ गए हैं, थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, पानी वाले आए हुए थे और कोई आज है नहीं, सब गए हैं घर और आ जाएंगे सब, लेकिन मुझे तो सब कुछ झेलना है ना यहाँ पे। चलो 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 चलो, देखो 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 बच्चा, तो ये तुम्हें मालूम है कितनी बार आया, छः बार। कितनी बार आया, छः बार। तो हम लिख सकते हैं चौंसठ को दो का घात छः। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं? हाँ लिख सकते हैं ना। यहाँ पर माउस पकड़ने जा रहे हैं, बड़ा गधा है यार तू। देखो ये क्या हो गया, एक बटा दो। तो बच्चा इसे तुम ऐसे लिख सकते हो दो और इसकी घात छः और ये एक बटा दो। यहाँ पे समझो, हाँ ये घातों घातों की आपस में लड़ाई होगी, ये कट जाएगा, फाइनल में आएगा टू का पावर थ्री, और टू का पावर थ्री का मतलब क्या होता है बेटा, आठ होता है। कितना आएगा आंसर, एट आएगा। ठीक है, सबको समझ में आया? सबको समझ में आया? जल्दी बोलो यस यस यस, सभी को आया? चलो फटाफट बोलो। चलो तो ये आपका फर्स्ट पार्ट इसमें का हो गया बच्चा। इसमें का सेकंड पार्ट देख लो राजा। सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, थर्टी टू, इसकी पावर वन अपान फाइव।
इसको समझो, एक बात बताओ, अगर बत्तीस का गुणनखंड करें जैसे चौंसठ का करे थे, हम्म, ये करे थे ना, इसमें छः बार दो आया था, तो बत्तीस में कितनी बार दो आएगा भाई? बत्तीस में कितनी बार आएगा? देखो समझो, यहाँ पे समझो, ये जो दांत निकाल रहे हैं ना बेटा, मंजन वंजन कर लिया करो, हाँ दांत में तो लगा हुआ है तो तुम निकाले जा रहे हो बड़ा बड़ा, हाँ चलो सेकंड पार्ट देखो। देखो मैं इधर उधर जब डोलता हूँ ना, तुम छाप लिया करो फटाफट। रंजू देवी लग रहा है मुँह धुली हो आज, हाँ क्योंकि तुम्हारा भी दांत बाहर निकल रहा है। हम्म, मुँह धुल लिया करो कभी कभी गर्मी में, नहा लिया करो संडे संडे। हाँ देखो यहाँ पे समझो, दो का घात ये पाँच हो जाएगा। अब मैं नहीं बताऊंगा काहे हो जाएगा बच्चा। देखो अगर तुम बत्तीस से ले लो, बाकी मिटा दो, ये हमें बत्तीस का ही करना था, तो कितनी बार, पाँच बार हुआ ना, हाँ पाँच बार हुआ, सिंपल सा है। और ये एक बटा पाँच, ठीक है। अब देखो समझो भाई, सिंपल सा है, टू ऐसे ही लिख लोगे और ये फाइव ऐसे ही रहेगा इसकी खोपड़ी पे, हाँ खोपड़ी पे चढ़ा रहेगा, इंटू ये वन अपान फाइव, याद रखना वन अपान फाइव ऐसे लिखना, हाँ पाँच से पाँच कट जाएगा, फाइनल में कितना आएगा, दो का घात एक आएगा, मैं चाहे लगाऊं चाहे ना लगाऊं, मेरा मन, दो उत्तर आएगा। अरे ये आंसर वाला ए लिखा हूं, नहीं तो तुम कुछ और समझ रहे हो। कितना आएगा, दो। चिराग आ रहा समझ में? हम्म समीक्षा कुमारी, रवीश रंजन, ललित, पब्ज लाइट स्टीमर, दीक्षा, सबको समझ में आया? छाप लो छाप लो छाप लो जल्दी जल्दी से। अरे कम से कम कुछ ना करो तो छापा तो करो तेजी से। चलो निशा यादव आ रहा समझ में, आशीष कुमार, सबको समझ में आ रहा बच्चा? चलो देखो एक बात मैं बार बार बताता हूँ, ये क्लास शाम को सात बजे से रोज होती है, बिल्कुल फ्री होती है। अपने सभी दोस्तों को बता दो कि पूरा कोर्स फ्री पढ़ाया जाएगा, लेकिन तुम क्या करोगे, सभी दोस्तों के साथ आओगे, सबको लेके आओगे, सबको शेयर करके, अपने घर में जितनी मोबाइल है ना, लड़ाई झगड़ा करके, नोट खचोट के लौट जाया करो मिट्टी उट्टी में, खोपड़ी में गोबर लगा लिया करो, नहीं मुझे सारी मोबाइल चाहिए जितनी घर में है, सब में चलाया करो वीडियो, समझ रहे हो ना, सारी मोबाइल में एक साथ वीडियो चलना चाहिए। और उसके बाद फिर जितने ज़्यादा बच्चे देखेंगे ना, उतना ही बेहतरीन क्लास आपकी हम चलाएंगे यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री। चलो तो ये अभी तक दो पार्ट हुआ ना, तीसरा पार्ट का आंसर अब तुम सब बताओगे एक एक, अब मैं नहीं बताने वाला हूँ। 125 इसकी घात है बच्चा एक बटा तीन, क्या है वन अपान थ्री। चलो इसका आंसर बताओ कितना आएगा।
प्रीति सिंह बोल रही मेरा बीएफ भी देख रहा है। काफ़ी समझदार हो आप लोग, काफ़ी प्रोग्रेस कर लियो, हम ही लोग पीछे निकल गए थे भाई। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। बी एफ जी एफ सब लोग देखो, हाँ बस लात खाने से बचे रहना घर वालों से, बाकी सब ठीक है। कहीं तुम्हारे पापा ना देख रहे हो। चलो ये हो गया। अब देखो इसका आंसर मैंने पूछा, कोई बताया? अब है मोदी, भाई मोदी जी आप आ गए, बहुत अच्छी बात है, जय हो। पूजा, संकेत, जितेंद्र, विशाल, नीतीश भाई, ठीक है। चलो तो बहुत से बच्चे बता रहे हैं कि इसका आंसर फाइव आएगा। कितना आएगा? फाइव आएगा। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे। तो हाँ पाँच आएगा, ठीक है, सही है। ये बच्चा इसमें का सेकंड वाला है, नहीं पहले वाला है, तो इसको कर लोगे कि बताऊं? कौन कौन चाहता है कि मैं बताऊं? जो जो चाहता है कि मैं इसको बताऊं वो बोले हाँ। बताऊं कि ना बताऊं? हम्म बताऊं कि ना बताऊं, क्या कह रहे हो? हम्म चलो देखो बच्चा यहाँ से समझो, इसको भी वैसे करना है सिंपल सा। 125 को हम लिख सकते हैं क्या? भाई इसकी घात तीन लगी है, हाँ सही है। 125 को हम लिख सकते हैं पाँच का घात तीन, बोलो लिख सकते हैं ना? और बच्चा इसकी घात जो खोपड़ी पे एक बटा तीन लगी थी ये कहीं नहीं जाएगी, ये वैसे ही रहेगी। फाइनल में जब हम कोष्टक खोलेंगे तो ये घात तीन और ये एक बटा तीन ऐसे हो जाएगा। इसका तीन से तीन कट जाएगा, बराबर पाँच की घात एक आएगा, और मैं पाँच की घात एक लिखता नहीं हूँ, उससे कोई मतलब है नहीं, तो पाँच आएगा। समझ गए ना? सबको समझ में आया? एकता भारती आया समझ में? निप्पू तुमको भी आ गया ना? ऋतिक, नीरज, चलो तो ये आपके हो गए, पहला का सारा पार्ट हो गया। दूसरा का शुरू करें, हम सब लगवा देंगे, एक एक पार्ट लगवा देंगे, तुम छाप लो सब। लेकिन सैटरडे को टेस्ट होगा, अगर टेस्ट में ना बता पाए तो फिर क्या करेंगे जानते हो? हम्म सैटरडे को टेस्ट होगा, याद रखना, हर सैटरडे टेस्ट होता है, एवरी सैटरडे, प्रत्येक सैटरडे टेस्ट होगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा का पहला पार्ट आ जाओ, एक्सरसाइज 1.6, प्रश्नावली 1.6, क्वेश्चन नंबर दो, पार्ट नंबर वन। नौ का घात दो बटा तीन, इसका आंसर कितना आएगा? हाँ जल्दी बताओ सभी बच्चे, देर ना करो भाई, पाँच घंटा मत लगाया करो यार, ऐसे बिल्कुल मज़ा नहीं आती जान लो। अगर तुम लोग क्लास को फटाफट लाइक करो ना, ज़्यादा बच्चे आ जाएं, अभी दो सौ बच्चे प्लस हो जाए ना, देखो हम इस क्लास को आज पार कर देंगे, पूरा नौ बजे तक पढ़ा दें। फटाफट एक बार काम करो, आप लोग एक बार शेयर करके आओ जो नए नए साथी आए हैं तो। आज मेरा मन है चला दूँ नौ बजे तक, ढाई घंटा पढ़ा दूँ, हाँ पूरा एक चैप्टर खत्म हो जाए, वन वाला टू वाला शुरू कर दें, सही रहेगा ना। देखो जितना मैथ पढ़ोगे उतना आएगी, याद रखना, जितना पढ़ोगे।
एकदम परेशान कर दिया मुझे। हम्म बोलो चल रहा है ना? हाँ हाँ क्या बताऊं यार, ये इंटरनेट वाले ना बीच बीच में डिस्टर्ब कर देते हैं, सारा दिमाग चाट लेते हैं।
बोलो चल रहा है ना?
हम्म सारा दिमाग ख़राब कर देते हैं सब। चेतन आनंद ठीक है, चल गया। देखो दो सौ के लगभग पहुंच गए थे सब बच्चे, लेकिन सारा मूड ख़राब कर दिया, मतलब एकदम दिमाग डिस्टर्ब कर दिया इंटरनेट। इसको मैं आज हटाता हूँ। ये रेल वायर का इंटरनेट है, कोई मत लगवाना, मैं ये बोल रहा हूँ। हाँ रेल वायर का वाईफाई है, कोई भी मत लगवाना। ये ब्रॉडबैंड बड़ा घटिया है, बीच बीच में डिस्टर्ब कर देता भाई, और कई दिन किया ये। चलो क्या बताऊँ, बच्चे तो ढेर सारे भाग गए, कहाँ गए भाई? हाँ बोलता हूँ कि थोड़ा सा अगर इंटरनेट गड़बड़ करता है तो मत जाया करो, मत जाया करो, फिर भी निकल लिए। चलो ठीक है, मैं इसको बता देता हूँ, जाओ जिसको पढ़ना है पढ़ लो। देखो बच्चा nine into two upon three है ना, तो नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री का पावर टू, क्यों? तीन थ्री का नौ होता है ना, लिख सकते हैं ना। हम्म और बाहर से क्या है दो बटा तीन, बाहर से क्या है दो बटा तीन। तो फाइनल में बच्चों क्या हो जाएगा ये भाई, मुझे तो नहीं लग रहा है कटेगा ही नहीं। हाँ यही था क्वेश्चन, कुछ और था, तीन बटा दो था। ओ ये उल्टा है, ये तीन बटा दो था भाई, तभी तो मैं सोचा थ्री अपान टू है, इसको लिखो। ठीक है, तो फाइनल में हम इसे लिख सकते हैं तीन का घात दो और ब्रैकेट के बाहर वाला जो तीन बटा दो है ऐसे, ये दो से दो कट जाएगा, तीन का घात तीन, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, इसका आंसर आएगा। किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। रंजू देवी आ रहा समझ में, ललित मिश्रा, नीतीश भाई, सबको समझ में आ रहा है? यार ये इंटरनेट ना बहुत दिमाग चाट लेता बीच बीच में साला, मतलब चला जाता है एक बार ना खोपड़ी ख़राब कर देता। देखो फिर आ गया, मतलब अभी चला गया था फिर से आ गया, सारी अपनी मतलब एक्टिविटी दिखा के फिर आया। चलो
देखो समझो, थोड़ा बहुत फंस रहा होगा वीडियो। तो ये समझ में आ गया सभी बच्चों को, लिख लो भैया, इसका दूसरा पार्ट लिख लो। जितने भी स्टूडेंट पुराने हैं उनको पता है कि बच्चों हमने आपको घातांक का नियम बताया था, बताया था ना बच्चा, बताया था ना घातांक का नियम। अगर आपने घातांक का नियम पढ़ा होगा तब फिर आपको इसमें कोई समस्या होने वाली है नहीं, नहीं पढ़े तो फिर भगवान ही मालिक हैं आपके यहाँ। मैं कमेंट देखूं कहाँ से रखता हूँ, एक मिनट रुक जाओ भाई। हाँ, नाइन का पावर थ्री बाई टू, कल मैं इसको बताया तो था लेकिन आज मैं फिर बताऊंगा क्योंकि मैं पहले क्वेश्चन से ही करूंगा। नाइन का पावर थ्री बाई टू, चमक कुछ ज़्यादा है क्योंकि आज कुछ हमारे यहाँ पे फ़ोटो कैप्चर वाले आए थे तो उन लोगों ने काफ़ी ब्राइटनेस बढ़ा लिया था, जिस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को कम दिख रहा होगा। तो सेटिंग कुछ लोगों ने कुछ डिस्टर्ब कर दिया यहाँ पे। आ, चलो ठीक है, अब सही होगा। तो क्या भाई फ़ोटो कैप्चर वालों में से भी कोई जुड़ा है क्या? हम्म? हिमांशु वर्मा, अर्पित यादव, गणेश वर्मा, कपिल, आनंद मधेसिया, सबके कमेंट आ रहे हैं, सभी का कमेंट मुझे दिख रहा है। रंजू देवी, प्रियंका, सुरेश और पूजा दंगी, ये क्या भेज रहे हो भाई दंगी? हाँ, दिलीप, राजकुमार तिवारी, सबके कमेंट आ रहे हैं। जो भी बच्चे जुड़े हैं मुझे सबके कमेंट दिख रहे हैं। ठीक है, तो बच्चा आगे बढ़ें। मुझे लग रहा है हंड्रेड बच्चे लगभग होने वाले हैं। निशा यादव समझ में आ रहा है? तंबीर शर्मा, पवन यादव, सबको समझ में आ रहा है ना? तो बच्चा देखो यहाँ पे समझो अब मतलब की बात जो हम आपको बताने वाले हैं। कल मैंने आपको घातांक का नियम बताया था ना, फैक्टर करना आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो, किसी को कोई समस्या तो है नहीं। तो देखो नाइन का पावर थ्री बाई टू है, तो बच्चा हम जो नाइन है उसको लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं? इसमें किसी को कोई आपत्ति हो तो बताओ। नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो भैया ये चाचा जो ऊपर चुरकी पे बैठे थे ये तो कहीं जाएंगे नहीं, ये थ्री अपान टू ऐसे ही रहेंगे। हाँ, और मैंने ये भी बताया था आपस में क्या होता है, घातों घातों का गुणा हो जाता है। तो ये थ्री इंटू इसकी जो घात है ये बाहर जा सकती है, तो दो गुणा ये आपका तीन बटा दो हो जाएगा। आप दो से दो काट दोगे तो तीन का घात तीन आएगा फाइनल में, और लास्ट में अगर हम बोलें तो सत्ताईस आएगा। सबको समझ में आया? ललित मिश्रा आया समझ में? हाँ, चलो जल्दी से आप लोग इसे नोट करो, फटाफट आगे बढ़ते हैं। हाँ।
रखें फिर इसको साइड रखें, हटाएं। आप सभी जितने भी बच्चे जुड़े हो फटाफट इसे व्हाट्सएप पे शेयर करके आओ, नहीं तो क्लास चलेगी नहीं, जान लो हम नहीं पढ़ाएंगे। अभी हंड्रेड बच्चे नहीं हुए हैं। हम्म, फटाफट शेयर करके आओ, ऐसे मजा नहीं आ रही, मजा नहीं आ रही जान लो, क्योंकि आप लोग क्लास को ना लाइक कर रहे हो ना शेयर कर रहे हो। ऐसे हम कब तक पढ़ाएंगे, फिर ज़्यादा देर तक नहीं पढ़ाएंगे बच्चा। तुरंत फटाफट लाइक करो, ये कहना ना पड़े। आप लोगों की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, आप उसे लेके चलें। कुछ आप करें कुछ हम करें, मिल करके देश को आगे बढ़ाएं। हम्म, चलो थर्टी टू, थर्टी टू इसकी पावर है टू अपान फाइव, दो बटा पाँच। इसका उत्तर कितना आएगा कोई बताए जरा सोच के फटाफट। अंशु यादव भाई सभी जल्दी से बच्चे देखो यार, यहाँ पे कहना और टाइम वेस्ट करना बिल्कुल अच्छा नहीं है। आप सभी जितने भी साथी जुड़े हो अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो, फेसबुक पे, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जहाँ जो भी आप चलाते हो वहाँ पे भेज दो, शेयर कर दो। जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतनी बेहतरीन क्लास चलेगी। हमारा भी दिल करेगा अंदर से पढ़ाने का कि मैं आपको पढ़ाऊँ। हाँ समझ रहे हो ना? हम्म, चलो मोनू भाई, राज मिश्रा, तो मैं थोड़ा सा वेट कर रहा हूँ, आप लोग शेयर करके आओ, तब तक इसका आंसर बताओ। जिनको समझ में आ रहा है इसका उत्तर दें, और जो बच्चे शेयर नहीं किए फटाफट शेयर करके आए। गणेश वर्मा बोल रहे हैं सर इससे पहले यूट्यूब पर पढ़ी क्लास देख लें। हाँ बिल्कुल, अगर इसके पहले की क्लास देख लोगे तो और अच्छी बात है, नहीं देखोगे तो फिर कोई बात नहीं है। हाँ जल्दी करो भैया, देखो मैं रुका हूँ कि सभी शेयर करके आओ, सौ के ऊपर करो जल्दी, दिमाग मेरा खराब होगा ना तो मैं बंद करके चला जाऊंगा अभी तुरंत, जान लो। हंड्रेड के ऊपर अभी नहीं जा रहे बच्चे, नहीं पढ़ना चाहते तो मैं क्यों पढ़ाऊंगा बताओ। इसलिए मैंने बेसिक वालों को बंद कर दिया, बेसिक वालों को मैंने बंद कर दिया क्योंकि वो शेयर नहीं करते थे, शर्माते थे। हमने कहा बेटा मत शेयर करो, हाँ मत शेयर करो, हम पढ़ाएंगे ही क्यों। तो फटाफट शेयर करके आओ तुरंत, सभी अपने व्हाट्सएप स्टेटस में लगा दो, लिख दो क्लास नाइन्थ की मैथ, जिनको जिनको पढ़ना है आके देखो लाइव, बिल्कुल फ्री, इसमें एक फूटी कौड़ी नहीं देना तुम्हें। चलो इसका थर्टी टू का पावर टू अपान फाइव। अब यहाँ पर आप लोग समझो, थर्टी टू, थर्टी टू को हम लिख सकते हैं बच्चों दो का घात के रूप में लिख सकते हैं ना। थर्टी टू को हम दो का घात पाँच लिख सकते हैं कि नहीं, पहले ये बताओ मुझे जल्दी से, हर कोई बताए। देखो बच्चा इधर साइड में समझो, अगर मैं बत्तीस का आपसे फैक्टर करने को बोलूं तो आप लोग कर लोगे बड़े प्यार से। देखो ये दो से काटोगे सोलह आएगा, फिर दो से काटोगे आठ आएगा, फिर चार आएगा, फिर दो आएगा और फिर एक आएगा। इस तरह से अगर आप देखो तो इसके पांच फैक्टर हो रहे हैं दो दो के रूप में ना।
पाँच ही तो हो रहे हैं ना। तो बत्तीस को हम लिख सकते हैं दो का घात पाँच। इनको अलग कर दो, इनका काम अलग है, इनका काम अलग है, ये इधर अलग है, ठीक है। इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ये क्वेश्चन अलग था, ये अलग है। तो बच्चा जब इसको हम दो का घात पाँच बत्तीस को लिख सकते हैं तो ये इसके बहरे दो बटा पाँच भी तो लगा था ना, या फिर इसको ऐसे लिख लो तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। ये बत्तीस की जगह पे मैंने इसको लिखा है, ये दो बटा पाँच ऐसे लिख लिया। सबको समझ में आया ना बच्चा? देखो आप लोग शेयर करो ना तो पाँच सौ हजार बच्चे भी जुड़ जाएंगे, मुझे पता है। देखो पचहत्तर का दूना बच्चे हो गए ना, डेढ़ सौ हो गए तुरंत। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा टाइट ना करूं तो तुम लोग भूल जाते हो, फिर ऐसे मज़ा नहीं आती ना यार। देखो आप लोगों को भी समझ के चलना है, हमें भी समझना है, तभी कुछ होने वाला है। चलो तो अब ये दो का घात ये पाँच और कोष्ठक खोल दो, ये दो बटा पाँच इसके साथ में आ जाएगा ऐसे, पाँच से पाँच कट गया तो भैया दो का घात दो हो जाएगा बाबू। दो का घात दो का मतलब क्या होता है, चार। इस तरह से आपका फोर क्या हो गया, आंसर हो गया। सबको समझ में आया ना? तुरंत लिखते चलो। आप देख रहे हैं क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स बिल्कुल फ्री लाइव, शाम के सात बजे से रात के आठ बजे के बीच में डेली देख सकते हो। सैटरडे को टेस्ट होगा, इस बात को अपने दिमाग में जेहन में बसा लेना, क्योंकि पढ़ लिख के आना नहीं बहुत मार पड़ेगी शनिवार को। हम्म सूरज समझ में आ रहा है? नरेश रोट, मानवी सिंह, ललित कुमार, सबको आ रहा है ना बच्चा? हम्म तो चलो फिर फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट हो गया आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा, एक्सरसाइज 1.6। तो थर्ड पार्ट पे आ जाओ। देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, बिल्कुल ईमानदारी से पढ़ना है। मैथ में हम गारंटी लेते हैं आप टॉप करोगे, पूरा का पूरा पूरा अंक पाओगे, लेकिन उसके लिए ईमानदारी से पढ़ना होगा। ये नहीं कि चारों तरफ इधर उधर करोगे, लीपा पोती करोगे तो कुछ नहीं होगा। अगला सोलह का पावर तीन बटा चार क्या है भैया? अगला है बच्चा सिक्सटीन का पावर थ्री अपान फोर। इसका देखो क्या करेंगे, कोई बताए एनीवन? आनंद, जेके लाइट बच्चा काहे दांत निकाल रहे हो? मंजन वंजन कर लिया करो, कभी कभी धुल लिया करो। हाँ तो सोलह को हम लिख सकते हैं बच्चा दो की घात चार, बोलो लिख सकते हैं ना? सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं, वी कैन राइट एच दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, ठीक है। तो अगर सिक्सटीन की जगह पे हम इतना लिख सकते हैं तो फिर हम फाइनल में क्या नहीं कर सकते हैं वो समझो। सोलह की जगह पे इसको लिख सकते हैं बच्चा, तो ये कोष्ठक के बाहर तीन बटा चार, हाँ तो ये हो जाएगा दो की घात चार गुणा ये तीन बटा चार, चार से चार कट गया, दो का घात तीन बराबर दो दूना चार दूना आठ। इसका सही आंसर किसी ने बताया भाई? कपिल ने बताया है, पूजा दंगी ने बताया है, सूरज सरोज, अभिषेक, शिवम, सुमित पाल और बम बम शर्मा, जसविंदर सिंह, ये सभी नाम हैं, इतने इतने खतरनाक खतरनाक नाम है जो मैं बोल रहा हूँ। चलो तो प्रिय बच्चों, आप में से जो भी नए नए बच्चे जुड़े हैं वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके और इस क्लास को लाइक कर दें, यह आपकी जिम्मेदारी है, जिससे कि आपको डेली क्लासें मिल सकें, ठीक है। और मैं सामने से अगल बगल होता हूं तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। हेलो, हाँ बताइए क्या समस्या है? हाँ तो ठीक है, आप इंतज़ार करिए, आप रात आठ बजे फ़ोन करिएगा, ठीक है? हाँ ठीक है, ओके। तो हो गया इतना, चलिए देखिए इसी में मुझे बहुत कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ता है। मिटाऊं? संकेत बच्चा कमेंट आ रहा बेटा तुम्हारा, कमेंट आ रहा है, इसको लिखो। ये बताओ इसका चौथा पार्ट कर लोगे? सभी बच्चे एक सुर में जवाब दो, क्या ये क्वेश्चन आपकी किताब में मिल रहा है? बोलो हाँ या नहीं। क्या ये क्वेश्चन आपकी किताब में मिल रहा है? अगर नहीं मिल रहा है तो मैं उसकी भी दवाई बता रहा हूँ तुम्हें, टेंशन मत लेना एक भी प्रकार का। कोई भी बोर्ड है, चाहे आप एमपी से हो, यूपी से हो, झारखंड से हो, बिहार से हो, केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, कहीं से भी हो, लेकिन इंडिया से होने चाहिए, ठीक है। पूरे देश के बच्चे इसको पढ़ते हैं, सबके बुक में मिलता है ये, क्योंकि जो नाइन्थ का सिलेबस है, जो पैटर्न है बेटा, वो एक ही है, पैटर्न एक है, केवल राइटर की किताबों के आधार पे थोड़ा थोड़ा आगे पीछे कर देते हैं अपनी दुकान चलाने के लिए, ठीक है। चलो ठीक है बच्चा, तो जिनके में नहीं मिल रहा वो क्या करेंगे, मैं उनके बारे में बात करूंगा। पहले आप अगला लिख लो, तब जिनकी किताब में नहीं मिल रहा है मैं उनके बारे में बताऊंगा। अभी सुनो, देखो बच्चा सुनो, तुम सुनो इधर, इसको लिखो पहले, इसका आंसर कितना आएगा? माइनस वन अपान थ्री। देखो एक चीज, चाहे माइनस वन अपान थ्री लिखो तुम और चाहे ऐसे लिखो, ऐसे, दोनों का मतलब एक ही होता है, लेकिन कभी भूल से भी इसको ऐसे मत लिखना। इन दोनों का मतलब एक है, चाहे इसके सामने माइनस लगाओ चाहे इसके खोपड़ी पे लगाओ, लेकिन अगर नीचे लगा दोगे तो फिर वो अलग हो गया, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो बच्चा जिनकी किताब में नहीं मिल रहा है उनको ये समझ के चलना है कि संख्या पद्धति एक ही है, नियम एक ही है, कंसेप्ट एक ही है, क्लास नाइन्थ में नंबर सिस्टम सबके किताब में है, घातांक का नियम वही है। तो अगर आप इसको सबको सीख जाओगे और मान लो पहले चैप्टर में आपका संख्या पद्धति नहीं है, दूसरे की बजाय तीसरे में है, चौथे में है, तो अपच नहीं होगी, पलट नहीं जाएगा, हाँ हजम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए सीखो, केवल चीज़ों को समझो, आप अपना क्वेश्चन खुद से कर लोगे। जैसे उदाहरण के लिए मैं बताऊं हमारी एनसीईआरटी में सोलह का घात तीन बटा चार है। अब तुम्हारी किताब में मान लो चौसठ का घात इसमें पाँच बटा आठ है, तो क्या तुम नहीं कर पाओगे? हाँ बोलो भैया, अगर नियम ये तुम सीख गए हो कैसे हुआ था तो तुम इसको भी तो कर लोगे ना। इसलिए नियम सीखो, क्वेश्चन के पीछे मत पड़ो हाथ धो के कि हमारे में नहीं मिल रहा है, तुम्हारे में तो पाँच लिखा, हमारे में तो तीन लिखा है, फिर ऐसे खोपड़ी पीटते रहोगे, मिलने वाला नहीं है। चलो आगे बढ़ें, सबको समझ में आ रहा भाई? विशाल कुमार प्रजापति। तो देखो बच्चा, इसकी घात जो है वो माइनस में लगी है बाबू, क्या लगी है? माइनस में लगी है। माइनस वाले के बारे में मैंने आपको पहले बताया था ना, हम्म क्या बताया था? माइनस घात कब होती है? हाँ, देखो बच्चा यहाँ पे समझो तुम क्या समझना है। आ, मैंने बताया था कि अगर कहीं ए का पावर माइनस का यम लिखा है, इसका मतलब ये होता है। बोलो बताया था कि नहीं? सभी बच्चे बताओ। जो बच्चे क्लास देखे हैं उनको मालूम है, जो नहीं देखे लल्लू लाल अभी आए हैं इसे ताक रहे हैं, उनकी तो बात ही अलग है। ये मैंने बताया था। अगर माइनस में कहीं घात लगी है इसका मतलब वो नीचे का पार्ट है, वो ऊपर गया है, ठीक है। और हाँ, अगर कहीं ऐसे है ए का पावर माइनस यम है, इसका मतलब ये दबा के नीचे रखा गया, इसको ऊपर ले जाओगे तो प्लस हो जाएगा। अब मतलब समझो ये घातांक का नियम है बच्चा, ठीक है। क्या है ये? ये घातांक का नियम है भाई। पांडे जी आ रहा समझ में? काजल कुमारी, कमलेश, सबको समझ में आ रहा ना? चलो देखो, तो अगर तुम ये कहानी सीख गए हो तो मुसीबत कौन सी है? हाँ, मुसीबत तो कोई होनी नहीं चाहिए फिर दादा। हाँ, अरे मुंह धुल के बैठो, माछी लग रही कुछ लोगों के मुंह में। हाँ, मुंह धुल के बैठा करो साफ सफाई से तो समझ में आएगा, इसे नहीं। चलें आगे बढ़े, देखो समझो। अच्छा, इसमें से कौन कौन आज नहाया नहीं है? हम्म, ईमानदारी से बताना, जब से कोरोना आ गया ना तुम लोग को बड़ी मजा है। स्कूल जाते थे तो छोटे बच्चों को गुरुजी पकड़ पकड़ पीटते थे, नहाया नहीं है, बाल कंघी नहीं करा है। अब तो मजा है, चाहे गोबर लगाए रहो मुंह में कोई दिक्कत नहीं। हाँ, नहाने को घर वाले बोलेंगे नहीं, तुम नहाओगे नहीं। चलो देखो, इसको क्या होगा, पाँच की घात तीन। एक बात बताओ, 125 को हम पाँच का घात तीन लिख सकते हैं कि नहीं? बोलो, लिख सकते हैं कि नहीं? संकेत कुमार मुझे लग रहा नहीं नहाया, बहुत मुंह बना रहा है। इसको लिख सकते हैं ना? लिख सकते हैं पाँच का घात तीन ना? तो भैया देखो यहाँ पे पाँच का घात अगर इसको तीन लिख सकते हैं तो हम यहाँ भी तो लिख सकते हैं, का वहीं बगल में लिख सकते थे का? हम्म, तो बच्चा ये तो मैं ऐसे लिख दिया, इसके अलावा जो इसकी घात लगी है माइनस वन अपान थ्री, इसको ऐसे रहने दो, इसको ऐसे रहने दो, कुछ मत करो, बिल्कुल मत छेड़ो इसको। अब नीचे बढ़ो, धीरे धीरे खिसकते रहो, नीचे की तरफ को आते रहो, समझते रहो बच्चा। अब ये पाँच का घात जो तीन था ये गुणा में है माइनस का वन अपान थ्री, यहाँ से तुम समझो ये तीन से तीन कट गया, खत्म हो गया, तो पाँच का घात माइनस का एक है। अब देखो बच्चा, अगर सिर्फ पाँच की घात एक होता तब तो हम एक को मारते दो हाइट उधर चला जाता, उनसे कोई मतलब नहीं था। मतलब अगर ये सिर्फ माइनस ना होता, ओनली माइनस ना होता, तो हम इसका उत्तर पाँच लिख सकते थे, इसमें कुछ नहीं करते। लेकिन यहाँ पर तुम्हें समझने लायक है, अगर चिन्ह यहाँ पे माइनस बचा है तब तुम इसको ऐसे आसानी से नहीं छोड़ सकते हो, संभव नहीं है इसको छोड़ना आसानी से। तो बच्चा हो, अगर ये माइनस लगा है राजा तो इसका मतलब ये है, आगे देखो ये एक बटा पाँच है बस। अरे एक अरे खोपड़िया पे एक घात लगा दो तब वो कोनो फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो चाहे तुम एक बटा पाँच लिखो चाहे ऐसे लिखो, हाँ ये मतलब एक है सबका। इसको एक बटा पाँच लिख दो सीधा सीधा। अच्छा उत्तर मतलब वो मिला लो दादा, आ रहा है कि नहीं? हाँ मिला लो, मिल रहा है ना। मैं आगे से हट जा रहा हूँ, छापो फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लो चाहे छाप लो, मैं आगे से बगल हो गया हूँ कुछ सेकंड के लिए। बच्चा जल्दी करो। जितने भी हमारे नए खिलाड़ी जुड़े हैं वो जान लें, ये प्रोग्राम शाम को सात से आठ के बीच लाइव होता है, रोज याद रखें, बाद में नहीं पढ़ पाओगे बेटा। सात बजे से आठ बजे के बीच तुम्हें जुड़ना ही होगा। हाँ, और हाँ, जुड़ने के बाद तुम्हारा काम है कि सेशन को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करोगे। एक ही दिन सब्सक्राइब होगा दादा, नहीं रोज करो, एक ही दिन होगा। हाँ, क्लास रोज लाइक करोगे, शेयर रोज करोगे, लेकिन सब्सक्राइब सिर्फ एक रोज करोगे बस, जिस दिन आए हो। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। विशाल सिंह, समझ में आ रहा बेटा कुछ तुम्हें? कुछ बुझा रहा कि ना बुझा रहा है? हम्म, चलो इसको मिटाता हूँ फिर। अब ये बताओ इसमें कोई और पार्ट बचा है क्या? हाँ भाई देखो, जो सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चे हैं, चाहे वो दिल्ली से हैं, चाहे वो महाराष्ट्र से हैं, एमपी से हैं, मुंबई से हैं, मतलब कहीं से भी हैं, उनके बुक में क्वेश्चन सेम टू सेम है। हमारे जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनमें लिखा है मान ज्ञात कीजिए, उनमें लिखा है मान ज्ञात कीजिए, सीबीएसई वालों में लिखा है फाइंड द वैल्यू। बस इतना ही अंतर है बेटा, क्वेश्चन ऐसे ही है, सब वही है। उसमें लिखा है मान ज्ञात कीजिए, उसमें लिखा है फाइंड द वैल्यू, बस सारी वैल्यू वैल्यू ऐसे लगाना है, करना सब वही है। चलो, तो इंग्लिश मीडियम या हिंदी मीडियम सबका वही है। लाला राम चौधरी, भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि चौधरी का कमेंट ना आए? चौधरी का कमेंट ना आए तो क्लास का कोई मतलब ही नहीं। चलो।
अब तीसरे क्वेश्चन पे चलो, सभी किताब पहले पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो, चलो एक एक थप्पड़ मारेंगे जान लो, चलो पढ़ो। देखो क्वेश्चन जितनी बार पढ़ोगे उतने समझ में आएगा। कुछ ऐसे नालायक होते हैं जब हम पढ़ाते थे, रोज रोज यही बोलते हैं ना, अब सब यादें आती हैं क्योंकि ऑनलाइन चल रहा है, ऑफलाइन बंद हो गया, हाथ चुरचुराता रहता है, एक को मुक्का मारने को नहीं मिलता है ना। तो क्या होता था ना, जब पढ़ाते थे ना तो जो लड़का तो पढ़ने वाला है वो तो अगला क्वेश्चन होने के बाद तुरंत क्वेश्चन पढ़ता था, और जो नहीं पढ़ने वाला ना वो क्वेश्चन नहीं, वो तो क्वेश्चन हो गया, अब गुरुजी फिर से लगाएंगे तो हम फिर से छापेंगे, तब तक वो फ्री हो गया, कहीं कानाफूसी कर ले, कुछ उससे बात कर ले, कहीं उसके पेन चौंक दे, मतलब कुछ ना कुछ एक्टिविटी करे तब तक। हम्म चलो अगला ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीसरा। थर्ड नंबर देखो बच्चा, ये क्या कह रहा भाई, दुई का घात दुई बटा तीन, टू का पावर, वह हथवे से मिटावे पड़ेगा, टू अपान थ्री, इसके एकदम खोपड़ी पे है, याद रखना, चुरकी के ऊपर, हाँ। लेकिन ये थोड़ा कम अच्छा लग रहा है ना, ऐसे नहीं लिखा जाता बाप बेटा बराबर, नहीं, बाप का आकार बड़ा होना चाहिए, बेटा छोटा होना चाहिए। देखो समझो कैसे, दो का घात क्या है बच्चा, दुई बटा तीन, तो तुम घात को छोटा लिखोगे थोड़ा, ये नहीं कि दुई अगर ये इतना बड़ा है तो घात को इतना बड़ा लिखो, नहीं, इंटू टू का पावर वन अपान फाइव ऐसे है। इसका आंसर कोई बताएगा क्या मुझे? पूनम सिंह न्यू स्टूडेंट हैं, बिल्कुल आप पुराने हो जाएंगे कल से। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और शाम सात बजे लाइव आइए, डेली लाइव आइए, बिल्कुल क्लास छोड़ना नहीं किसी दिन, नहीं बहुत मार पड़ेगी, सैटरडे को टेस्ट होगा। अरे मार नहीं पड़ेगी, डराओ नहीं, ऑफलाइन तो आओगे नहीं तुम लोग, अब कोई दिल्ली से है कोई बिहार से है तो हम वहाँ मारने थोड़ी आएंगे तुम्हें। पढ़ो चाहे ना पढ़ो, जाओ अपना भला करने, हाँ समझ रहे हो ना। तो ये बात है। तो देखो अगर ईमानदारी से पढ़ोगे भाई नाम होगा, क्योंकि हम लोग नाइन्थ में हैं, अगर टेंथ में पढ़ रहे हैं ना तो बहुत सारी उम्मीदें हैं घर वालों की, माँ बाप की और उसकी उसकी ना, तो उस पर हम लोगों को क्या करना है, खरा उतरना है। इसका कोई उत्तर बताएगा? कमलेश, हम अच्छे लग रहे हैं, चलिए बहुत बहुत थैंक यू, कम से कम किसी को तो अच्छे लगे। वैसे ज़िंदगी में हम किसी को अच्छे लगते नहीं हैं, आज ही लग रहे हैं आपको पहली बार। देखो क्वेश्चन कौन सा है ये, आ, मुझे देखने दो भाई सही सही क्या कह रहा है अगला में। देखो कोई जाएगा नहीं, छठवां क्वेश्चन है ना, नहीं तीसरा है। तीसरा में क्या करना है, हम्म सरल करना है, इसमें भी कुछ नहीं करना है, सरल करना है। तो बच्चा जब आधार बराबर होता है बेटा, मैंने आपको एक नियम बताया था, फिर से उसे याद करो कि जब ए का पावर यम हो इंटू ए का पावर एन हो, तो मैंने बताया था क्या बच्चा, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, तो बच्चा ये यम प्लस एन हो जाता है। बोलो बताया था कि नहीं? अगर आधार समान है, घातें अलग अलग हैं, तो गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करती हैं। हाँ समझ रहे हो ना सभी? देखो चलो, तो इसमें भी क्या होगा, गुणा करने पे घातें आपस में जुड़ जाएंगी, ठीक है, घातें आपस में जुड़ जाएंगी। बच्चा ऑफलाइन क्लास फ्री में नहीं होती बेटा, ऑफलाइन क्लास का बहुत महंगा चार्ज है, ऑनलाइन में पढ़ो तुम फ्री, ठीक है। तो दो का घात ये हो जाएगा दो बटा तीन और प्लस एक बटा पाँच। चलो समझो आगे, अब इसको जोड़ो, पाँच दूना दस, तीन एक कम तीन, तो ये दो का घात कितना हो जाएगा भाई, दस प्लस तीन और तीन पचे ये पंद्रह। समझ रहे हो ना? अब जिनको भिन्न हल करनी नहीं आती उनके भगवान ही मालिक हैं, उन तो मैं क्या बताऊं, वो नहीं कर पाएंगे। ये तेरह बटा पंद्रह ये उत्तर आएगा, दो का घात तेरह बटा पंद्रह। पूजा आ रहा समझ में? साइंस की क्लास तो भैया कल से मैंने रख दिया है, पंद्रह तारीख से सुबह सात बजे। अब भगवान से विनती करो कि मैं सुबह छः बजे उठ जाऊं सो के, तब तो सात बजे आपकी क्लास चलेगी। मेरा दिल बहुत धड़क रहा है आज कि कल अगर मैं दस बजे सो के उठा तो बच्चे मुझे बहुत गरियाएंगे। हाँ समझ रहे हो ना? तो आज हम जल्दी सो जाएंगे, वैसे बारह एक बजे तक सो जाएंगे तो उठ जाएंगे। देखो यार, रात में अगर सोने में मान लो तीन चार बज गया तो आदमी कितना बजे उठेगा सोचो। जितना टाइम उठना है उतना टाइम तो सो रहे हैं, तो उठेंगे कब? हाँ नहीं, तुम ये मत सोचना कि हम भी आठ ही बजे सो जाते तुम्हारे जैसे, दस बजे उठते हैं। हम सुबह सोते हैं चार बजे, तब आठ बजे उठते हैं। हाँ चलो कल से चलेगा, कल से, कल से चलेगा, पक्का चलेगा, मैंने प्रॉमिस किया है, तो हम सोएंगे ही नहीं। हम बहुत ख़राब आदमी हैं। अगर सुबह जल्दी उठना है, मुझे लग रहा है कि हम नहीं उठ पाएंगे ना, तो हम लेटते ही नहीं, समझ रहे हो ना, लेटेंगे ही नहीं, तब तो बैठे रहेंगे ना, तब तो चलेगा, क्लास चला के तब सोएंगे आठ बजे। चलो ये हो गया, लिख लो इसको, छाप लो। सोमवीर शर्मा, इंटरनेट पुअर है भाई, इरफान अंसारी बोल रहे हैं, बेटा पुअर है तो क्या करें हम, मिटाएं, हो गया कहानी खत्म ना। अगला चलो देखो, इसको बाद में देखते रहना, इधर साइड में बढ़ो। वैसे बीचों बीच में लिखें तो अच्छा रहेगा, दो लाइन में लिखना ठीक नहीं है।
एक बात बताओ, सभी को समझ में आ रहा है? बोलो यस। जिनको नहीं आ रहा वो नो लिख के कमेंट करें तो मुझे पता चले कि हाँ किसको आ रहा किसको नहीं आ रहा है। सबको आ रहा है? देखो जो बीच में जुड़े हैं, कल क्लास नहीं देखे हैं, उनकी तो हमारी कोई गारंटी नहीं है। जो डेली देखेंगे उनकी हमारी गारंटी होगी, और जो बीच बीच में जुड़ेंगे ऐसे मेहमान की तरह उनकी हमारी कोई गारंटी नहीं, वो पढ़ें या ना पढ़ें। रोज पढ़ोगे तो हमारी गारंटी है, रोज पढ़ो, ठीक है, डेली पढ़ो बेटा, डेली। अगला क्वेश्चन आप लोग मुझे आंसर दो, फिर हम आपको बताएंगे। थोड़ा सा रुक जाओ, हाँ एक सेकंड रुक जा दादा, एक सेकंड रुक जा, थोड़ा सा रुक जा भाई, हम्म थोड़ा सा रुक जाओ। अगला क्या है, आप लोग इसका आंसर मुझे बताओगे तब हम कुछ बताएंगे तुम्हें। चलो एक बटा तीन सेकंड पार्ट है, क्या कह रहा है, वन अपान थ्री, और इसका पावर है वन अपान थ्री का पावर थ्री। क्वेश्चन ध्यान से देखो बेटा, अगर पढ़ना है तब। और बहरे से इसकी घात लगी है सात। इसको कितने बच्चे कर लेंगे? सभी बच्चे एक बार कोशिश करके देखो अपनी तरफ से, कर लोगे कि नहीं? हाँ जल्दी देखो फटाफट, चलो जल्दी करो, जल्दी करो फटाफट, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी जल्दी फटाफट बताओ कितना आएगा, कितना आएगा, कोई कर लेगा? देखिए मैं बताता हूँ, यहाँ पे समझो, देखो अगर आप लोग कोशिश नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है नहीं, ठीक है। अगर आप लोग कोशिश नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है नहीं। देखो समझो यहाँ पे कितना आएगा, देखो बहुत से बच्चे बता रहे हैं, जैसे संकेत बता रहे हैं, ठीक है। आप लोग ये मत सोचो कि मतलब नहीं आ रहा है या फिर हम नहीं कर पाएंगे, कोशिश करो आप लोग, कोशिश करो, ठीक है। अगर कोशिश नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है नहीं। देखो मैं बताता हूँ, एक मिनट जरा सोचो, इसको करना कितना आसान है, सिंपल सा है, वेरी सिंपल सा है भाई, वेरी सिंपल सा है। इसका आंसर जो नहीं बताएगा ना, बहुत बड़े गधे हो तुम लोग। एक बार कोशिश करके तो देखो ना यार। चलो फटाफट बताओ, जल्दी करो, जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट ट्राई करो, फटाफट ट्राई करो। इसका मैंने बहुत सारा तुम्हें बता दिया है। हम्म माइनस में घात आएगी इसका, माइनस में आएगा ना। देखो मैं बताता हूँ, इधर साइड समझो। देखो बच्चा, जब तुम्हें मैंने बताया था कि अगर वन अपान ए का पावर यम है, ये मैंने तुम्हें बताया था, तो घातांक का नियम होता है कि ये माइनस यम हो जाता है। तभी बोलो हाँ ये होता है, होता है ना। तब दादा जब ये जानते हो तुम, तो इनको करने में कौन हैरानी है, इनको भी तो हम ऐसे कर सकते हैं। वन अपान, अरे ये अपान कपान हटाओ, इसको साइड में करो, इसको साइड में करो। तो इसको हम फाइनल में तीन का घात माइनस तीन लिख सकते हैं, मतलब ये भिन्न खत्म हो जाएगी, ये फ्रैक्शन खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो ऊपर इसके साथ लगा है खोपड़ी पे, उसको वैसे रहने दो। अब गुणा कर लेंगे घात घात का, तो तीन का घात माइनस इक्कीस हो जाएगा। बस यही तो उत्तर हो जाएगा ना। अब इसमें कौन सी आफत है तुम लोगों को? हाँ बोलो, समझ में आया? देखिए अगर आप कंसेप्ट समझ के चलोगे, ये इसका रूल है मेन, ये घातांक के नियम का क्या है, सूत्र है। अगर कोई भी फ्रैक्शन रूप में ऐसे नंबर दिया है, मतलब पूर्ण संख्या है, उसकी घात कुछ भी लगी है, अगर वो भिन्न के रूप में नीचे है तो आप भिन्न खत्म करोगे तो ये माइनस में हो जाएगा। और एक चीज़ यहाँ से और समझ लो, एक चीज़ यहाँ से और समझ लो बच्चा, अगर ये ऐसा है, आ, हाँ ऐसा, अगर ये माइनस में है तो अगर ये उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा ख़त्म, ये इतना हो जाएगा। ये चीज़ आपको समझ के चलना है। सुजीत चौहान आ रहा समझ में, राज विशाल सिंह समझ में आ रहा भाई, मनीष दुबे सबको समझ में आ रहा है ना? किसी को कोई समस्या है तो बता दो जल्दी से। चलो, किसी को कोई परेशानी इसमें तो बताओ, जल्दी बोलो। किसी को कोई आफत मुसीबत हैरानी परेशानी नहीं ना? हम्म, आप लो फटाफट चलो। हाँ, आशीष, अनीस, दीक्षा, एजुकेशन गेमिंग, हिमांशु, मुकेश, विजय, ठीक है। देखिए जो टाइम से जुड़े होंगे उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, जो लेट लपेट आएंगे ना उनको बड़ी मुसीबत होगी, तो उनके हमारी जो है ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उनके प्रति। जो क्लास में टाइम से आएंगे उन्हीं की जिम्मेदारी है। चलो अगले पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग कोशिश करो फटाफट। देखो यहाँ पे आ, ये हो गया। हाँ अब की बार ना तुम लोग बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। अगर पढ़ना चाहते हो तो कोशिश करो, एक बार खुद से तो कोशिश करो ना, खुद से कोशिश नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगी, बिल्कुल जान लो। एक मिनट क्वेश्चन देखने दो मुझे। ग्यारह का पावर एक बटा दो है, रेड कलर में दिख रहा है क्या भाई? हाँ, ग्यारह का पावर एक बटा दो, नीचे है ग्यारह का पावर एक बटा चार। इसको कौन कौन कर लेगा? हाँ, कौन कौन कर लेगा इसको? देखो मुझे लग रहा है पंद्रह सेकंड का रोक लगाया मैंने, तब ये बच्चे इतना थमे हैं, नहीं तो अब तक मारते डंडा कर देते एकदम। मतलब एक बच्चा पंद्रह सेकंड या पच्चीस सेकंड में कमेंट कर पा रहा है ना। देखो ठीक है, तो ये क्या है, भाग करने पर घातें घट जाती हैं, मैंने बताया है। जब आधार समान हो तो भाग करने पे घातें घट जाती हैं, भाग करने पे घातें घट जाती हैं। तो बच्चा ये हो जाएगा ग्यारह का पावर एक बटा दो माइनस एक बटा चार। फाइनल में जब इसे तुम हल करोगे तो ग्यारह का पावर चार माइनस दो, क्यों भाई, चार एक कम चार, दो एक कम दो, और ये चार, तो फाइनल में हो जाएगा ग्यारह का पावर दो बटा चार बराबर ग्यारह का पावर एक बटा दो। क्यों, मैं सही लिख रहा हूँ कि नहीं? गलत हो गया यार, कहाँ से गलत हुआ ये? एक मिनट रुक जाओ भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। ये चार दूना आठ होगा उस हिसाब से, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आठ होगा, ये आठ होगा। अब यहाँ पे चार बचेगा क्योंकि मैंने क्रॉस मल्टीपल किया था, तिरछा गुणा किया था ना। हाँ हो गया, जल्दी से इसको लिख लो। अगर इसमें किसी को कोई परेशानी है तो बता दो। देखो भैया, अगर आपको भिन्न हल करना नहीं आता, फ्रैक्शन नहीं आता छोटी छोटी, तब फिर मजा नहीं आएगा। जल्दी करो फटाफट। हो गया हो गया। नरेश आ रहा समझ में? हरीश जल्दी बोलो, छाप लिए? चलो छापो, मैं सामने से हट जाता हूँ, जल्दी करो। चलो अगला इसमें का नेक्स्ट पार्ट देखो ध्यान से भाई। प्रांजल तिवारी आ रहा समझ में? चंद्रमा सिंह यादव आ रहा समझ में? सबको समझ में आ रहा है? चलिए तो अगला बढ़ते हैं आगे की तरफ में। अभिषेक, विजय, शंकर, विशाल छाप लिए? छापने में तुम तो बहुत तेज हो, छापने में तो बहुत तेज हो बेटा, चाहे तुम्हें समझ में आए या ना आए, लेकिन छापने में तो तेज हो। चलो देखो अगला, इसमें का लास्ट पार्ट, इसमें का लास्ट पार्ट है सेवन का power one upon two into eight का पावर वन अपान टू, क्या है? एट का पावर वन अपान टू।
एट का power one upon two. Channel जो सब्सक्राइब नहीं करे होंगे वो कमेंट नहीं कर पाएंगे, जो चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे वो कमेंट नहीं कर पाएंगे। चलो जल्दी करो। तो भैया जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। चलो जल्दी करो। देखो इधर साइड में समझो, इसमें क्या है, आधार अलग अलग है ना बेटा। ये मैं तुम्हें घातांक का नियम बताया था, ये तुम्हें बताया था बेटा, ये बताया था ना बच्चा, बोलो बताया था ना, बताया था ना। इसमें आधार अलग अलग है, घातें समान है, आधार अलग अलग हैं, घातें समान है। तो ऐसी स्थिति में इनका आपस में ये गुणा हो जाता है, आपस में ये मिल जाते हैं और ये ऐसे बन जाता है। हाँ, तो इसमें भी ऐसे हो जाएगा भैया, सात का आठ में गुणा हो जाएगा, ये दोनों आपस में शामिल हो जाएंगे और ये बेचारे अलग हो जाएंगे। हाँ, तो ये छप्पन का घात एक बटा दो आएगा, समझ गए ना। हाँ चलो जल्दी करो फटाफट। हाँ तो मैं बार बार फिर से बता दूं, जो सब्सक्राइब नहीं करे हैं उनका कमेंट नहीं आएगा। मैं कमेंट देख रहा हूं फोन में बहुत से बच्चों के, ठीक है। चलो रंजू देवी आ रहा समझ में, रघुवीर कुमार, सबको समझ में आ रहा ना बच्चा? चलो ठीक है, ओके गुड, ठीक है ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए समझ में आया कि नहीं? उत्तर माला मिला लो, देखो यही आ रहा ना। हाँ बच्चा यही आ रहा, कुछ दूसरा तो नहीं आ रहा ना? छाप लो, चलो मैं साइड हो जाता हूँ। ये मुख्य नियम है घातांक का, अगर आधार अलग अलग है, घात बराबर है, तब इसका नियम है कि जो आधार है उनका गुणा हो जाएगा और घात बाहर लग जाएगी ब्रैकेट के, बस ये नियम है, ठीक है। समझ गए ना? सनी देओल समझ में आ रहा है? पूनम सिंह, काजल, बलराम गुर्जर, रवि, शंकर, चिराग, सबको समझ में आ रहा है? तेज सिंह, चलो ठीक है। तो बच्चा ये खत्म हो गया भैया, एक्सरसाइज ही खत्म हो गई, पूरा चैप्टर ही खत्म होएगा। हाँ तो क्या टाइम बहुत ज़्यादा बचा है का अभी? अब अच्छा नहीं है का है मैं अभी यार, खत्म हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया। अब मैं तुम लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछूंगा। ये चैप्टर खत्म हो गया, ये चैप्टर खत्म हो गया, अब मैं क्वेश्चन पूछूंगा। चलो क्वेश्चन पूछूं।
पहला क्वेश्चन बताओ, आप सभी बच्चे बोलना हाँ या नहीं, जल्दी करो। क्या प्रत्येक वास्तविक संख्या, क्या प्रत्येक वास्तविक संख्या परिमेय संख्या होती है? बोलो हाँ या नहीं। कल बहुपद पढ़ाएंगे, नया चैप्टर, कल नया चैप्टर पढ़ाएंगे बहुपद। आज आपका ये चैप्टर खत्म हो गया पूरा, पहला एक्सरसाइज का सारे क्वेश्चन सारे पार्ट हो गए। जो बच्चे इसके पीछे का नहीं देखे बच्चा देख लो, पीछे का सब पढ़ाया गया है, चैनल पे वीडियो उपलब्ध है सारा क्लास, प्लेलिस्ट में जाओ वहां पे तुम्हें मिल जाएगा, सब देख लेना, ठीक है। हाँ समझ रहे हो ना, प्लेलिस्ट में जाओ वहां पे सब मिल जाएगा, पूरा देख लो, अच्छे से पढ़ लो, समझ गए। चलो चलो देखो तो बच्चा यहाँ पे मैं क्या बताने वाला हूँ, मैंने कहा कि एवरी रियल नंबर मतलब प्रत्येक वास्तविक संख्या जो है क्या वो परिमेय होती है? बताओ हाँ या नहीं। Anand, honey word, Hansraj, Tarun, mister perfect, Manu Rajput, Hrithik, Harsh, ठीक है, वेरी गुड। नहीं, गलत है। प्रत्येक वास्तविक संख्या परिमेय नहीं हो सकती है भाई, क्योंकि वास्तविक संख्या में जितना अधिकार परिमेय का है उतना अपरिमेय का भी है। जैसे एक माँ बाप के अगर दो संतानें हैं तो दोनों का बराबर बराबर हिस्सा होता है, ऐसा नहीं फलाने को सब दे दिया अगले को जुर्रे रख दिए, ऐसे नहीं होने वाला है, समझ रहे हो ना। हम्म, देखो समझो, फिर इसका आंसर है गलत, क्योंकि क्यों गलत है देखो मैं थोड़ा रिपीट कर रहा हूँ पीछे का, जो पीछे अब तक पढ़े हो बच्चा उसको थोड़ा रिपीट कर रहा हूँ, समझो। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो वास्तविक संख्या होती है वो बेटा परिमेय संख्या धन अपरिमेय संख्या दोनों मिला के बनती है, यानी इसका अस्तित्व जो है परिमेय अपरिमेय दोनों मिला के बना है। जैसे आप गुलाब का फूल देखे हो, कुछ लोगों को तो बहुत कुछ याद आया होगा, उसमें फूल भी होता है कांटा भी होता है, हाँ, तभी वो टहनी बनती है ना, हाँ अकेले नहीं कि फूले फूल रहता है। तो भाई एक किसी में ना कोई भी चीज़ में कुछ अच्छे होते हैं कुछ बुरे भी होते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि सब अच्छे ही हैं। हम तुमको पढ़ा रहे हैं बहुत अच्छे दिख रहे हैं, इसका मतलब हम बहुत सीधे साधे नहीं है जैसे तुम देख रहे हो, समझ रहे हो ना, मतलब समझ गए। तो वास्तविक संख्या जो है वो परिमेय और अपरिमेय, इंग्लिश मीडियम वाले समझ लें वास्तविक संख्या को बच्चा रियल नंबर बोलते हैं। रियल नंबर रेशनल और इरेशनल दोनों को मिला के बनती है। हम्म? एक और क्वेश्चन अगला सुनो, ये बताओ क्या प्रत्येक रियल नंबर, ओ सॉरी रियल नंबर तुम्हारो गोली, क्या प्रत्येक रेशनल नंबर रियल नंबर होती है?
इसका जवाब दो हाँ या नहीं। क्या प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है? मजा आ रही ना तुम लोगों को? हाँ बिल्कुल, मुझे लग रहा है मजा आ रही। नहीं सही बोल रहा हूँ मैं, ऐसी बात नहीं। तो किसी को आप बोर्ड पे देखोगे, ऑनलाइन देखोगे, लाइव देखोगे, टीवी में देखोगे, आपको लगेगा बड़ा अच्छा है ये, बड़ा सीधा साधा लग रहा है, बोला भाला। हाँ ऐसे होता नहीं है लेकिन। चलो, तो जो प्रत्येक रियल नंबर है, मैंने ये पूछा, उसका तो तुम लोगों ने बता लिया। अब मैंने दूसरा सवाल पूछा, क्या प्रत्येक rational number, every rational number are real number, क्या प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है? क्या प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है? हाँ या नहीं? हाँ या नहीं? शिवम, अंश, पीयूष, चिराग, अमीना, चेतन, अदिति, पूनम, पूजा, मोनिका, प्रदीप, सुजीत, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जल्दी करो। चलो मैं बताता हूँ, इसका आंसर होगा हाँ ना, इसका आंसर होगा हाँ। बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखो बच्चे, मैंने कहा कि जो रियल नंबर, रियल नंबर है वो रेशनल और इरेशनल को मिला के बनी है। तो भैया हो, जब रियल नंबर निकली, ओ सॉरी, बार बार वही आता है, जब रेशनल नंबर निकला ही रियल नंबर से है तो होगा ही भाई, सिंपल सी बात है। ऐसे समझ लो जैसे ये भारत देश है, मान लो मैं एक, आपको एक एरिया बता रहा हूँ, मैं नक्शा नहीं बना रहा हूँ कोई देश का, इसके लिए मेरे, मेरे ऊपर कोई क्लेम नहीं करना कि नक्शा गलत बना दिए। हाँ, मान लो ये भारत देश है पूरा पूरा, अब इसके अंदर क्या है, राज्य है, इसके अंदर क्या है, छोटे छोटे राज्य हैं। कितने राज्य हैं बेटा? अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है। तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि उत्तर प्रदेश, क्या उत्तर प्रदेश जो है वो पूरे भारत देश में मतलब है, फैला है? नहीं ना। लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूं क्या भारत देश जो है पूरे सभी राज्यों में फैला हुआ है? भाई सही सी बात है, सिंपल सा बात है। हाँ, क्योंकि जो पूरा है ये क्या है, पूरा इंडिया, पूरा भारत है। लेकिन अब एक ही राज्य पकड़ लो, कह दो ये पूरा भारत है का? नहीं। तो बस ऐसे छोटा मोटा समझते चलो, थोड़ा मोड़ा अच्छा रहेगा। चलो, तो ये हो गया। मनोज सिंह बेटा फालतू का कमेंट ना करो। हाँ, ये रूपेश कुमार नालायक कहाँ से आ गया बे तू? हाँ निकल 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 भाई, ब्लॉक करो इसको। तो ये कह रहा काजल नंबर दे दो। बेटा तुम्हारा जिंदगी ना इसी में बीत जाएगा नंबर लेने में, कुछ करोगे नहीं लाइफ में। हाँ नंबर तो तुम्हें मिलेगा, अभी रुको मैं देता हूँ।
देखो जिनको पढ़ना है सिर्फ वही जुड़ेंगे यहाँ पे, जिनको फालतू का काम करना है वो नहीं जुड़ेंगे। आपका क्लास खत्म हो गया, मैं रिवाइज करवा रहा हूँ, जो मैं पढ़ाया हूँ वो रिवाइज करवा रहा हूँ बेटा, ठीक है। अगर नहीं पढ़े हो पीछे तो ध्यान से पढ़ लो, ध्यान से पढ़ लो, नहीं तो फालतू कमेंट किए तो ब्लॉक कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे तो फिर चाटा गट्टा इसे देखोगे और ना कमेंट कर पाओगे ना कुछ समझ पाओगे। चलो आगे देखो, ये हो गया। आ, आगे क्या था, मुझे कुछ किताब खोलने दो तब मुझे समझ में आए क्या क्या पढ़ाया था क्या क्या नहीं। चलो पहले चैप्टर में आ जाओ, जो बच्चे नहीं खोले हैं पहला चैप्टर खोलो। हाँ, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, बताओ। प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, जल्दी बोलो। आ, ऐसे लिखना है, अब ऐसे सीधा बन जा। ये देखो बेटा, पूर्णांक को बोलते हैं इंटीजर। क्या बोलते हैं? इंटीजर। पूर्ण संख्या का मतलब होता है होल नंबर। तो ये बताओ, जो एवरी इंटीजर है क्या वो होल नंबर होता है? आदिति गुप्ता, चिराग, अंकिता सिंह, सोमवीर, रूपेश, मनु, मनोज, बोलो कुछ तो बक्को, हाँ, गलत सही कुछ तो बोलो। प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या होती है। जितने भी गधे बोल रहे हैं ना, यस, उनके मैं क्या कहूँ। पीने दो थोड़ा सा, बताता हूँ अभी, रुक जाओ। देखो बच्चा, प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है, समझ रहे हो ना? हम्म, ऐसे समझ लो कि जो हमारे पिताजी के रिश्तेदार हैं, नातेदार हैं, हाँ, वो सब हमारे रिश्तेदार हुए हुए ना, क्योंकि हमारे बाप के रिश्तेदार हैं। लेकिन जो हमारे तुम्हारे रिश्तेदार हैं वो हमारे लोग के पापा के बाप के रिश्तेदार बनेंगे, ये कोई कहा नहीं जा सकता है। समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, समझ रहे हो कि नहीं? क्योंकि हम लोग का आप लोग का कोई ऐसा रिलेशन होगा जिसको घर वाले जानते भी नहीं होंगे, तो कैसे बनेंगे? हाँ, लेकिन बा-, माँ बाप का पूर्वजों का कहाँ क्या है वो सब बताएंगे तुम्हें, समझ रहे हो? तो बस वैसे है। कैसे? यानी जहाँ से इनका जन्म होता है, जहाँ से इनका जन्म होता है होल नंबर का, ये पूर्णांक उसके और बहुत पीछे रहता है, बहुत पीछे रहता है, समझ रहे हो ना? जहाँ तक इनकी कोई पकड़ नहीं है। कैसे? देखो, जो पूर्णांक होता है वो माइनस अनंत से शुरू होता है, मतलब तुम ऐसे भी कह सकते हो माइनस एक हज़ार, माइनस नौ सौ निन्यानवे, ऐसे ऐसे करके जाके जीरो होगा, तब इधर जाके ये प्लस वन होगा और ये प्लस टू होगा, ऐसे डॉट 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 ये प्लस अनंत तक होता है। समझो कहाँ तक होता है पूर्णांक? इंटीजर प्लस अनंत तक होता है, माइनस अनंत से लेकर। लेकिन बेटा जो ये पूर्ण संख्या, इनका जन्म ही जीरो पे होता है। यहाँ ये पूर्ण संख्या यहीं से शुरू होती है।
पूर्ण संख्या सिर्फ जीरो से ही शुरू होती है, मतलब इससे पीछे से कोई लेना देना नहीं है, पीछे से कोई लेना देना नहीं है पूर्ण संख्या से, सिर्फ आगे से ही मतलब है, क्योंकि पूर्ण संख्या की शुरुआत ही जीरो से होती है। तो दादा अगर मैं तुमसे पूछूं क्या माइनस नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन ये पूर्ण संख्या है? हाँ है नहीं ना। ये तो वैसे हुआ जैसे हमारे पापा के पापा के पापा के बारे में बात करें, क्या फलाने उनका देखे रहा, तो कहेंगे मैं तो मालूम ही नहीं, हम बाबा को नहीं देखे थे, उनको क्या देखेंगे, समझ रहे हो ना। हम्म, जैसे तुम्हारे चार पुश्त पहले की बात करें, क्या देखे थे आप उनको, तो कहोगे यार हम मालूम नहीं। कुछ लोग तो अपने पिताजी को देखे हैं, पिताजी के पिताजी को नहीं देखे होंगे। हाँ, और ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो अपने पिताजी के पिताजी के पिताजी को देखे होंगे। तो ये तो वही बात हुई बहुत पीछे वाली। हाँ देखो कोई भी चीज ना ऐसे समझ लो व्यवहारिक रूप से कि तुम्हें कभी भूले नहीं। अगर पढ़ोगे गणित की तरह तब ये गणित बड़ी कठिन है, इससे मोहब्बत करना सीख लो, प्यार करना अच्छे से, कंसेप्ट समझो, मतलब समझो, पूरा निचोड़। जैसे नींबू देखे हो ना, पूरा नींबू लेके मुंह में डालोगे ना तो खा नहीं पाओगे, मुंह फट जाएगा। लेकिन अगर नींबू का रस निकाल के पियोगे ना तो तुम्हें मिल जाएगा जो मिलना चाहिए, बाकी इससे मतलब नहीं है। तो यहाँ पे हम तुमको रस रस दिला रहे हैं बस, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, जो काम काम का चीज़ है। देखो देखो यहाँ पे मैंने क्या बताया आपको कि पूर्णांक जो होता है माइनस अनंत से प्लस अनंत तक होता है, लेकिन पूर्ण संख्या जीरो से ही शुरू होती है। हाँ, ये अगर पूछा जाए क्या प्रत्येक पूर्ण संख्या पूर्णांक होती है, तो कहोगे हाँ, every whole number integer number होता है, क्योंकि होल नंबर यहीं से शुरू होता है और इंटीजर का जो लिमिट है यहाँ तक होता है माइनस अनंत तक, तो पूर्ण संख्या भी वहीं तक होती है। तो ये सारे कंसेप्ट हैं जो आप लोगों को याद होने चाहिए बच्चा, ठीक है, ये आप लोगों को याद होना चाहिए। फिजा फातिमा, हाँ कमेंट आ रहा है। अतिथि इंग्लिश में बताएं, इंग्लिश में बता तो रहा हूँ भैया, पूर्णांक को इंटीजर बोलते हैं। इंटीजर यहाँ से स्टार्ट होता है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक होता है इंटीजर, लेकिन जो होल नंबर होता है वो जीरो से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जाता है। तो तुम ऐसे भी समझ लो, होल नंबर यहाँ से शुरू होता है, इंटीजर यहाँ से शुरू होता है। तो एवरी इंटीजर, एवरी इंटीजर क्या होल नंबर नहीं हो सकता है, लेकिन एवरी होल नंबर इंटीजर हो सकता है। तो बस इतना सब बताना था, मैंने बता दिया। आज का क्लास का टाइम मुझे लग रहा है ओवर हो गया। अगली क्लास जिनको बेसिक नहीं आता रात के होगी नौ बजे से, सभी बच्चे आना। और हाँ एक बात और सुन लो, अभी जाना नहीं, अभी जाना नहीं, अगर पढ़ना है तो रियल में। एक मिनट इधर सुनो मैं जो बता रहा हूँ। पहले तो आप सभी इस सेशन को लाइक करो, हाँ पहले तो आप सभी जल्दी से इस सेशन को लाइक करो, उसके बाद फिर हम आप लोगों को कुछ सीक्रेट बातें बताने वाले हैं। जिनको जाना वो चले जाएं तब बताएं, क्योंकि सबको नहीं बताएंगे। चलो।
बच्चा चैनल सब्सक्राइब करे रहोगे तो डेली देख पाओगे। दूसरी बात, चैनल सब्सक्राइब करे रहोगे तो तुम कमेंट कर पाओगे, बिना सब्सक्राइब किए कमेंट नहीं कर पाओगे। सबसे अच्छी बात तो ये है, मैंने ऐसी सेटिंग कर दिया है कि जो नहीं सब्सक्राइब करा वो कमेंट ही नहीं कर पाएगा, सारी मज़ा फीकी। चलो देखो, तो क्लास तो डेली सात बजे शाम से होती है, टाइम याद रखना, शाम को सात बजे से बच्चा शुरू होती है और ये चलती है शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट तक। इसका फिक्स टाइम यही है, बाकी मैं आठ बजे तक चला देता हूँ, वो मेरी खुशी है। हाँ, और जिनको क्लास की नोटिफिकेशन नहीं मिलती है या किसी कारण से नहीं जुड़ पाते हैं, वो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करें, टेलीग्राम पे अपना अकाउंट बनाएं और बनाने के बाद में वहाँ पे सर्च करें PVR study. बेटा स्टूडियो नहीं सर्च करना, PVR study सर्च करना, ठीक है। और जब तुम PVR study सर्च करोगे तो तुम्हें चैनल मिल जाएगा, जिसमें आज की डेट में लगभग सोलह सौ अठहत्तर लोग जुड़े होंगे। हाँ, सोलह सौ या सत्रह सौ लोग जुड़े हैं। तो आप चैनल जाके ज्वाइन कर लोगे फटाफट, तो आपको सारी क्लास की नोटिफिकेशन, पीडीएफ, नोट्स जो भी हमारे पास होगा सब मिलेगा तुम्हें। हम्म, समझ गए ना। इसके अलावा आप लोग PVR study को इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि इंस्टाग्राम पे हम आपको सारी अपडेट भी देते रहते हैं, वीडियोज भी आएंगे, उस पर लाइव सेशन भी होंगे। तो अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो PVR study सर्च करके फॉलो कर लें। वैसे फॉलो तो हर एक प्लेटफॉर्म पे कर सकते हो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जहाँ जहाँ हो सकेगा कर लेना, ठीक है। जिससे कि हमारे बारे में सारी जानकारी तुम्हें मिलती रहे, क्योंकि यूट्यूब पे सब कुछ नहीं बताया जाता है। कल क्लास नहीं होगी अगर ये बताना है तो कहाँ बताएंगे, इंस्टाग्राम पे ही बताएंगे ना, ट्विटर पे बताएंगे ना, फेसबुक पे बताएंगे ना, यूट्यूब पे थोड़ी बताएंगे कल क्लास नहीं होगी। चलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। रात के नौ बजे से फिर से बेसिक वाला वीडियो आएगा, आप लोग देखना जरूर, और बेल आइकन ऑन करके रखना, चैनल सब्सक्राइब करके बच्चा, ठीक है। साइंस की क्लास, हाँ हाँ हाँ, साइंस कल सुबह सात बजे, साइंस कल सुबह सात बजे, विज्ञान की क्लास कल सुबह सात बजे से, सभी आना जरूर, देर ना करना, कल सुबह सात बजे सभी आना, ठीक है। तो बहुत बहुत थैंक यू बेटा, चलते हैं फिर मिलते हैं कल की क्लास में सुबह सात बजे साइंस।